Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से सेशन में। वन शॉट रिविजनरी सीरीज हम लोग कर रहे हैं GST की और आज इसका सेकंड लेक्चर लेकर मैं आपके सामने आ गया हूं। हम तीन टॉपिक्स आज कवर करेंगे, बहुत ही important, value of supply, input tax credit और रजिस्ट्रेशन। एंड ट्रस्ट मी, जिस तरह से हम ये तीनों टॉपिक्स कवर करने वाले हैं, that's just going to blow your mind up, right? तो बहुत मजा आने वाला है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है जहां से आप लोग नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो। ये हम लोगों का आगे का रिविजनरी शेड्यूल है, इसको आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हो, जिससे अगर आप लोगों को आगे की कुछ प्लानिंग करनी हो कि पहले से रिवाइज वगैरह करके आना हो तो आप लोग उसके हिसाब से अपना शेड्यूल बना सकते हो। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट आपके जूनियर्स के लिए। अगर आप किसी जूनियर को जानते हो जो CA Foundation दिसंबर 24 की तैयारी करने वाला है, तो एकाग्रता दो दो बैचेस लेकर आ रहा है। फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से CA Foundation दिसंबर 24 के बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। अगर आप लाइव ज्वाइन करना चाहते हैं तो you'll get it at 9,999 in which you'll get access to all the educators, right? और अगर आप offline face to face Indore में करना चाहते हो तो द प्राइस इज 24,999। बाकी डिटेल्स आप लोगों के सामने है। ये अगर आपके कोई भी दूर के रिश्तेदार और छोटे-छोटे भाई बहन या छोटे-छोटे दोस्त या छोटे-छोटे क्रशेस होंगे जिनको आप बताना चाहो तो आप उनके सामने बता सकते हो। ये सारी डिटेल्स आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। Let's get started. Value of supply का ये सुंदर सा चार्ट आपके सामने है जो कि आपको नोट्स में मिला ही है, ठीक है। आओ इसका डिस्कशन हम लोग स्टार्ट करते हैं, राइट। तो वैल्यू ऑफ सप्लाई में CA Intermediate लेवल पर बड़ा सिंपल सा है, आ, बस पांच सब सेक्शंस हैं। सेक्शन 15 है एक हमारे पास जिसके पांच सब सेक्शंस हैं, सबसेक्शन 1, 2, 3, 4 और 5। एक एक करके हम इसका डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसेक्शन 1 जो है वो कहता है कि अगर, अगर सप्लायर रेसिपिएंट अनरिलेटेड है, सप्लायर और रेसिपिएंट अनरिलेटेड है, मैं आपको नहीं जानता, आप मुझे नहीं जानते, and price payable is the sole consideration. मैं आपको कुछ सामान बेच रहा हूं और उसके लिए आप जो मेरे को दाम दे रहे हो बस वही कंसिडरेशन है, कोई और कंसिडरेशन नहीं है। अगर ऐसा है तो जो वैल्यू होगी वो होगी द ट्रांजैक्शन वैल्यू, यानी जितना पैसा आपने मुझे पे किया है वही ट्रांजैक्शन वैल्यू होगी और वही आपकी वैल्यू ऑफ सप्लाई हो जाती है, ठीक है। सबसेक्शन 2 बात करता है इंक्लूजन्स के बारे में कि इस वैल्यू में क्या-क्या चीजें आपको इंक्लूड करनी पड़ेंगी। तो आओ बात करते हैं। जो भी टैक्सेस ड्यूटीज वगैरह होंगी, ठीक है, अगर आपने कोई और टैक्सेस मेरे से लिए हैं, मतलब मैं सप्लायर हूं, आप रेसिपिएंट हो, अगर मैं आपसे कुछ और टैक्सेस वगैरह कलेक्ट कर रहा हूं तो वो भी वैल्यू में ऐड होंगे। लेकिन हाँ, जो GST अगर मैं आपसे कलेक्ट कर रहा हूं, GST के अलावा सारे टैक्सेस ऐड होंगे, GST ऐड नहीं होगा, क्योंकि ऑफ कोर्स जो मैं आपसे GST ले रहा हूं वो वैल्यू नहीं है, वो मुझे सरकार को ही जमा करना होगा, ठीक है। तो जितने भी टैक्सेस ड्यूटीज वगैरह मैं आपसे लूंगा अदर देन CGST, SGST, UTGST, IGST, वो मुझे ऐड करना होगा।
अगर आप पेमेंट कर रहे हो किसी तीसरे बंदे को मेरे कहने पर, आप रेसिपिएंट हो मैं सप्लायर हूं, ठीक है, तो अगर आप मेरे कहने पर किसी तीसरे बंदे को पेमेंट कर रहे हो इस सप्लाई के लिए, तो जितना पेमेंट आप उस तीसरे बंदे को पे कर रहे हो ना, वो भी मुझे वैल्यू ऑफ सप्लाई में ऐड करना होगा, वो भी मेरा वैल्यू ऑफ सप्लाई बन जाएगा। Next, incidental expenses such as freight, packing etcetera. अगर मैं आपका सामान आपके पास भेजने के लिए कुछ पैकिंग चार्जेस वगैरह एक्स्ट्रा ले रहा हूं तो वो भी मेरा वैल्यू ऑफ सप्लाई का पार्ट हो जाएगा। Next, interest, late fee, penalty for delayed payment. अगर आप कुछ देर से पेमेंट कर रहे हो और मैं आपसे उस, अ, डिलेड पेमेंट की वजह से इंटरेस्ट या पेनल्टी वगैरह ले रहा हूं तो उसको भी मैं ऐड करूंगा। और पांचवा आता है आपका subsidies linked by, uh, linked with the price, ठीक है। तो जितना पैसा आप मुझे दे रहे हो, अगर उस सप्लाई के लिए मुझे कहीं से सब्सिडी मिली है या आपको कहीं से सब्सिडी मिली है, बेसिकली मुझे कहीं से सब्सिडी मिल गई है, तो फिर वो वैल्यू में ऐड नहीं होगा। सब्सिडी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट से मिली है तो फिर उसको ऐड नहीं करेंगे, लेकिन अगर सब्सिडी कहीं और से मिली है तो वो पक्का ऐड होगी, ठीक है, तो वो डेफिनेटली ऐड होगी। तो सब्सिडी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट से मिल रही है तो उसको इंक्लूड नहीं करेंगे, लेकिन अगर कहीं और से सब्सिडी मिल रही है तो उसको इंक्लूड किया जाएगा। ये था सेक्शन 15 का सबसेक्शन 2 जो कि इंक्लूजन्स के बारे में बात करता है। सेक्शन 15 सबसेक्शन 3 बात करेगा एक्सक्लूजन्स के बारे में, ठीक है। एक्सक्लूजन्स में एक ही चीज आती है आपका डिस्काउंट। अब डिस्काउंट को लेकर बहुत सारा पंगा हो जाता है कि कौन सा डिस्काउंट माइनस करना होता है, कौन सा डिस्काउंट माइनस नहीं करना होता, वगैरह वगैरह। सबसे पहले प्री सप्लाई डिस्काउंट। सप्लाई करने से पहले अगर मैंने आपको कोई डिस्काउंट दे दिया तब तो कोई पंगा ही नहीं है, वो डिस्काउंट हमें पता भी होगा, इनवॉइस पे मैं उसको मेंशन कर दूंगा, ठीक है। तो प्री सप्लाई डिस्काउंट अगर इनवॉइस पर मेंशन है तो उसका डिडक्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट आते हैं आपके post supply discounts. Post supply discounts का रिडक्शन आपको तभी मिलेगा अगर ये तीन कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी। कौन कौन सी? इस डिस्काउंट का सप्लाई से पहले आपको पता था, हम लोगों ने अग्री किया था कि हाँ ठीक है, सप्लाई करने के बाद अगर आपने ये कंडीशंस फुलफिल की तो फिर मैं आपको एडिशनल डिस्काउंट दे दूंगा, ठीक है। अगर ये अग्रीमेंट टाइम ऑफ सप्लाई के टाइम पर ये अग्रीमेंट था कि आपको एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा, तब तो ये पहली कंडीशन हो गई। दूसरी condition, discount can be linked to specific invoices, कि ये जो ट्रांजैक्शन है इसी से रिलेटेड डिस्काउंट मैं आपको दे रहा हूं, बाद में दे रहा हूं। और तीसरी कंडीशन है buyer reverses any ITC that he had claimed earlier. आप अभी मुझसे सप्लाई ले रहे हो, मुझे पैसा दे रहे हो, आप जो भी मुझे पैसा दे रहे हो आप इसका आईटीसी ले रहे हो, ठीक है। बाद में अगर मैं आपको एडिशनल डिस्काउंट देता हूं तो अभी जो आपने आईटीसी ले लिया उस आईटीसी का आपको रिवर्सल करना होगा। तो जो पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट है उसका डिडक्शन हमें तभी मिलेगा अगर ये तीन कंडीशन सेटिस्फाइड है। Amount for such discount existed at the time of supply, discount can be linked to specific invoices and buyer reverses any ITC that he had claimed earlier. ठीक है, ये प्री सप्लाई डिस्काउंट्स और पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट्स के बारे में बात हो गई है। और अब हम लोग बात करने जा रहे हैं, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं डिस्काउंट्स क्लैरिफाइड बाय क्लैरिफिकेशंस के बारे में। ठीक है, कुछ डिस्काउंट्स ऐसे हैं जिनको क्लैरिफिकेशन, जिनके लिए क्लैरिफिकेशंस आए हैं, तो आओ देखते हैं कि ऐसे डिस्काउंट्स डिडक्ट करने होते हैं या नहीं होते हैं। देखो, एक होते हैं आपके स्टैगर्ड डिस्काउंट्स। स्टैगर्ड डिस्काउंट्स में क्या होता है, वॉल्यूम के साथ साथ वॉल्यूम के साथ साथ डिस्काउंट बढ़ता जाता है और वो इनवॉइस पर मेंशन होता है, ठीक है। जैसे अमेज़न पे अगर आप लोग देखते होगे ना, अगर आपने कोई एक चीज खरीदी, अगर आपने कोई एक चीज खरीदी तो सपोज सौ रुपए की मिल रही है, दो खरीदोगे तो फिर आपको लेट्स से नाइन्टी फाइव रुपीज की मिल जाएगी, पांच खरीदोगे तो लेट्स से आपको नाइन्टी रुपीज पर पीस मिल जाएगा एंड सो ऑन, पर आइटम मिल जाएगा एंड सो ऑन, है ना। तो स्टैगर्ड डिस्काउंट्स ऐसे होते हैं कि जितने ज्यादा आप खरीदोगे वैसे वैसे आपका डिस्काउंट बढ़ता जाएगा और ये इनवॉइस पर मेंशन होता है। अगर ये इनवॉइस पर मेंशन है, अग्रीमेंट है, तो बहुत आराम से इसका रिडक्शन आपको मिल जाता है। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास पीरियोडिक या ईयर एंड डिस्काउंट्स, ठीक है, कि मेरा आपसे अग्रीमेंट हो गया, मेरा आपसे क्या अग्रीमेंट हो गया कि मैं आपको दूंगा, डिस्काउंट्स दूंगा, साल के एंड में खुश होकर मैंने आपको दे दिया। तो based on annual purchase volume, और ये पास होती है थ्रू क्रेडिट Notes, ये पास होती है थ्रू क्रेडिट Notes, ठीक है। तो अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती हैं जो हम लोगों ने यहां पर देखी, यहां हम लोगों ने ये तीन कंडीशंस देखी, agreement for such discount existed at the time of supply, discount can be linked to the specific invoices and buyer reverses any ITC that he had claimed earlier. अगर ये तीनों कंडीशंस फुलफिल हो जाती हैं तो मुझे इन पीरियोडिक डिस्काउंट्स का भी डिडक्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट होते हैं आपके पास सेकेंडरी डिस्काउंट्स। सेकेंडरी डिस्काउंट्स क्या होते हैं? टाइम ऑफ सप्लाई के अकॉर्डिंगली, टाइम ऑफ सप्लाई के टाइम पर जब सप्लाई होती है उस टाइम पर ये पता नहीं होते, तो जब ये पता नहीं होते तो वो जो तीन कंडीशंस थी वो फुलफिल ही नहीं हो पाती। जब वो तीन कंडीशंस फुलफिल नहीं हो पाती तो इसका रिडक्शन यहाँ पर नहीं मिल पाता है। और रिसेंटली एक अमेंडमेंट आया है नो क्लेम बोनस का। क्या नो क्लेम बोनस का रिडक्शन मिलेगा? एब्सोल्युटली मिलेगा, क्योंकि नो क्लेम बोनस जब इंश्योरेंस कंपनी जब आपको इंश्योरेंस देती है तो वो बता के रखती है ना कि अगर आपने साल भर में कोई क्लेम नहीं किया इंश्योरेंस का तो हम आपको अगले वाले में से नो क्लेम बोनस का डिस्काउंट दे देंगे। तो पता ही रहता है, सब कुछ पता रहता है, ठीक है। तो disclose in policy documents and mention in invoices complying with section 15(3)(a), तो इसका भी आपको रिडक्शन मिल जाता है। 15(1 हो गया। 15(1 ने कहा transaction value is the value of supply अगर supply is between unrelated persons and price is the sole consideration of supply. Section 15(2 ने इंक्लूजन्स के बारे में बात की, सेक्शन 15(3 ने एक्सक्लूजन्स के बारे में बात की। सेक्शन 15(4 कहता है कि अगर 15(1 के हिसाब से सप्लाई नहीं निकल पा रही है, और सेक्शन 15(5 कहता है कि अगर सरकार बता दे कि इन कुछ सप्लाईज की वैल्यूएशन आपको सेक्शन 15(1 से नहीं करनी है, तो उसके लिए रूल्स अप्लाई होंगे, जो रूल्स आप CA फाइनल में पढ़ोगे, जो रूल्स आप CA फाइनल में पढ़ोगे। अब मैं आपको एक चीज और बता दूं, अगर आपने स्टैट्यूटरी अपडेट बहुत पहले डाउनलोड किया था तो आपको वैल्यू ऑफ सप्लाई में भर भर के अमेंडमेंट्स दिखाई देंगे, भर भर के आपको अमेंडमेंट्स दिखाई देंगे, लेकिन वो सारे के सारे अमेंडमेंट्स बिल्कुल भी रेलेवेंट नहीं है। वो अमेंडमेंट्स बिल्कुल भी रेलेवेंट नहीं है क्योंकि वो सारे अमेंडमेंट्स CA फाइनल के हैं, ठीक है। I was also shocked because I had downloaded the statutory update as soon as it came in December 2024, right, uh, 23. तो जब दिसंबर में स्टैट्यूटरी अपडेट आया मैंने तुरंत उसको डाउनलोड कर लिया था। तो अभी जब मैं उसको देख रहा था लाइक यार ये सारी चीजें तो CA फाइनल वाली हैं, ये इन्होंने इंटरमीडिएट के स्टैट्यूटरी अपडेट में क्यों डाल रखी हैं।
तो कमाल की बात यह कि इंस्टीट्यूट ने अपना स्टैट्यूटरी अपडेट को भी अमेंड कर दिया है, ठीक है। तो इंस्टीट्यूट ने जो दिसंबर 2023 में स्टैट्यूटरी अपडेट निकाला था उसको इंस्टीट्यूट ने अमेंड कर दिया है। और अब अगर आप नया वाला स्टैट्यूटरी अपडेट डाउनलोड करोगे, वहीं से जहां से आपने पहले डाउनलोड किया था वहीं से जब आप डाउनलोड करोगे तो उसमें आपको वैल्यू ऑफ सप्लाई में सिर्फ एक ही अमेंडमेंट दिखाई देगा। वो वही होगा कि स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स के लिए जब आपको एडवांस मिलता है तो उसके लिए time of supply will be the date on which the advance is received, जिसको हम लोग डिस्कस कर चुके हैं in the time of supply वाला रिविजन, ठीक है। तो बस यही था और कुछ है नहीं, और हमारा वैल्यू ऑफ सप्लाई वाला डिस्कशन यहां पर कंप्लीट हो जाता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों को करने हैं किताब से। And as I mentioned in the previous session also कि, अ, एमसीक्यूज की बुक आ चुकी है, ठीक है। तो एमसीक्यूज, अ, की बुक आ चुकी है, इसका भी इस, अ, इसके, अ, डिटेल्ड सॉल्यूशंस वगैरह सब कुछ है आपके, इनकम टैक्स और GST सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है, तो आप इससे प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। Let's start with our discussion on input tax credit. So input tax credit एक काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाता है क्योंकि इससे आपके मेजर, अ, जो क्वेश्चंस होते हैं, जो कंपलसरी क्वेश्चन होता है वो आपका आता है, ठीक है। तो ये लेकिन इनपुट टैक्स क्रेडिट जो है उसका थोड़ा सा बेस है। एक्चुअली जो मेन क्वेश्चन आते हैं वो एक आपका एक चैप्टर है पेमेंट ऑफ टैक्स। तो पेमेंट ऑफ टैक्स के अंदर बहुत बड़े वो बड़े बड़े क्वेश्चंस आते हैं। अ, नवंबर 2023 तक तो 8 नंबर के क्वेश्चंस आते थे। अभी मई 2024 ऑनवर्ड्स कैसे क्वेश्चंस आएंगे वो हम लोगों को मॉक टेस्ट, जब लेटेस्ट मॉक टेस्ट जैसे ही आ जाएगा वो पता चल जाएगा। अगर आप ये वीडियो तब देख रहे हो जब मॉक टेस्ट ऑलरेडी आ चुका है तो आपको मालूम ही है, लेटेस्ट मॉक टेस्ट पेपर को आप डाउनलोड करके देख सकते हो आईसीएआई की वेबसाइट से कि जो GST का कंपलसरी क्वेश्चन होता है वो अभी कितने नंबर का ये लोग देने वाले हैं मई 24 ऑनवर्ड्स, ठीक है। इनपुट टैक्स क्रेडिट के अंदर हम लोगों को तीन सेक्शंस पढ़ने होते हैं, सेक्शन 16, सेक्शन 17 और सेक्शन 18, ठीक है। सेक्शन 16 बताता है कि आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज क्या-क्या है। सेक्शन 17 बताता है कि किस तरह से आपको क्रेडिट्स को अपोर्शन करना है और ब्लॉक्ड क्रेडिट्स कौन-कौन से हैं। और सेक्शन 18 बताता है कुछ सर्टेन स्पेसिफिक सर्कमस्टांसेस के बारे में जहां पर आपको क्रेडिट मिलता है और क्रेडिट कैसे कैसे मिलता है, ठीक है। लेकिन ये सेक्शन 16, 17 और 18 को करने से पहले हम लोगों को दो बेसिक प्रोसेसेस को समझना है कि इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल करने का बेसिकली प्रोसेस क्या है, ठीक है। तो पहले उसको आप लोग ध्यान से समझना, उसके बाद हम लोग सेक्शन 16, 17, 18 पर आएंगे, ठीक है। तो it's gonna be a lot of fun, बहुत मजा आएगा, तो सुनना आराम से। क्या होता है, अगर मैं किसी से सामान खरीद रहा हूं, ठीक है, तो मैंने जिससे भी सामान खरीदा उसको जो भी मैं पैसा दूंगा वो तो उसका पैसा हो गया, प्लस जो भी मैं उस पर GST दूंगा इसी GST का मुझे क्रेडिट मिलेगा, राइट। अब गवर्नमेंट को कैसे पता चलेगा, गवर्नमेंट को कैसे पता चलेगा कि मैंने इतना GST उस अपने सप्लायर को दिया हुआ है? तो इसके लिए सप्लायर क्या करता है, जीएसटीआर 1 करके एक रिटर्न होता है जो उसको हर महीने सप्लायर को फाइल करना होता है। तो हर सप्लायर क्या करता है, एक जीएसटीआर 1 वाला रिटर्न फाइल करता है, मंथली रिटर्न होता है, और यहां पर कोई भी सप्लायर अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की डिटेल्स बताता है, ठीक है। तो 11 तारीख of the next month. For example अगर मार्च 2024 का महीना चल रहा है, ठीक है, तो मार्च 2024 में जितनी भी सप्लाईज मैं करूंगा, जितनी भी सप्लाईज कोई भी सप्लायर करेगा, उसको इलेवेंथ ऑफ अप्रैल तक, इलेवेंथ ऑफ अप्रैल तक जीएसटीआर 1 फाइल करना होगा, जहां पर वो सरकार को बता रहा होगा कि मेरी टोटल आउटवर्ड सप्लाईज कितने कितने की थी, उनमें से कितने कितने का GST मैंने लिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद एक फॉर्म होता है जीएसटीआर 2A, ठीक है। अब मैं फिर से अपनी बात कर रहा हूं, मैंने किसी सप्लायर से माल परचेज किया, ठीक है, मैंने किसी सप्लायर से माल परचेज किया, मैंने उसको GST दिया हुआ है, इसी GST का मुझे क्रेडिट लेना है, राइट। जैसे ही मेरा सप्लायर जीएसटीआर 1 फाइल करेगा, मेरे पास एक, अ, जो GST का पोर्टल है उसके अंदर एक फॉर्म होगा जीएसटीआर 2A, ठीक है, उसके अंदर एक फॉर्म होता है GSTR 2A। GSTR 2A automatically update होता रहेगा, ठीक है। मेरे ज-, सिर्फ एक सप्लायर से तो मैं माल खरीदूंगा नहीं, कई सारे सप्लायर्स होंगे, तो जो जो सप्लायर जैसे जैसे जीएसटीआर 1 फाइल करेगा वैसे वैसे वो सारी डिटेल्स मेरे जीएसटीआर 2A में अपडेट होती रहेंगी, ठीक है। तो this allows recipient to see the suppliers filings. मेरे किस किस सप्लायर ने जीएसटीआर 1 फाइल किया वो मुझे कैसे पता चलेगा? वो मुझे जीएसटीआर 2A से पता चलेगा। तो reflects details from GSTR 1 filed by the supplier, indicates eligibility for ITC claim on purchases, updated in real time, ठीक है। मेरे पास एक जीएसटीआर 2B भी होता है, ठीक है। तो जब भी कोई भी मेरा सप्लायर जीएसटीआर 1 फाइल करेगा, मेरे दो दो फॉर्म्स अपडेट होंगे, जीएसटीआर 2A भी अपडेट होगा, जीएसटीआर 2B भी अपडेट होगा। तो सर दोनों में फर्क क्या हो गया? फर्क यह हुआ कि जीएसटीआर 2B सिर्फ तब तक का ही अपडेट होगा अगर मेरा सप्लायर टाइमली अपना जीएसटीआर 1 फाइल करेगा, ठीक है। मैं रिपीट कर रहा हूं, जीएसटीआर 1 फाइल करने की टाइम लिमिट क्या है? अगले महीने की 11 तारीख। तो अगर मार्च 2024 के लिए उसको 11 अप्रैल तक फाइल करना है, अगर उसने 11 अप्रैल तक जीएसटीआर 1 फाइल कर दिया तब तो वो मेरे जीएसटीआर 2A और 2B दोनों पर दिख जाएगा, तो मैं इसका क्रेडिट अप्रैल में ही ले पाऊंगा। लेकिन अगर मान लो मेरे सप्लायर ने इसको 11 तारीख तक फाइल नहीं किया, 11 अप्रैल तक फाइल नहीं किया, let's say इसने 15 अप्रैल को फाइल किया, ठीक है, तो 15 अप्रैल को जैसे ये फाइल करेगा मेरा जीएसटीआर 2A तो जनरेट हो जाएगा क्योंकि ये रियल टाइम बेसिस पर अपडेट होता रहता है, लेकिन मेरे जीएसटीआर 2B में ये रिफ्लेक्ट नहीं होगा। और अगर मेरे जीएसटीआर 2B में ये रिफ्लेक्ट नहीं होगा तो मैं इसका क्रेडिट नहीं ले पाऊंगा। तो सर क्या इसका मतलब मेरा क्रेडिट बेकार हो गया? नहीं, इसका क्रेडिट फिर मैं अगले महीने ले पाऊंगा, मेरा क्रेडिट बेकार नहीं हुआ। यूजुअली क्या हुआ, मैंने मार्च में कोई सामान खरीदा, अब मार्च में मैंने सामान खरीदा, I would want के इसका क्रेडिट मेरे को अप्रैल में ही मिल जाए, ठीक है। लेकिन अगर मेरे सप्लायर ने अपना जीएसटीआर 1 11 अप्रैल तक फाइल नहीं किया, तो 11 अप्रैल के बाद फाइल किया, तो मेरे जीएसटीआर 2B में ये मई में रिफ्लेक्ट होगा, ठीक है। तो I will get its credit but I will get it in May. तो बस फर्क क्या हो जाएगा कि 2 महीने का मेरे को लैप्स हो जाएगा और कुछ नहीं है, 2 महीने का मेरा वर्किंग कैपिटल थोड़ा सा ब्लॉक रहेगा, ठीक है। तो जीएसटीआर 2A और 2B का फर्क आपको समझ में आ रहा है। जैसे जैसे मेरा कोई भी सप्लायर जीएसटीआर 1 फाइल करेगा, मेरे जीएसटीआर 2A और 2B में दिखता रहेगा। जीएसटीआर 2A में तो कभी भी मेरा सप्लायर फाइल करे तो दिख जाएगा, लेकिन जीएसटीआर 2B में मुझे तभी दिखाई देगा अगर मेरा सप्लायर प्रॉपरली टाइमली जीएसटीआर 1 फाइल करे, ठीक है, नहीं तो अगले महीने मिलेगा। तो देखो, reflects filing of GSTR 1 by supplier within prescribed time by the 11th. Details only purchases eligible, uh, eligible for ITC claim, मतलब सिर्फ वो वो परचेजेस यहां पर दिखाई देंगी जिन पे आईटीसी क्लेम मिल सकता है। Static view reflecting eligible ITC claims for the month. Example, purchases made in June credited only if supplier filed on time by 11th of July. Late filings are credited in the following month. ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। उसके बाद होगा एक GSTR 3B, ठीक है। GSTR 3B मुझे फाइल करना पड़ेगा, मैं कौन हूं? रेसिपिएंट, ठीक है। तो अब क्या हुआ, मेरे सप्लायर ने GSTR 1 फाइल कर दिया, मेरे सप्लायर ने GSTR 1 फाइल कर दिया, मेरे GSTR 2A और 2B में ये सारी डिटेल्स दिखने लग गई, दिखने लग गई। अब मैंने भी तो कहीं ना कहीं सप्लाई की होगी, मैंने भी तो कहीं ना कहीं सप्लाई की होगी, तभी तो उससे जो मैं सामान बेचूंगा उस पर जो मैं GST कलेक्ट करूंगा उसी के अगेंस्ट तो मैं खरीदे हुए सामान पर पे किए हुए GST का क्रेडिट लूंगा। यस, तो अब GSTR 3B हर बंदे को फाइल करना होता है। मैं अगर GSTR 3B फाइल करूंगा तो वहां पर मुझे दिखाई देगा, वहां पर मैं बताऊंगा कि देखिए सर, इतना मैंने ये मैंने सेल किया था, इस पर मेरी इतनी GST लायबिलिटी बनती है, मेरे GSTR 2B में इतना एलिजिबल क्रेडिट मुझे दिखाई दे रहा है, तो इतना क्रेडिट मैं GSTR 2B के अगेंस्ट सेट ऑफ कर रहा हूं, इनपुट टैक्स क्रेडिट ले ले रहा हूं, जो बचा हुआ है उसे मैं कैश में पे कर दे रहा हूं, ठीक है। This is what the basic purpose of GSTR 3B is, ठीक है। तो monthly return for the registered person accounts for output liability and ITC. तो GSTR 3B में मेरी टोटल लायबिलिटी आएगी, आउटपुट लायबिलिटी, और मेरे, मैं कितना उससे इनपुट टैक्स क्रेडिट से कितना एडजस्ट कर रहा हूं वो पता चलेगा। Output liability from sales reduced by eligible ITC from GSTR 2B and difference paid to the government. तो मेरी जो भी टोटल आउटपुट लायबिलिटी है उसमें से आईटीसी वाला अमाउंट माइनस कर दिया जाएगा, जो भी डिफरेंस होगा वो मैं कैश में पे कर दूंगा। Filed by twentieth of the next month, ठीक है। तो मार्च की सेल के लिए मैं GSTR 3B कब फाइल करूंगा? GSTR 3B में ट्वेंटियथ अप्रैल तक फाइल करूंगा। Example, invoice raised for services in June with GST of 18,000, ITC of 4500 for timely file GSTR 1 reduces payment to 13,500 which is paid along with filing by 20th of July. मतलब क्या हुआ कि अगर मैंने जून में कोई सप्लाई की थी, ठीक है, जून में मैंने कोई सप्लाई की थी और जून में मैंने परचेजेस भी की थी, जून में जो भी मैंने सप्लाई की थी सपोज उससे आउटपुट लायबिलिटी मेरी आ रही है 18,000 रुपीज, ठीक है। अब जून में जो भी मैंने परचेजेस की थी उस पर मैंने GST पे किया था 4500 रुपीज। तो अब जब ट्वेंटियथ जुलाई तक मैं इसको फाइल करूंगा तो 18,000 में से 4500 माइनस हो जाएगा and I will have to pay in cash only 13,500 rupees, ठीक है। तो this is the basic process of availment of input tax credit, ठीक है। इस तरह से इनपुट टैक्स क्रेडिट का मैं अवेल करता हूं, अवेलमेंट करता हूं, ठीक है।
टैक्स पे करने का प्रोसेस क्या होता है? तो यहाँ पर अभी हम लोगों को तीन चीजें समझनी है। एक होता है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर, एक होता है इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर और एक होता है इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर। ठीक है, तो देखो, मैं रेसिपिएंट हूं, मैंने सामान खरीदा, मैंने जब सामान खरीदा मेरे सप्लायर ने जीएसटीआर वन फाइल किया, वो मेरे जीएसटीआर टू बी में रिफ्लेक्ट हो रहा है, टू ए में भी हो रहा है, टू बी में भी हो रहा है। टू बी में मैं चेक करूंगा कि कौन-कौन से एलिजिबल हैं। ठीक है, जो एलिजिबल क्रेडिट्स हैं गवर्नमेंट के हिसाब से वो वो लोग टू बी में डालेंगे। लेकिन अभी हम लोग सेक्शन 17 भी पढ़ेंगे जहां पर पता चलेगा कि कई सारे क्रेडिट्स ब्लॉक्ड हैं, लेकिन उसके कुछ एक्सेप्शंस हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक सिंपल सा एग्जाम्पल दे रहा हूं। अगर मैं गाड़ी खरीदता हूं तो गाड़ी पर जो भी मैंने जीएसटी पे किया उसका मेरे को क्रेडिट नहीं मिलेगा। ठीक है, उसका मुझे कोई क्रेडिट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मैं गाड़ी खरीद के गाड़ी बेचने वाले बिजनेस में हूं तब तो उसका क्रेडिट मुझे मिलेगा। मतलब गाड़ी बेचने पर, गाड़ी खरीदने पर क्रेडिट अवेलेबल तो होता है, लेकिन वो डिपेंड करता है registered person to registered person, वो डिपेंड करता है मेरा बिजनेस क्या है। गाड़ी मैंने खरीदी, उस पर जीएसटी पे किया, क्या मुझे उसका क्रेडिट मिलेगा? If I am in the same line of business और if I am if I have a driving school, उसके कुछ कुछ और कंडीशंस है, अभी हम लोग यहां पर देखेंगे। अगर मैंने मोटर व्हीकल खरीदी और मैं ड्राइविंग स्कूल चला रहा हूं या मैं मोटर व्हीकल खरीद रहा हूं टू फर्दर सप्लाई, ठीक है, तब तो मेरे को जीएसटी का क्रेडिट मिलेगा। लेकिन अगर मैं उसको पर्सनल यूज के लिए ले रहा हूं या even for my office use में उसको ले रहा हूं तो उसका क्रेडिट ब्लॉक्ड है। हम लोग सेक्शन 17(5 में अभी पढ़ेंगे। पर सरकार को तो नहीं पता होगा कि ये बंदा जो खरीद रहा है इस ये किस पर्पस के लिए खरीद रहा है। ठीक है, तो मेरे सप्लायर ने, गाड़ी वाले सप्लायर ने अपना जीएसटीआर वन फाइल किया, सरकार ने मेरे जीएसटीआर टू बी में रिफ्लेक्ट करवा दिया। Now it is my understanding कि अच्छा इस वाले पर मेरे को क्रेडिट नहीं मिलेगा। ठीक है, तो in my GSTR two B all the eligible credits as per the government are listed. अब मुझे देखना है कि इनमें से किस किस का क्रेडिट मुझे लेना है। ठीक है, एक और एग्जांपल लेता हूं मैं, अमेज़न से ना कई बार टॉफियां वगैरह मंगाता हूं, तो अब अमेज़न पे मैं बिजनेस वाला रजिस्टर्ड हूं। अब अमेज़न को क्या पता कि मैं टॉफियां पर्सनल कंजम्पशन के लिए मंगा रहा हूं या मैं उसको यहां पर दुकान पे दुकान लगा के बेचूंगा। ठीक है, तो अमेज़न पर मेरी जो जितनी भी इनवॉइसेस बिल होती हैं, जितना भी सामान मैं अमेज़न से खरीदता हूं, अमेज़न सबका जीएसटीआर वन जब फाइल करता है तो उसमें सारा का सारा मेरा दिख जाता है। मतलब मेरे जीएसटीआर टू बी में उसका क्रेडिट भी दिख रहा होता है, भाई तूने डेढ़ रुपए की या एक रुपए की अगर टॉफी खरीदी है तो उस पर जो जीएसटी है वो भी दिख रहा होता है। बट I know ना कि इसका मेरे को क्रेडिट नहीं लेना है क्योंकि मैंने पर्सनल कंजम्पशन के लिए किया है। तो जीएसटीआर टू बी में मेरे जितने भी एलिजिबल क्रेडिट्स दिख रहे होते हैं उनमें मुझे चूज करना होता है कि मुझे किस किस का क्रेडिट लेना है। ठीक है, तो I have to tick mark, I have to tick mark. ये सब पोर्टल पे होता है। पोर्टल पे मैं जैसे जैसे टिक करता रहूंगा ना, एक चीज होती है इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर। तो जैसे जैसे मैं जीएसटीआर टू बी पर टिक करता जाऊंगा वैसे वैसे वो मेरे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में रिफ्लेक्ट होता रहेगा।
वो मेरे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में रिफ्लेक्ट होता रहेगा। ठीक है, जीएसटीआर वन जब मैं फाइल करूंगा, मैं भी तो सप्लायर हूं, मैं सप्लायर भी हूं, रेसिपिएंट भी हूं, तो मैंने जब सप्लाई किया तो मैंने अपना जीएसटीआर वन फाइल किया होगा, उससे मेरी टोटल आउटपुट लायबिलिटी निकल कर आई होगी, वो मेरे इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर में रिफ्लेक्ट होने लगती है। ठीक है, वो मेरी इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर में रिफ्लेक्ट होने लगती है। ठीक, मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके बताता हूं। मैं सामान खरीद भी रहा हूं, मैं आगे सामान बेच भी रहा हूं। जो मैं सामान बेच रहा हूं उसके लिए मुझे जीएसटीआर वन फाइल करना पड़ेगा। मैं जब जीएसटीआर वन फाइल करूंगा तो मेरी आउटपुट लायबिलिटी पता चल जाएगी। ये जो मेरी आउटपुट लायबिलिटी है ये मेरे ही इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर में दिखने लग जाएगी। ठीक है, मेरे सप्लायर्स जब जीएसटीआर वन फाइल करेंगे तो मुझे जीएसटीआर टू ए और टू बी में दिखने लग जाएगा। जीएसटीआर टू बी में से जब मैं अपने एलिजिबल परचेसेस को टिक करूंगा कि हाँ मुझे इसका लेना है, इसका लेना है, इसका लेना है, तो मेरा इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में वो बैलेंस दिखने लग जाएगा और जो बैलेंस होगा वो मुझे इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में पैसा जमा करके पे करना होगा। जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर होता है ना, वो बेसिकली एक वॉलेट की तरह से होता है। जैसे आपका अमेजॉन पे का वॉलेट होता है, पेटीएम का वॉलेट होता है, एयरटेल बैंक्स का वॉलेट होता है, तो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर बिल्कुल वैसा ही वॉलेट होता है। आप उसमें पैसा डाल दो, फिर आप उस पैसे को यूटिलाइज कर सकते हो for either payment of output GST liability या इंटरेस्ट अगर कुछ पे करना है उसके लिए आप यूटिलाइज कर सकते हो, पेनल्टी के लिए, फी के लिए वगैरह वगैरह। ठीक है, तो जब मेरा सप्लायर जीएसटीआर वन फाइल करेगा, मेरे जीएसटीआर टू बी में दिखाई देगा, मैं उस पर टिक करूंगा, मेरा इलेक्ट्रॉनिक मेरा इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर क्रेडिट होगा। जब मैं अपने जीएसटीआर वन फाइल करूंगा, मेरे इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर में मेरी आउटपुट लायबिलिटी दिखती रहेगी। जो डिफरेंस होगा मुझे पता चल जाएगा ये मुझे कैश से पे करना है। मैं उतना कैश इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में डिपॉजिट करूंगा और फिर मैं जब जीएसटीआर थ्री बी फाइल करूंगा, क्योंकि मुझे हर बार जीएसटीआर थ्री बी फाइल करना है, जब मैं जीएसटीआर थ्री बी फाइल करूंगा उसमें मैं दिखाऊंगा मेरी आउटपुट लायबिलिटी आ रही है as per the electronic liability register, suppose ये, इसमें से माइनस मैं करूंगा इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के थ्रू मैं आईटीसी के अगेंस्ट इतना क्लेम कर रहा हूं और जो डिफरेंस है वो मैं इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के थ्रू पे आपको कर रहा हूं। ठीक है, this is the process of payment of tax. ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर क्या है? Digital wallet on the GST portal, deposit amount to be paid from the bank, used to pay the balance output liability. Electronic credit ledger क्या है? Shows the amount of available ITC, automatically credited with ITC upon GSTR 3B filing. ठीक है, used for payment of output tax liability, balance is nil after payment. Electronic liability register क्या है? Reconciliation sheet showing output liability details, shows total output liability, amount paid through ITC and amount paid through cash. दिखा देता है ये। Process of payment of tax, तो steps to pay tax by electronic ledgers क्या है? Identify eligible ITC from GSTR 2B, वो बताया आपको जीएसटीआर 2B में सरकार की तरफ से सारी एलिजिबल आईटीसी आ रही हैं, इनमें से मेरे लिए क्या एलिजिबल है मुझे आइडेंटिफाई करनी होगी। Subtract ITC from output liability to find the amount to pay. ठीक है, फिर जितनी भी मेरी आउटपुट लायबिलिटी है उसमें से ये एलिजिबल आईटीसी को मैं माइनस करूंगा तो मेरे पास निकल कर आएगा कि इतना अमाउंट मेरे को पे करना है।
Deposit payment in electronic cash ledger, जितना भी पेमेंट मेरे को कैश में देना है उतना पैसा मैं इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जमा करूंगा। File GSTR three B mentioning output liability, ITC availed and cash payment. ठीक है, तो I hope ये पूरी की पूरी पिक्चर आप लोगों को अब क्लियर हो चुकी है, राइट। चलो उसके बाद अब हम लोग इंपॉर्टेंट चीजों पर आएंगे। ठीक है, तो हमारे पास सेक्शन 16 है, सेक्शन 17 है, सेक्शन 18 है। I have prepared beautiful coloured charts, beautiful colour charts मैंने आप लोगों के लिए बनाए हुए हैं। बहुत मेहनत लगी है, ट्रस्ट मी, 4-5 दिन लगे और पूरी की पूरी उसमें जितने भी अमेंडमेंट्स वगैरह सब कुछ कवर्ड है। Such comprehensive beautiful charts are there जो बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे आप लोगों को याद करने के लिए और रिकॉल करने के लिए चीजों को। ठीक है, <coughs> लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को ये कैपिटल गुड्स, इनपुट और इनपुट सर्विस की डेफिनेशन एक बार करा देता हूं, उसके बाद हम लोग सेक्शन 16, 17, 18 पर आ जाएंगे। ठीक है, कैपिटल गुड्स का मतलब सिंपल भाषा में क्या है कि जो सामान आप अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कैपिटलाइज कर रहे हो बस। तो ये मैंने आप लोगों को बताया था कि जब पहले सिर्फ वो, वो वाले होते थे ना, सेनवैट क्रेडिट रूल्स 2004 होते थे, सीसीआर 2004, उसमें एक बहुत बड़े पेज की कैपिटल गुड्स की डेफिनेशन होती थी। बट GST में कैपिटल गुड्स की डेफिनेशन एक लाइन की कर दी है। जो गुड्स आपने खरीदे उनको बुक्स ऑफ अकाउंट्स में आपने कैपिटलाइज किया, वो कैपिटल गुड्स हो गए। इनपुट्स बाकी सारे गुड्स जो आपने कैपिटलाइज नहीं किए। तो inputs means any goods other than capital goods used or intended to be used by a supplier in the course of furtherance of business. Input service क्या होती है? जो भी सर्विस आप लेते हो टू provide फर्दर सर्विस। ठीक है, तो जैसे मैं, मैंने आप लोगों को बताया कि मैं अगर कहीं से सर्विस ले रहा हूं, जैसे फॉर एग्जांपल एकदम सिंपल सी होगी ना, मैं इंटरनेट की सर्विसेज ले रहा हूं आप लोगों को आगे सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए, तो मैं आपको एजुकेशन सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं, लेकिन मैं एयरटेल से सर्विसेज ले रहा हूं क्योंकि मेरे को वाईफाई, ब्रॉडबैंड, इंटरनेट चाहिए, तो ये मेरे लिए इनपुट सर्विस हो गई। ठीक है, क्या आप लोग चार्ट्स देखने के लिए तैयार हो? आओ, ये है आपका सेक्शन 16 का चार्ट, ये है सेक्शन 17 का चार्ट और ये है सेक्शन 18 का चार्ट। इन तीन चार्ट्स में सारी की सारी चीजें ऐसी कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से कवर्ड है कि आप लोग सोच नहीं सकते हो। ठीक है, कलर चार्ट्स हैं तो बोरिंग भी नहीं लगेगा और बहुत मजा आने वाला है। और अगर ये चार्ट्स आपको पसंद आ रहे हैं, दबा के वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है, और कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दो कि भाई साहब सर मजा आ गया। ठीक है, क्योंकि आपका लाइक और आपका कमेंट मेरे लिए इतना मोटिवेटिंग फैक्टर होता है ना, ये आप लोग अभी समझ नहीं सकते हो। तो if you want me to prepare these kind of charts for other chapters as well, तो फटाफट से मेरे को वीडियो पे आप लाइक कर दो और कमेंट सेक्शन में अभी pause the video right now, comment कर दो कि yes sir we want these charts for other chapters as well and yes sir these charts are amazing. ठीक है, drop a comment and then continue the video. अभी प्रीमियर चल रहा है, ठीक है, तो आप कमेंट कर सकते हो, राइट। ऐसा भी नहीं है कि नहीं वीडियो पहले खत्म होगी उसके बाद ही कमेंट कर पाएंगे, कमेंट सेक्शन is on. ठीक है, तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर दो कि चार्ट्स आपको अच्छे लग रहे हैं, पसंद आ रहे हैं, कलर्ड चार्ट्स हैं, ठीक है, और पूरे के पूरे हाथ से बनाए हुए चार्ट्स हैं, ठीक है, पूरे के पूरे हाथ से बनाए हुए चार्ट्स हैं, वो, वो आप लोग देख ही सकते हो अपने आप। एंड uh, If you like it I will make the charts for other chapters as well. ठीक है, आओ देखो section 16, eligibility for taking input tax credit. Eligibility for taking input tax credit, इसमें सबसे पहला है आपका सेक्शन 16 सबसेक्शन 1। ठीक है, सबसे पहले ये क्या कह रहा है, मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स क्या है अगर आपको क्रेडिट लेना है कि रजिस्ट्रेशन मस्ट है, रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, तो registration under GST is mandatory. ठीक है, आपको आईटीसी किस पर मिलता है, inward supplies of goods and services पर मिलता है। ठीक है, तो इनवर्ड सप्लाईज ऑफ गुड्स और सर्विसेज पर आपको आईटीसी मिल जाता है। लेकिन ये जो आईटीसी मिलता है ये सेक्शन 49 के प्रोविजंस और रूल्स की कंडीशंस को मद्देनजर रखते हुए मिलता है। सेक्शन 49 प्रोविजंस बताता है किस चीज के, पेमेंट ऑफ टैक्स से रिलेटेड इंटरेस्ट पेनल्टी और अदर अमाउंट्स वाले, ये आपको बताता रहता है। ठीक है, ITC available for business use और इंटेंडेड बिजनेस यूज, वही मैंने आपको बताया कि जो मैं अमेज़न से टॉफियां खरीदता हूं क्या उसका आईटीसी मेरे को मिलेगा? नहीं, सेक्शन 16(1 के हिसाब से ही वो नहीं मिलेगा क्योंकि वो मैं पर्सनल पर्पस के लिए ले रहा हूं। हाँ, अगर मैं टॉफियों की दुकान मेरी चल रही होती और मैं अमेज़न से टॉफियां खरीदता फर्दर सप्लाई के लिए तो मेरे को उसका क्रेडिट मिल जाता। ITC credited in electronic credit ledger, ठीक है, तो आईटीसी जो भी होता है वो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में क्रेडिट हो जाता है, तभी मेरे को उसका क्रेडिट मिलेगा, राइट। तो जीएसटीआर 2B में दिखाई दे, उस पर मैं टिक करूं और वो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में क्रेडिट होगा, तभी मेरे को उसका क्रेडिट मिलेगा, अदरवाइज क्रेडिट नहीं मिलेगा। सेक्शन 16(1 ओवर। ठीक, सेक्शन 16(2 है conditions for ITC. Conditions for ITC में दो चीजें हैं, एक तो 6 स्पेसिफिक क्लॉजेस हैं, ए, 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 बी, बी, ए, सी और डी, ठीक है, और इसके एक दो प्रोवाइजोस भी हैं, और इसके दो प्रोवाइजोस भी हैं। तो एक एक करके हम लोग चलेंगे। हम लोग सबसे पहले आ रहे हैं कि सेक्शन 16(2 के जो 6 स्पेसिफिक क्लॉजेस हैं उनके बारे में। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्लॉज ए की, ठीक है, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्लॉज ए की, section 16(2 A read with rule 66 possession of tax paying document. तो ये बेसिकली कह रहा है कि अगर आपको आईटीसी चाहिए तो आपके पास टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट होना चाहिए, आपके पास बिल होना चाहिए, ठीक है, उस बिल पर टैक्स का अमाउंट स्पेसिफिकली मेंशन होना चाहिए। और अगर आपके ऊपर सपोज कोई फ्रॉड का केस आया और आपने सरकार को फ्रॉड के केस की वजह से जीएसटी पे किया, तो अगले महीने वो मत बोल देना अरे यार वो पिछले, पिछले से पिछले महीने मैंने फ्रॉड किया था, उस पर केस चला था, पिछले महीने मैंने फ्रॉड पर जीएसटी पे किया था, अब उस जीएसटी का मेरे को आईटीसी तो दे दो, तो सरकार दो झापड़ मारेगी। पहले तुम फ्रॉड करो, फ्रॉड करने के बाद जीएसटी पे करो, जीएसटी का तुमको आईटीसी भी चाहिए, वाह, ठीक, ऐसा कुछ नहीं होता। तो ITC is based on invoice, debit note, bill of entry या similar document. Documents must detail tax amount, description, total value, GST INs, place of supply, ये सारी चीजें डॉक्यूमेंट में मेंशन होनी चाहिए। No ITC for fraud, willful misstatement, suppression of facts. तो अगर आपने ये सब किया तो आपको कोई उसका आईटीसी नहीं मिलेगा, ठीक है। Section 16(2 AA, details of supplier and recipient should match. मतलब मेरे सप्लायर के जीएसटीआर 1 की डिटेल्स मेरी जीएसटीआर 2B की डिटेल्स मैच होनी चाहिए, ठीक है। तो ITC on goods services if details match in GSTR 1, GSTR 2B, ठीक है। No ITC if details not furnished by the supplier. अगर मेरे सप्लायर ने जीएसटीआर 1 नहीं फाइल किया टाइमली तो मुझे आईटीसी उसका नहीं मिलेगा।
ठीक, सेक्शन 16(2)(b कहता है कि आपको गुड्स मिल जाने चाहिए, आपको गुड्स या सर्विसेज रिसीव हो जाने चाहिए तभी आप GST का क्रेडिट लो। ठीक है, तो ITC entitlement upon receipt of goods और सर्विसेज, और इसी का एक प्रोवाइजो है कि अगर आपको गुड्स लॉट्स में मिल रहे हैं तो फिर आपको आईटीसी तब मिलेगा जब आखिरी लॉट मिल जाएगा। ठीक है, तो वो यहाँ पर मैंने प्रोवाइजो में दिया हुआ है। देखो, first proviso to section 16(2), goods received in lots, ITC available only after receipt of last lot. ठीक है, only after receipt of last lot. तो जो लास्ट लॉट, अ, अ, मेरे को जब रिसीव होगा तभी मुझे उसका आईटीसी मिलेगा, अदरवाइज आईटीसी नहीं मिलेगा। ठीक है, तो एक तो ये चीज हो गई रिसीट ऑफ गुड्स और सर्विसेज, मेरे को गुड्स मिल जाने चाहिए तभी मुझे उसका आईटीसी मिलेगा। दूसरा, bill to ship to model deemed receipt for credit. ठीक है, मतलब अगर मुझसे सपोज मैं सप्लायर हूं, ठीक है, आप रेसिपिएंट हो, आप मुझसे कह रहे हो <coughs> आप मुझसे कह रहे हो कि अच्छा आप भी किसी ना किसी को आगे सप्लाई करोगे, आपका कोई कस्टमर है, आपको उस कस्टमर को माल देना है, ठीक है, तो आपने मुझसे फोन करके कहा कि मुझे माल चाहिए, लेकिन माल मेरे गोदाम पे नहीं, उस वाले तीसरे बंदे के पास भिजवा दो। ठीक है, तो अब क्या होगा, मैं बिल आपको रेज करूँगा क्योंकि बेसिकली मैं सप्लाई आपको कर रहा हूँ, लेकिन मैं माल शिप कहाँ करूँगा, मैं शिप उस तीसरे बंदे को करूँगा जो आपने मुझसे कहा करने के लिए। ठीक है, तो अब आप मेरे को बताओ, आपके पास तो गुड्स रिसीव हुए नहीं, आपने मुझसे गुड्स खरीद के कहाँ भिजवा दिए, अपने कस्टमर के पास भिजवा दिए, तो क्या आप इसका क्रेडिट ले पाओगे? The answer is yes. ठीक है, bill to ship to model के बा-, bill to ship to model के बारे में अगर हम लोग बात करें तो आपके कहने पर अगर मैंने आपको भेजने वाला माल किसी और को भेजा है तो मान लिया जाएगा कि वो माल आपको मिला है और आपको उसका क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, सेक्शन 16(2)(b क्या कहता है, details in GSTR 2B not restricted. तो जीएसटीआर 2B, अब मैंने आपको बताया ना जीएसटीआर 2B में तो सारे के सारे क्रेडिट्स मेंशन हो जाएँगे। जब मेरा सप्लायर जीएसटीआर 1 फाइल करेगा तो मेरे जीएसटीआर 2B में तो सब कुछ दिख जाएगा, लेकिन वो जीएसटीआर 2B वाली चीजें रेस्ट्रिक्टेड नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब कब कब वो रेस्ट्रिक्टेड हो जाएँगी, आओ देखो। ITC based on GSTR 2B details subject to eligibility conditions. तो इनएलिजिबल कंडीशंस में क्या-क्या आ जाती हैं, ये देखो, इनएलिजिबल कंडीशंस में ये चीजें आती हैं। सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेंट्स। तो if the supplier is newly registered, अगर सप्लायर नया नया रजिस्टर्ड हुआ है, there may be a period post registration during which their supplies are ineligible for ITC to the receipt. ठीक है, तो सप्लायर नया नया रजिस्टर्ड है, उसके बाद ऐसा कभी-कभी हो सकता है कि उसकी जो भी इनवर्ड सप्लाईज है उस पर उसको कोई क्रेडिट ना मिले। ठीक है, default in tax payment. If the supplier has not paid the required taxes for a specified period, ITC cannot be claimed on their supplies. ठीक, अगर मैंने मान लो कुछ, अ, टैक्स पेमेंट में डिफॉल्ट किया है तो मेरे को आईटीसी नहीं मिलेगा। Output tax mismatch, if the supplier's reported tax in GSTR 1 या invoice furnishing facility exceeds the paid tax in GSTR 3B by a certain limit for a tax period, ITC cannot be claimed.
फिर excessive ITC, If the supplier has claimed ITC exceeding the limit set by GSTR 2B during a specified period, ITC cannot be claimed. और फिर tax liability default, if the supplier hasn't met his tax obligations as per section 49(12) and rule 86B, indicating excessive tax payment from their electronic credit ledger than allowed, ITC cannot be claimed. ठीक है, अब ये जो रूल 86B है ये क्या कहता है, इसको हम लोग अभी डिटेल में आगे तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। तो ये 86B रूल ये कहता है कि कुछ लोगों के लिए जिनकी एक महीने की सेल 50 लाख से ज्यादा होती है, जिनकी एक महीने की सेल 50 लाख से ज्यादा होती है, तो वो उनकी जो भी आउटपुट लायबिलिटी है उसका कम से कम 1% तो उन्हें बाई कैश पे करना ही पड़ेगा। ठीक है, मान लो मेरी 60 लाख रुपीस की, अ, सेल है, अब 60 लाख रुपीस की सेल पे 60 लाख रुपीस, कैलकुलेटर देवता प्रकट हो महाराज, हमें आपकी सहायता की आवश्यकता है, कहां गए, ये रहे कैलकुलेटर महा-, महाराज। ठीक है, तो मैंने कहा कि मान लो मेरी 60 लाख रुपीस की सेल है, अब 60 लाख रुपीस की सेल पर 60 लाख रुपीस की सेल पर 10,80,000 मेरी GST लायबिलिटी आ रही है। ठीक है, मान लो मेरे पास 11 लाख रुपए का, अ, इनपुट टैक्स क्रेडिट पड़ा हुआ है, मान लो मेरे पास 11 लाख रुपए का इनपुट टैक्स क्रेडिट पड़ा हुआ है, तो मेरे को तो अपनी जेब से एक पैसा भी कैश देने की जरूरत नहीं है। 10,80,000 rupees is my output liability and 11 lakh rupees is my input tax credit, तो I don't need to pay even a single penny out of my cash. लेकिन यहां पर रूल 86B ये कहता है कि नहीं, अगर आपकी सेल 50 लाख से ज्यादा है एक महीने की, तो फिर जो भी आपकी आउटपुट लायबिलिटी है उसका कम से कम 1% तो आपको कैश में पे करना ही पड़ेगा, 99% आप उससे आईटीसी से ले सकते हो। तो I will have to pay 10,800 from my own pocket, और जितना भी रिमेनिंग होगा वो मैं इनपुट टैक्स क्रेडिट के अगेंस्ट अवेल कर सकता हूं। तो अगर मान लो मैंने ये नहीं किया तो फिर मैं आईटीसी नहीं ले पाऊंगा। ठीक है, if the supplier hasn't met his tax obligations, if the supplier hasn't met his tax obligations as per section 49(2) and rule 86B indicating excessive tax payments from the electronic ledger allowed, ITC cannot be claimed. <coughs> ठीक, ऑलराइट, तो 16(2) BA भी हो गया। ठीक है, 16(2) BA हो गया। 16(2) C देखो, tax leviable on supply actually paid, <coughs> tax leviable on supply actually paid. ठीक है, मतलब क्या हो गया, मैंने अपने सप्लायर से कुछ सामान खरीदा, मैंने तो उसको दे दिया पैसा, मैंने उसको GST वाला पैसा भी दे दिया, लेकिन क्या उसने ये वाला पैसा सरकार को दिया? जीएसटीआर 1 फाइल करना अलग बात है, लेकिन वो पेमेंट तो जीएसटीआर 3B के थ्रू दिया जाता है ना, आउटपुट लायबिलिटी का। तो मेरे सप्लायर ने जीएसटीआर 1 फाइल कर दिया, मेरे 2B में भी दिख गया, लेकिन अगर सरकार को वो पैसा मिला ही नहीं तो सरकार मुझे क्रेडिट क्यों देगी? ठीक है, तो देखो, supplier must have paid the tax on goods या services for ITC claim by the recipient. तो supplier must have paid the tax, तभी मेरे को उसका क्रेडिट मिलेगा। Tax payment can be in cash और by using ITC from the credit ledger. ठीक है, but this is subject to the provisions of section 41। आओ देखते हैं सेक्शन 41 के प्रोविजंस क्या है। ठीक है, देखो, registered person can claim ITC based on self assessment in their return. मैं सेल्फ असेसमेंट के बेसिस पर आईटीसी, uh, क्लेम कर सकता हूं। Eligible ITC will be credited to the electronic credit ledger. Section 41 read with rule 37 क्या कह रहा है? Reversal and reavailment of ITC in case of non-payment by supplier.
मैंने प्रोविजनली आईटीसी ले लिया, ठीक है, मुझे क्या पता वो उसने सरकार को पैसा जमा किया या नहीं किया, ठीक है। आप ये लॉजिकली सोचो ना, मैंने किसी से सामान खरीद लिया, अब मैं बार बार उसको उससे फोन करते हुए ये थोड़ी पूछता रहूँगा कि भाई तूने सरकार को टैक्स पे किया या नहीं किया, तभी मैं क्रेडिट ले पाऊँगा। मैं तो क्रेडिट ले ही लूँगा ना आराम से, मैं तो क्रेडिट ले लूँगा। बाद में कभी अगर सरकार की तरफ से मेरे को कोई नोटिस आता है कि भाई आपके सप्लायर ने टैक्स पे ही नहीं किया तो आपको क्रेडिट रिवर्स करना पड़ेगा, तभी तो मैं क्रेडिट रिवर्स करूँगा, ठीक है। I hope you getting this point. अगर मैं कहीं से भी सामान खरीदूँगा और वो मेरे जीएसटीआर 2B में रिफ्लेक्ट हो रहा है तो मेरा काम तो हो गया ना, मेरे 2B में रिफ्लेक्ट हो गया, then I am not going to call him up and ask him कि नहीं भाई तू पहले सरकार को टैक्स पे कर तभी मैं उसका क्रेडिट लूँगा। आई तो सिंपली टेक द क्रेडिट ना, I will simply take the credit, मेरे जीएसटीआर 2B में दिख रहा है, I will simply take the credit. अब क्रेडिट लेने के थोड़ी देर बाद, कुछ दिन बाद अगर मुझे पता चलता है, कैसे पता चलेगा, सरकार मेरे को नोटिस देगी कि भाई जो तुमने आईटीसी लिया हुआ है उसको तुम्हें रिवर्स करना पड़ेगा क्योंकि तुम्हारे सप्लायर ने हमें टैक्स ही नहीं पे किया है, ठीक है। तो ऐसे केस में मुझे आईटीसी रिवर्स करना पड़ेगा, फिर मैं अपने सप्लायर के पीछे पड़ूँगा कि भाई तू टैक्स पे कर गवर्नमेंट को, क्यों नहीं पे कर रहा। फिर जब मेरा सप्लायर टैक्स पे कर देगा गवर्नमेंट को तो फिर मैं इस क्रेडिट को फिर से अवेल कर सकता हूं, ठीक है। तो reversal of ITC, recipient must reverse ITC with interest if supplier doesn't pay the tax, recipient को ही रिवर्स करना पड़ेगा। If supplier files GSTR 3B by September 30th of the next year, recipient can claim ITC in GSTR 3B, ठीक है। तो मेरे सप्लायर ने टैक्स नहीं पे किया था, मेरे सप्लायर ने टैक्स नहीं पे किया था, सपोज प्रीवियस ईयर 23-24 के बारे में बात कर रहे हैं, फाइनेंशियल ईयर 23-24 का मैंने कोई ना कोई क्रेडिट लिया हुआ है। अब मेरे सप्लायर को 30 सितंबर 2024 तक ये टैक्स पे करना पड़ेगा। अगर 30 सितंबर तक इसने टैक्स पे कर दिया तो फिर मैं, तो फिर मैं कूल हूँ, नहीं तो फिर मेरे को रिवर्स करना पड़ेगा। If not filed by the deadline, अगर मेरे सप्लायर ने अगले साल के 30 सितंबर तक भी पे नहीं किया तो recipient reverses ITC by 30 November, तो फिर मेरे को दो महीने के अंदर अंदर आईटीसी को रिवर्स करना पड़ेगा। Failing to reverse ITC incurs liability to pay the amount with interest under section 50। अगर मैंने रिवर्स नहीं किया तो मेरे ऊपर इंटरेस्ट लग जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने रिवर्स कर दिया, ठीक है, थर्टीएथ सितंबर तक मान लो मेरे सप्लायर ने फाइल नहीं किया, मैंने आईटीसी को रिवर्स कर दिया। अब मैंने रिवर्स तो कर दिया, लेकिन मैं सप्लायर के पीछे तो पड़ूँगा ना कि भाई टैक्स जमा कर, टैक्स जमा कर, टैक्स जमा कर। वो जब टैक्स जमा करेगा तो वो मेरे को बता देगा, तो उसके अगले महीने मैं फिर से इस क्रेडिट का अवेल, फिर से इस क्रेडिट को अवेल कर सकता हूं, ठीक है। If supplier pays the tax later, recipient can re-avail the reversed ITC. Recipient can re-avail ITC once supplier files their GSTR 3B. ये भी हो गया। अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका आता है सेक्शन 16(2D। सेक्शन 16(2D है फाइलिंग ऑफ रिटर्न कि to claim ITC GSTR 3B must be filed, ठीक है। आईटीसी क्लेम करने के लिए जीएसटीआर 3B तो फाइल आपको करना ही पड़ेगा, राइट। तो ये सेक्शन 16 के जो 6 क्लॉजेस थे ये हमारे कंप्लीट होते हैं। आओ प्रोवाइजोस पर आते हैं। प्रोवाइजोस में भी पहला प्रोवाइजो तो हम लोगों ने देख लिया कि अगर गुड्स आपको लॉट्स में मिल रहे हैं तो फिर लास्ट लॉट जब आपको मिलेगा तभी आप उसका आईटीसी क्लेम कर पाओगे।
ठीक है, दूसरा प्रोवाइजो है second proviso to section 16(2 read with rule 37। ठीक है, अब इसमें आप देखो payment time frame, registered person must pay the supplier for goods या services including tax within 180 days from the invoice date. ठीक है, मतलब क्या हुआ कि मैंने सामान तो खरीद लिया अपने सप्लायर से, अब मैं ही उसको पैसा नहीं दे रहा तो ठीक है, तो यहां पर यह बोला गया है कि इनवॉइस की डेट से 180 दिन के अंदर अंदर मुझे उसे पैसा दे देना चाहिए। अगर मैंने उसको पैसा नहीं दिया तो क्या होगा? रीपे और reverse ITC claimed if payment not made within 180 days. ठीक है, तो कई बार ऐसा हो जाता है कि मान लो मैंने अपने सप्लायर को पैसे नहीं दिए, फिर भी क्योंकि उसको जीएसटीआर 1 फाइल करना था, जीएसटीआर 3B file करना था, तो उसने अपनी तरफ से जीएसटी का पैसा सरकार को दे दिया। ठीक है, ऐसा होता रहता है। मैंने सामान खरीदा, मैं एक महीने बाद पेमेंट करूंगा, उसने उस बीच में अपनी तरफ से सरकार को जीएसटी पे कर दिया, क्योंकि उसने सरकार को जीएसटी पे कर दिया, मैंने उसका क्रेडिट ले लिया। ठीक है, अब मैंने क्रेडिट ले लिया, लेकिन मैंने अभी भी अपने सप्लायर को पेमेंट तो किया नहीं है, तो यहां पर ये प्रोवाइजो कहता है कि 180 दिन के अंदर अंदर मेरे को उसको पेमेंट करना होगा। अगर मैंने उसे पेमेंट नहीं किया तो जो भी उस खरीद पर मैंने आईटीसी लिया था, इस आईटीसी को मुझे रिवर्स करना होगा। ठीक है, तो 180 डेज, जिस दिन, जिस महीने 180 डेज एक्सपायर होंगे, उसके अगले महीने जो मैं जीएसटीआर 3B file करूंगा उसमें मुझे आईटीसी रिवर्सल का इंपैक्ट देना होगा और वो पैसा मुझे सरकार को पे करना होगा। Amount reversed should be proportionate to the unpaid supply value and, uh, and tax. Pay interest on the reversed amount under section 50. Action required while filing GSTR 3B return post 180 days. तो जिस महीने 180 डेज वाला पीरियड खत्म होगा उसके अगले uh, महीने जो मैं GSTR 3B file करूंगा उसमें मेरे को आईटीसी रिवर्सल का अमाउंट ये uh, जो इंपैक्ट है वो दिखाना पड़ेगा। Exceptions to 180 days payment rule. ठीक है, अब 180 डेज के अंदर अंदर पेमेंट करना होता है, लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं। क्या? It doesn't apply to supplies with tax payable under reverse charge. ठीक है, अगर मान लो मुझे ही रिवर्स चार्ज में पे करना है, मैंने ही खरीदा और मुझे ही रिवर्स चार्ज में पे करना है, तो फिर मैं 180 डेज में अगर उसको पेमेंट नहीं करूंगा तब भी चलेगा, मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा। Deemed supplies without consideration as per schedule 1। ठीक है, अब शेड्यूल 1 की सप्लाईज कौन सी होती हैं? शेड्यूल 1 की सारी की सारी सप्लाईज होती ही विदाउट कंसिडरेशन है। ठीक है, शेड्यूल 1 की सारी की सारी सप्लाईज होती ही विदाउट कंसिडरेशन है, तो विदाउट कंसिडरेशन वाली सप्लाईज है तो मैं कहां से उसको पेमेंट कर दूंगा। ठीक, additions to supply value due to recipient incurring supplier's liability as per section 15(2)(b। ठीक है, मान लो क्या हुआ कि मैंने सामान खरीदा, अब उसको किसी और को पेमेंट करना था, तो मैंने क्या किया, सप्लायर के कहने पर किसी थर्ड पार्टी को पे कर दिया। हम लोगों ने वैल्यू ऑफ सप्लाई में इस चीज को इस चीज के बारे में बात की थी कि अगर मैं सप्लायर के बिहाफ पर कहीं और पेमेंट कर देता हूं तो ये भी वैल्यू में ऐड होता है। तो अगर ऐसा है, अगर ऐसा है तो मैंने अगर 180 दिन के अंदर अंदर पेमेंट नहीं किया तो चलेगा, मुझे रिवर्स वगैरह करने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 आपका कंप्लीट हो चुका है। सेक्शन 16(3, सेक्शन 16(3 कह रहा है कि अगर आपने GST के कंपोनेंट के ऊपर डेप्रिसिएशन ले लिया तो आपको आईटीसी नहीं मिलेगा। ठीक है, एक सिंपल सा एग्जांपल, मैंने सपोज 1 लाख रुपए की मशीन खरीदी, उस पर 18,000 रुपए का मैंने GST पे किया। अगर मैंने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री की है machinery account debit to bank 1,18,000 rupees से, और मैं इस 1,18,000 पर पूरा का पूरा डेप्रिसिएशन लूंगा, दैट मींस जो 18,000 GST वाला पोर्शन है उस पर भी डेप्रिसिएशन चार्ज हो रहा है, तो फिर मेरे को उस 18,000 रुपीज का क्रेडिट नहीं मिलेगा। बुक्स ऑफ अकाउंट्स में मेरे को एंट्री करनी होगी bank account debit, sorry machinery account debit 1 lakh rupees to machinery account debit 1 lakh rupees, GST payable, GST जो मैंने GST uh, का आईटीसी है, ITC available 18,000 rupees to bank 1,18,000 rupees. ठीक है, तो ये जो GST है जिसको मैंने डेबिट किया हुआ है ये मेरा एसेट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मेरे को बाद में इसका आईटीसी मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर डेप्रिसिएशन क्लेम कर दिया GST के अमाउंट पर तो फिर आईटीसी नहीं मिलेगा, तो फिर आईटीसी नहीं मिलेगा। तो if the GST component is added to the cost of the asset and depreciation is claimed thereon, ITC would not be available. ठीक, सेक्शन 16(4 है time limit for availing ITC. ठीक है, सेक्शन 16(4 है time limit for availing ITC. देखो इसको देखते हैं। तो ITC for a financial year's invoices can be claimed until November 30th of the succeeding financial year और the date of relevant annual और date of filing of relevant annual return. तो जो 23-24 फाइनेंशियल ईयर 23-24 का जितना भी आईटीसी है वो मैं कब तक ले सकता हूं, या तो अगले साल 30 नवंबर तक, या जो भी मैं एनुअल रिटर्न फाइल करूंगा तब तक मैं उसका क्रेडिट ले सकता हूं, उसके बाद नहीं ले सकता। For debit notes the financial year for ITC claim is based on the debit notes issuance date. ठीक है, अगर डेबिट नोट के अगेंस्ट मेरे को आईटीसी लेना है तो हम डेबिट नोट की जो डेट है वहां से लेंगे। ठीक है, डेबिट नोट किसी ना किसी इनवॉइस के अगेंस्ट ही मिलेगा। ठीक है, डेबिट नोट किसी ना किसी इनवॉइस के अगेंस्ट मिलेगा, तो हम ओरिजिनल इनवॉइस की डेट से नहीं देखेंगे। ठीक है, मान लो प्रीवियस ईयर 23-24 में मैंने परचेजेस किए, अब इसका आईटीसी तो मैं 30 नवंबर 2024 तक ले सकता हूं। ठीक है, 30 नवंबर 2024 तक ले सकता हूं। मान लो 2024 में मेरे को इस परचेज के अगेंस्ट में कोई डेबिट नोट मिल गया, ठीक है, तो क्या डेबिट नोट के लिए भी आईटीसी मेरे को 30 नवंबर 2024 तक लेना होगा? नहीं, उसके लिए फिर हम 30 नवंबर 2025 देख लेंगे कि अगर 24-25 में मेरे को कोई डेबिट नोट मिला है तो फिर हम भले ही वो सप्लाई ओरिजिनल सप्लाई 23-24 की थी, पर अगर उसका जो डेबिट नोट है वो मुझे 24-25 में मिला है तो इसका आईटीसी मैं 30 नवंबर 2025 तक ले सकता हूं। ठीक है, एक्सेप्शन क्या है? Time limit does not apply when reclaiming credit previously reversed. ठीक है, तो अभी हम लोगों ने बात की कि कई बार हम लोग आईटीसी लेते हैं, उसके बाद हमें उसको रिवर्स करना होता है।
तो रिवर्स करने के बाद अगर मान लो सप्लायर ने पे कर दिया, सप्लायर ने जीएसटी आर थ्री बी फाइल कर दिया, तब तो फिर मैं रीअवेल कर सकता हूं ना उस क्रेडिट को, तो उसके ऊपर ये वाली लिमिट नहीं अप्लाई करेगी, ठीक है, उसके ऊपर ये वाली लिमिट नहीं अप्लाई करेगी। तो reclaiming reverse ITC due to dispute resolution is not bound by the time limit, ठीक, तो ये आपका टाइम लिमिट नहीं होगा। और इसी के साथ सेक्शन 16 का हमारा पूरा का पूरा रिवीजन यहां पर आकर कंप्लीट हो जाता है। एक बार फिर से मैं आप लोगों से बोलूंगा, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक कर दो, और अगर ये वाला चार्ट आपको पसंद आया है, ठीक है, the colours, the, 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 the presentation and everything, तो आप लोग प्लीज वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताओ कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो रहा है। I should know that these things are helpful for you, ठीक है, क्योंकि मैं पूरे पूरे दिन लगाकर मेहनत करके ये चार्ट्स बना रहा हूँ, और अगर मुझे ये नहीं पता चलेगा ना कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल है या नहीं है, तो फिर मेरा कोई मोटिवेशन नहीं रहेगा, right. And since all of this is provided to you for free of cost, तो your comments is the only way that I can know कि हाँ this is helpful for you, otherwise कोई पॉइंट ही नहीं है, ठीक है। सेक्शन 17, <clears throat> सेक्शन 17 है आपका, सेक्शन 17 है apportionment of credits and blocked credits, ठीक है। सेक्शन 17 बात करता है अपोर्शनमेंट ऑफ क्रेडिट्स और ब्लॉक्ड क्रेडिट्स के बारे में। यहां पर हमारे पास है सेक्शन 17(1, सेक्शन 17(2, सेक्शन 17(3, सेक्शन 17(4 हमारे syllabus में नहीं है, उसको हटा दिया गया है। सेक्शन 17(5 है और फिर फाइनली हमारे पास सेक्शन 17(6 है, ठीक है। तो आओ एक एक करके हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले सेक्शन 17(1। 17(1 क्या कह रहा है, अगर गुड्स आपके पार्टली बिजनेस पर्पस के लिए यूज हो रहे हैं और पार्टली पर्सनल पर्पस के लिए यूज हो रहे हैं, तो आईटीसी आपको सिर्फ बिजनेस वाले पोर्शन के गुड्स का मिलेगा, ठीक है। पर्सनल पर्पस के लिए अगर आप गुड्स को यूज कर रहे हो तो फिर आपको उसका आईटीसी नहीं मिलेगा। सेक्शन 17(2 कह रहा है कि अगर आप जो गुड्स यूज कर रहे हो वो पार्टली टैक्सेबल सप्लाईज देने के लिए यूज कर रहे हो और पार्टली एग्जेम्प्ट सप्लाईज देने के लिए यूज कर रहे हो, तो आईटीसी आपको सिर्फ उन्हीं का मिलेगा जो टैक्सेबल सप्लाईज देने के लिए आपने गुड्स को यूज किया, इंक्लूडिंग जीरो रेटेड सप्लाईज, क्योंकि जीरो रेटेड सप्लाईज के बारे में हम लोगों ने बात ही की कि उस पर भी हमें आईटीसी मिल जाता है, पूरी सप्लाई चेन को वो टैक्स फ्री कर देता है, ठीक। सेक्शन 17(3 कह रहा है, सेक्शन 17(3 कह रहा है, जैसे हम लोगों ने सेक्शन 17(2 में कहा कि partly for taxable and partly for exempt supply. अब हमें पता कैसे चलेगा कि जो गुड्स हमने खरीदे उसकी कितनी, कितना यूज हमने एग्जेम्प्ट सप्लाई देने के लिए किया, तो वैल्यू ऑफ एग्जेम्प्ट सप्लाई हमें पता कैसे चलेगी, रूल्स के हिसाब से पता चलेगी, ठीक है, रूल्स के हिसाब से पता चलेगी, और वो हम लोग CA Final में पढ़ेंगे। Include supplies under RCM, transaction in securities, but not activities transaction specified in rule 3, ये आप लोग CA Final में पढ़ोगे, ठीक है। तो क्या क्या हो जाता है बेसिकली एग्जेम्प्ट सप्लाई के अंदर क्या क्या चीजें आती हैं, जो आरसीएम वाली चीजें वो आ जाएंगी, ठीक है, ट्रांजैक्शन इन सिक्योरिटीज भी आ जाएगा, लेकिन जो शेड्यूल 3 वाली एक्टिविटीज है वो एग्जेम्प्ट सप्लाई नहीं बोलेंगे क्योंकि वो सप्लाई ही नहीं है, neither supply of goods nor supply of services. Anyway ये उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, सेक्शन 73 उतना इंपॉर्टेंट है नहीं। सेक्शन 17(5 ब्लॉक्ड क्रेडिट्स, भाई साहब असली मजा तो इसमें है।
असली मजा इसमें है, ठीक। देखो ये कुछ ऐसी परचेजेस हैं जहां पर आपके क्रेडिट्स जो है वो ब्लॉक हो जाते हैं, ठीक। तो देखो आईटीसी जनरली तो अलाउ होता है except for items in the negative list intended for personal use, personal use और related to immovable property excluding plant and machinery. मतलब इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर आप खरीदते हो तो उस पर GST का आपको क्रेडिट नहीं मिलता है, ठीक है। प्लांट एंड मशीनरी अगर आप खरीदते हो तो मिल जाता है, प्लांट एंड मशीनरी अगर आप खरीदते हो तो उसका आपको क्रेडिट मिल जाता है। इसके अंदर कई सारे क्लॉजेस हैं, एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है आपका मोटर व्हीकल्स। सबसे पहला है मोटर व्हीकल्स, <clears throat> ठीक है। तो ITC is not allowed for ineligible motor vehicles except for specific purposes. तो सबसे पहले बात करें इनएलिजिबल मोटर व्हीकल्स के होता क्या है। तो इनएलिजिबल मोटर व्हीकल्स होती हैं आपकी motor vehicles for transportation of persons with seating capacity of less than equal to 13 persons including driver, ठीक है। ड्राइवर को मिलाकर अगर 13 से कम की कैपेसिटी है, 13 या 13 से कम की कैपेसिटी है, तो उस मोटर व्हीकल पर आपको आईटीसी नहीं मिलेगा एक्सेप्ट फॉर स्पेसिफिक पर्पसेस। मतलब 13 या 13 से कम की कैपेसिटी, सीटिंग कैपेसिटी की गाड़ियों पर भी आपको क्रेडिट मिल जाएगा अगर आप इस गाड़ी को स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज करोगे तो, ठीक। अब स्पेसिफिक पर्पस है क्या? When used for making taxable supplies of such motor vehicles, आप ये मोटर व्हीकल खुद ही बेचोगे, ठीक, या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर्स, ठीक है, मैं गाड़ियां खरीद रहा हूं उससे मैं लोगों को पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज प्रोवाइड करूंगा, बिल्कुल उसका क्रेडिट मिलेगा। या imparting training on driving of such ineligible motor vehicle, या मेरा ड्राइविंग स्कूल है तो मैं ड्राइविंग स्कूल में लोगों को सिखाऊंगा कैसे, ठीक है, तो मेरे, मैं उसके लिए गाड़ियां खरीद रहा हूं। तो अब ये इनएलिजिबल मोटर व्हीकल भी अगर मैं खरीदता हूं लेकिन उस इनएलिजिबल मोटर व्हीकल का इस्तेमाल मैं इन तीन चीजों के लिए करता हूं तो मुझे उसका क्रेडिट मिल जाएगा। इसके अलावा चाहे कुछ हो जाए मुझे उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये मोटर व्हीकल वाला आपका हो गया। दूसरा vessels and aircrafts, exactly same चीज है, ठीक है। तो वेसल्स और एयरक्राफ्ट्स का भी कोई क्रेडिट नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ अगर स्पेसिफिक पर्पसेस के लिए यूज किया तो फिर इसका क्रेडिट मिल जाएगा। वो स्पेसिफिक पर्पसेस हैं क्या? वही making further taxable supply of such vessel और एयरक्राफ्ट, मैं हवाई जहाज और पानी का जहाज खरीद के बेच रहा हूं। Passenger transportation services IndiGo definitely मिलेगा उसको। इंपार्टिंग ट्रेनिंग और नेविगेटिंग या फ्लाइंग सच वेसल या एयरक्राफ्ट, तो अगर मैं पायलट वाली ट्रेनिंग दे रहा हूं या पानी का जहाज चलाने की ट्रेनिंग दे रहा हूं तो डेफिनेटली मिलेगा। या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स, अगर मैं ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स की सर्विसेज दे रहा हूं तो फिर उस पे जो भी, उसके लिए मैं जो भी एयर, एयरक्राफ्ट या वेसल खरीदूंगा उसका मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा, ठीक। नेक्स्ट आता है आपका Services related to ineligible motor vehicles, vessels और एयरक्राफ्ट्स, ठीक है। तो इन इनएलिजिबल मोटर व्हीकल्स पर, एयरक्राफ्ट्स पर, वेसल्स पर तो मेरे को आईटीसी मिलेगा ही नहीं। तो अगर मैं इनकी सर्विसेज कराऊँगा, उस सर्विसेज पर मैं जो GST पे करूँगा, क्या उसका क्रेडिट मुझे मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं। लेकिन अगर मैंने ये इनएलिजिबल मोटर व्हीकल्स, वेसल्स और एयरक्राफ्ट्स स्पेसिफिक पर्पसेस के लिए यूज करने हैं और मैं अब इनकी सर्विसेज कराता हूँ, तो क्या मुझे उस सर्विस पर पे किए जाने वाले GST का क्रेडिट मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। तो ITC not allowed except for specific purposes. तो व्हेन स्पेसिफिक पर्पसेस क्या है? When ineligible motor vehicle, vessel और aircraft is used for eligible purposes, जब हम एलिजिबल पर्पसेस के लिए कर रहे हैं तो मिल जाएगा। When received by manufacturer of ineligible motor vehicle, vessel और एयरक्राफ्ट, ठीक है। तो मैं मैन्युफैक्चरर हूँ, मैं मैन्युफैक्चरर हूँ, अगर मैं दस, तेरह से कम की सीटिंग कैपेसिटी की गाड़ियाँ मैन्युफैक्चर करता हूँ तो भाई मेरे को तो सर्विसेज करानी पड़ेंगी ना, तो मुझे तो क्रेडिट दे दो उसका, मैं तो अल्टीमेटली बेचूँगा ना उसको, तो मिल जाएगा। When received by a general insurance service provider in respect of such an eligible motor vehicle, vessel or aircraft insured by it, ठीक है। तो अगर किसी इंश्योरेंस कंपनी ने, अगर किसी इंश्योरेंस कंपनी ने, जैसे कोई एक इंश्योरेंस कंपनी है उसने मेरी गाड़ी की इंश्योरेंस करवा दिया, ठीक है, वो इंश्योरेंस कंपनी अगर किसी और इंश्योरेंस कंपनी से मेरी गाड़ी का इंश्योरेंस करवा रही है और उसको पे कर रही है तो इसको उसका क्रेडिट मिल जाएगा, ठीक है, इसको उसका क्रेडिट मिल जाएगा। आइए हम लोग बात करते हैं फिर इसके बाद लीजिंग या रेंटिंग या hiring of motor vehicles, vessels और aircrafts on which ITC is disallowed. अगर ऐसी मोटर व्हीकल्स, वेसल्स या एयरक्राफ्ट्स जिन पर आईटीसी अलाउड ही नहीं है, वो, अ, उसको मैं लीज पे लेता हूँ या किराए पर लेता हूँ, ठीक है, उसको मैं किराए पर लेता हूँ, किराए दिया मैंने, किराए पर मैंने GST दिया होगा, तो क्या उसका मेरे को क्रेडिट मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। एक्सेप्शंस क्या है? When used for making an outward taxable supply of the same category or as element of taxable composite या mixed supply, ठीक है, मतलब मैं किराए पर लेकर अगर किराए पर दे रहा हूँ, जैसे मैंने आपको जूम कार का एग्जांपल दिया था, ठीक है, मैंने आपको जूम कार का एग्जांपल दिया था कि मैं गाड़ी किराए पर ले रहा हूँ और किराए पर ही दे रहा हूँ, तो क्या जूम कार को इसका क्रेडिट मिल जाएगा? बिल्कुल मिल जाएगा, सब कॉन्ट्रैक्टिंग चल रही है। या when provided by an employer to its employees under a statutory obligation, ठीक है, अगर कोई एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को दे रहा है, स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन में दे रहा है, तो उसको क्रेडिट पक्का मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप आओ सेक्शन 17(5b में, जो बात करता है food and beverages, outdoor catering, health services and other services के बारे में, ठीक है। तो food, food and beverages, outdoor catering, health services and other services के बारे में बात कर रहे हैं। आईटीसी जनरली तो अलाउड नहीं होता है, लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं, ठीक है। एकदम वही है, मैं अगर रेस्टोरेंट सर्विस प्रोवाइडर खुद हूँ, मैं खुद ही एक केटरर हूँ और मैं किसी और की केटरिंग सर्विसेज लेकर केटरिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो मेरे को डेफिनेटली जितना भी मैं उसको GST पे करूँगा उसका क्रेडिट मुझे मिल जाएगा।
Where a particular category of such inward supplies is used for making an outward taxable supply of the same category, यानी subcontracting, or as an element of taxable composite or a mixed supply. और दूसरा, when provided by an employer to its employees under a statutory obligation. तो अगर employer अपने employee को statutory obligation में दे रहा है तो भी उसका क्रेडिट मिल जाएगा। दूसरी चीज, membership of club and health and fitness center. तो आईटीसी जनरली तो अलाउड नहीं होता है, but when provided by an employer to its employees under statutory obligation तो अलाउ हो जाता है। तीसरी चीज, ट्रैवल बेनिफिट्स अगर एम्प्लॉइज को दिए जाते हैं वेकेशन पे जाने के लिए, या तो लीव ट्रैवल कंसेशन हो जाए या होम ट्रैवल कंसेशन हो जाए, तो जनरली अलाउ नहीं होता है, लेकिन अगर स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन के अंदर दिया जाएगा तो वो आपका अलाउ हो जाएगा। ठीक है, फिर हम आते हैं works contract services for construction of immovable property. ठीक है, तो ITC is not available except in specific situations. तो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट पर भी आईटीसी अवेलेबल नहीं होता है। मैं कहीं से अगर वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की सर्विसेज ले रहा हूं तो आईटीसी अवेलेबल नहीं होगा एक्सेप्ट फॉर स्पेसिफिक सिचुएशंस। वो स्पेसिफिक सिचुएशंस क्या है? अगर मैं वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज ले रहा हूं फॉर प्लांट एंड मशीनरी, ठीक है, अगर प्लांट एंड मशीनरी बनवाने के लिए मैं वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज ले रहा हूं, उसका मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा। Works contract services availed by a works contractor for further supply of works contract services, ठीक है, तो वो सब कॉन्ट्रैक्टिंग वाला उसको भी क्रेडिट मिल जाएगा। When where value of WCS is not capitalized, अगर कैपिटलाइज नहीं किया, पीएनएल में डेबिट किया तो उसका क्रेडिट मिल जाएगा। सिमिलरली आपका ये आता है 17(5D, self construction of immovable property. ठीक है, अगर मैं इमूवेबल प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन खुद ही करवा रहा हूं, अपने लिए करवा रहा हूं, ऑन my own account करवा रहा हूं, तो ITC not allowed except in specific situations. क्या? Construction of plant and machinery, ठीक है, अगर मैं प्लांट एंड मशीनरी का कंस्ट्रक्शन करा रहा हूं बिल्कुल मेरे को मिल जाएगा। Construction of immovable property for others, अगर बाकियों के लिए मैं इमूवेबल प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन करा रहा हूं मुझे बिल्कुल GST का क्रेडिट मिल जाएगा। या value of construction is not capitalised, ठीक है, अगर कंस्ट्रक्शन की वैल्यू को मैंने कैपिटलाइज नहीं किया है तो उसका मेरे को मिल जाएगा। प्लांट एंड मशीनरी का मतलब क्या है वो देखो यहां पर कायदे से। Plant and machinery means apparatus, equipment and machinery fixed to earth by foundation, जो कि जमीन पर गड़ी हुई है तभी वो इमूवेबल है। और स्ट्रक्चरल सपोर्ट्स, ठीक है, जो जमीन पे या तो फाउंडेशन से फिट है या तो स्ट्रक्चरल सपोर्ट से फिक्स्ड है, but excludes land, building, other civil structures, telecommunication towers and pipelines laid outside the factory premises. ठीक है, तो जो टेलीकम्युनिकेशन टावर्स हैं क्या वो प्लांट एंड मशीनरी के डेफिनेशन में आएंगे? बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो क्या टेलीकम्युनिकेशन टावर्स पर पे किया जाने वाला GST का क्रेडिट आपको मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। जो पाइपलाइंस आप ले करते हो फैक्ट्री प्रेमिसेस के बाहर, क्या उनको प्लांट एंड मशीनरी माना जाएगा? नहीं। लेकिन क्या तो फिर क्या उन पर पे किया जाने वाला GST का क्रेडिट आपको मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं। लेकिन अगर आपने पाइपलाइंस ले की फैक्ट्री प्रेमिसेस के अंदर, तो उसको प्लांट एंड मशीनरी माना जाएगा और उस पर पे किए जाने वाले GST का क्रेडिट आपको मिल जाएगा। ठीक, नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है आपका inward supplies charge to tax under composition levy, ठीक है। तो कॉम्पोजिशन, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। अगर मैं कॉम्पोजिशन सप्लायर हूं और मैं कोई सामान खरीद रहा हूं, मैं उसका GST का क्रेडिट कैसे ले पाऊंगा? क्रेडिट लेने के लिए मैं, मुझे आगे टैक्स, टैक्स इनवॉइस देनी पड़ेगी ना। मैं तो खुद ही कॉम्पोजिशन सप्लायर हूं, मैं कॉम्पोजिशन सप्लायर हूं, मैं टैक्स इनवॉइस दे नहीं पाऊंगा। अगर मैं टैक्स इनवॉइस नहीं दे पाऊंगा तो मैं क्रेडिट कहां से लूंगा? तो इस पर आईटीसी स्पेसिफिकली डिसअलाउड है। आगे देखो, inward supplies received by a non resident taxable person, ठीक, तो यहां पर भी ITC not allowed except for tax paid on imported goods. Imported goods पर जो टैक्स पे किया उसका GST मिल जाएगा। Inward supplies use for personal consumption, ये भी कॉमन सेंस है, सेक्शन 16 ने ही मना कर दिया था, ठीक है। मैंडेटरी जो रिक्वायरमेंट्स थी सेक्शन 16(1 उसी में लिख दिया था, वो 16(1 में था या 16(2 में था, कहीं तो था ना ये सेक्शन 16(1, हाँ सेक्शन 16(1 में ही लिख दिया था ना। ये देखो ITC available for business use और इंटेंडेड बिजनेस यूज, तो ये 16(1 ने खुद ही बोल दिया था, तो यहां पर इसने स्पेसिफिकली इसको ब्लॉक भी कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। इधर देखो, goods lost, stolen, destroyed, written off और disposed of by way of gift और फ्री सैंपल्स, तो आईटीसी इस पर अवेलेबल नहीं होगा, लेकिन कुछ एक्सेप्शंस है कि अगर शेड्यूल 1 के हिसाब से विदाउट कंसिडरेशन इसको दिया जा रहा है तो फिर आईटीसी मिल जाएगा, ठीक है। तो जो ये गिफ्ट्स या फ्री सैंपल्स अगर, अ, शेड्यूल 1 के हिसाब से सप्लाई में आ रहे हैं तब तो इसको, इसका GST आपको मिल जाएगा। एंड लास्ट है आपका इवेजन, कॉन्फिस्केशन एटसेट्रा, मतलब वही suppression of facts, evasion, wilful misstatement की वजह से अगर आप GST पे कर रहे हो, उसका बाद में आप बोलो कि नहीं इसका मेरे को क्रेडिट भी दे दो, तो आपको इसका कोई क्रेडिट वगैरह नहीं मिलने वाला है। तो ITC not available for tax paid due to evasion और कॉन्फिस्केशन, ठीक है। ये हमारा सेक्शन 17(5 भी यहां पर आकर कंप्लीट हो चुका है। I am sure बहुत मजा आया होगा और बहुत सिंपल लग रहा होगा, ठीक है, क्योंकि जब हम लोग रेगुलर बेसिस पर सेक्शन 17(5 पढ़ते हैं तो डिस्कशन काफी लंबा चला जाता है। ऑफ कोर्स लंबा जाना ही जाना है, लेकिन अभी क्योंकि हम लोगों ने ये पूरा का पूरा सेक्शन 17(5 पढ़ लिया, आप लोगों को दिख भी नहीं रहा होगा, but this is basically section 17(5, ठीक है, this is basically section 17(5। तो सेक्शन 17(5 काफी अच्छे से समझ में आ चुका होगा, ठीक है। अब आओ हम लोग बात करते हैं सेक्शन 17(6 के बारे में, ठीक है। सेक्शन 17(6 गवर्नमेंट की पावर्स के बारे में बात करता है और ये बताता है कि गवर्नमेंट बता देगी, गवर्नमेंट बता देगी कि क्रेडिट का एट्रीब्यूशन कैसे होना है, क्रेडिट का एट्रीब्यूशन कैसे होना है। तो सबसे पहले इसमें एक जनरल रूल आता है, बड़ा सिंपल सा है, बहुत ही सिंपल सा है। आईजीएसटी का अगर आपके पास क्रेडिट है तो इसका यूटिलाइजेशन पहले आईजीएसटी की लायबिलिटी के अगेंस्ट करोगे, उसके बाद सीजीएसटी या एसजीएसटी, जैसे आपकी मर्जी हो वैसे आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो first to be utilized for the payment of IGST, then to be utilized for the payment of CGST or SGST या UTGST at the option of the taxable person. CGST or SGST या UTGST credit can be utilized only after credit of IGST is fully utilized. ठीक है, तो पहले IGST का, um, I, um, sorry, या, यहाँ पर ये मतलब हुआ कि CGST, SGST का क्रेडिट आप तभी यूज करोगे अगेंस्ट CGST, SGST liability कि पहले IGST का पूरा क्रेडिट खत्म हो जाना चाहिए, ठीक है।
मतलब आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपके पास आईजीएसटी का क्रेडिट है सपोज एक लाख रुपए का, आईजीएसटी की लाइबिलिटी है सपोज सेवेंटी थाउजेंड रुपीज की। नाउ आईजीएसटी के क्रेडिट से आपने आईजीएसटी की लाइबिलिटी को यूटिलाइज किया, अभी आपके पास थर्टी थाउजेंड रुपीज का आईजीएसटी का क्रेडिट पड़ा हुआ है। आपके पास सीजीएसटी की लाइबिलिटी है let's say twenty five thousand rupees की, आपके पास सीजीएसटी का क्रेडिट है सपोज ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का, तो आप कह रहे हो कि नहीं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज में से ट्वेंटी थाउजेंड मैं सीजीएसटी का क्रेडिट सेट ऑफ करूंगा। नहीं, आपके पास आईजीएसटी का थर्टी थाउजेंड रुपीज का क्रेडिट है, आप पहले सीजीएसटी की लाइबिलिटी के अगेंस्ट आईजीएसटी के क्रेडिट को यूटिलाइज करोगे तभी आप सीजीएसटी के क्रेडिट को यूटिलाइज कर पाओगे। ठीक है, तो सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट आप तभी यूटिलाइज कर पाओगे, सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट आप तभी यूटिलाइज कर पाओगे जब आईजीएसटी का क्रेडिट पूरी तरह से खत्म हो जाएगा तब। ठीक है, सीजीएसटी के क्रेडिट को कैसे यूटिलाइज करोगे? पहले सीजीएसटी की लाइबिलिटी के अगेंस्ट और उसके बाद आईजीएसटी की लाइबिलिटी के अगेंस्ट। एसजीएसटी की लाइबिलिटी के अगेंस्ट सीजीएसटी का क्रेडिट आप यूटिलाइज नहीं कर सकते। सीजीएसटी का क्रेडिट भी आप यूटिलाइज तभी कर पाओगे जब आईजीएसटी का पूरा का पूरा क्रेडिट आप यूटिलाइज कर चुके होगे तो। ठीक है, फिर आता है आपके पास एसजीएसटी या यूटीजीएसटी का क्रेडिट, तो इसका पहले आप यूटिलाइजेशन करोगे अगेंस्ट एसजीएसटी यूटीजीएसटी लाइबिलिटी और उसके बाद आईजीएसटी की लाइबिलिटी। लेकिन यहां पर भी आप तब तक इसको यूटिलाइज नहीं करोगे जब तक आईजीएसटी का क्रेडिट यूटिलाइज नहीं हो जाता। तो एसजीएसटी या UTGST credit can be utilized only after all the credit of IGST is utilized. Besides this, SGST UTGST credit can be utilized for the payment of IGST only after I, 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 IGST only after the ITC of CGST has been fully utilized. ठीक है, तो एसजीएसटी का जो यूटिलाइजेशन है वो आईजीएसटी के अगेंस्ट आप तभी करोगे जब सीजीएसटी खत्म हो गया। ऐसा नहीं हो सकता कि सीजीएसटी थोड़ा बहुत पड़ा हुआ है और आप पड़ा रहने दे रहे हो उसको और उस और एसजीएसटी के क्रेडिट को आप आईजीएसटी के अगेंस्ट यूटिलाइज कर रहे हो। तो आईजीएसटी की लाइबिलिटी अगर है तो सीजीएसटी के क्रेडिट को यूटिलाइज करो, फिर एसजीएसटी के क्रेडिट को यूटिलाइज कर दो। ठीक है, उसके बाद आपका आता है rule 86A। Rule 86A restrictions on utilization of ITC, ये मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं। नहीं, रूल 86B बताया था, 86A नहीं बताया था। ठीक है, 86A क्या कहता है कि अगर असिस्टेंट कमिश्नर या कमिश्नर को या कोई भी इसके ऊपर वाले बंदे को ऐसा लगता है कि आईटीसी जो है वो फ्रॉड्यूलेंटली अवेल किया जा रहा है या आईटीसी इनएलिजिबल है, तो उस पर रेस्ट्रिक्शन लगाई दी जा सकती है। ठीक, तो असिस्टेंट कमिश्नर या कमिश्नर और any officer above this rank can restrict the utilization of ITC if he feels that ITC has been fraudulently availed or that ITC is ineligible. If the ITC has already been availed by the taxable person, then the officer may restrict its utilization against the liability. अगर वो ऑलरेडी अवेल कर चुका है तो उसका यूटिलाइजेशन रोक देगा। अवेल करने का मतलब वो GSTR 2B में आ चुका है, वो और इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में आ चुका है, तो पेमेंट जब किया जाएगा GSTR 3B में जब पेमेंट किया जाएगा तो वो उसको रोक देगा। सुनो, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से कोई सेट ऑफ नहीं होगा, कोई एडजस्टमेंट नहीं होगा, जो पेमेंट होगा वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के थ्रू आपको करना होगा। Restriction can be imposed only for a period up to 1 year from the date of imposing such restriction. However, the commissioner or officer authorized by him can withdraw such restriction if he is satisfied that the conditions for imposing the restrictions no longer exist. ठीक है, एक साल तक का रेस्ट्रिक्शन होगा। अगर उसके पहले ही कमिश्नर या असिस्टेंट कमिश्नर या उसके ऊपर वाले बंदे को लगता है कि यार कंडीशंस है नहीं, रेस्ट्रिक्ट करने की कोई जरूरत है नहीं, तो उसको हटाया जा सकता है। क्यों ऐसी फीलिंग आएगी कमिश्नर को या असिस्टेंट कमिश्नर को इसका केस का आईटीसी रेस्ट्रिक्ट करना चाहिए? तो कंडीशंस फॉर इंपोजिशन क्या है? ITC availed based on tax invoice या valid documents from non existent supplier और one not conducting business from the registered place. मेरे पास बिल है, सप्लायर का बिल है, मैंने उस बिल के अगेंस्ट, बिल के नाम पर, बिल की चौड़ में, बिल की आड़ में GST का क्रेडिट ले लिया। इन लोगों ने चेक किया, बिल पे जो सप्लायर का नाम लिखा है वो सप्लायर है ही नहीं, या वो सप्लायर जिस जो भी प्लेस ऑफ बिजनेस लिखा हुआ है सप्लायर का, वो उस प्लेस ऑफ बिजनेस पे गए, सप्लायर उस प्लेस पे बिजनेस ही नहीं करता है, ठीक है। या मेरे पास डॉक्यूमेंट है, मुझे गुड्स सर्विसेज नहीं मिले, तो विदाउट रिसीट ऑफ गुड्स या सर्विसेज अगर मैंने आईटीसी का क्लेम ले लिया except for bill to ship to, तो उसका मेरे को मना कर दिया जाएगा, भाई ये रेस्ट्रिक्टेड है, ये आप नहीं ले सकते। या where, where tax not paid to the government, मेरे सप्लायर ने सरकार को टैक्स ही पे नहीं किया तो भी रोक दिया जाएगा कि भाई तू, तू GST का क्रेडिट नहीं ले सकता, ठीक है। ये तो हो गया कि मेरे सप्लायर ने क्या क्या किया, ठीक है। अब मैंने क्या क्या किया। Registered person availing ITC is non-existent or not conducting any business from the registered place of business. मैं ही एग्जिस्ट नहीं कर रहा हूं, या जहां मैंने अपना प्लेस ऑफ बिजनेस बोला हुआ है उसमें मैं अपना बिजनेस कर ही नहीं रहा हूं, तो फिर, अ, आईटीसी को रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा। Registered person availing ITC lacks tax invoice या वैलिड डॉक्यूमेंट। मेरे पास ना तो टैक्स इनवॉइस है ना वैलिड डॉक्यूमेंट है, मैं आईटीसी ले ही नहीं सकता, मेरा आईटीसी रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद रूल 86B, rule 86B के बारे में हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं, थोड़ा बहुत मैंने आपको आइडिया दिया था। इसकी एप्लीकेबिलिटी क्या है? Applies to registered persons whose taxable supply value exceeds 50 lakh rupees in a month, ex-, excluding exempt and zero rated supplies. ठीक है, तो यहां पर क्या है, only 99% of the output liability can be paid through electronic credit ledger, remaining 1% to be paid in cash, remaining 1% to be paid in cash. लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं, इसके चार एक्सेप्शंस हैं। क्या? अगर आप टाइमली इनकम टैक्स पेमेंट कर रहे हो तो आप पर 86B नहीं लगेगा। Exemption for entities paying over 1 lakh rupees in income tax in the last 2 years includes registered person, karta, proprietor, managing directors, partners, directors, committee members, trustees वगैरह वगैरह। अगर पिछले 2 साल से 1 लाख से ऊपर का इनकम टैक्स मैं पे कर रहा हूं तो मेरे ऊपर 86B का रेस्ट्रिक्शन नहीं लगेगा। ITC refund, if received refund over of over 1 lakh rupees for unutilized ITC related to zero rated supplies or inverted duty structure, अगर मेरे को 1 लाख से ज्यादा का, अ, रिफंड मिल चुका है आईटीसी का, ठीक है, तो फिर मेरे ऊपर 86B नहीं लगेगा। Cash payments, if more than 1% of the total output liability in the current financial year has been paid in cash, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि जैसे अगर मैं फाइनेंशियल ईयर 23-24 के बारे में बात करूं तो लेट्स से जुलाई में, ठीक है, जुलाई में मेरी जो सेल है 50 लाख के ऊपर हुई, ठीक, जुलाई 2023 में मेरी सेल 50 लाख के ऊपर हो गई, ठीक है। अब अप्रैल में जून में भी मेरी सप्लाई हुई होगी, उसमें मेरी आउटपुट लायबिलिटी थी, तो अगर अप्रैल में जून टोटल जितनी भी मेरी आउटपुट लायबिलिटी थी उस, उसका 1% से ज्यादा मैं अगर कैश में पे कर चुका हूं, ठीक है, अप्रैल में जून में मेरी, अप्रैल मई और जून में मेरी जितनी भी आउटपुट लायबिलिटी थी अगर मैं उसका 1% से ज्यादा कैश में पे कर चुका हूं तो इवन दो जुलाई में मेरी सेल 50 लाख के ऊपर हो, होगी, इवन दो जुलाई में मेरी सेल 50 लाख के ऊपर है, मुझे 86 बी का रेस्ट्रिक्शन मेरे ऊपर अप्लाई नहीं करेगा, ठीक है। Tax liability under reverse charge mechanism is not counted towards total output liability for this exception. ये रिवर्स चार्ज वाले को आउटपुट लायबिलिटी मानते ही नहीं है, ये तो ऑब्वियसली है, ऑब्वियसली बात है, ये इसमें क्या ही है। Specified persons, exempt governments, government departments, PSUs, local authorities and statutory bodies, ये भी आपकी एग्जेम्प्ट हो जाती हैं। और इसी के साथ हमारा सेक्शन 17 का रिवीजन कंप्लीट हो जाता है। एक बार फिर से अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है और कमेंट नहीं किया है, कमेंट कर दो, कमेंट कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट करके बता दो ये वाले चार्ट्स आपके लोगों के लिए एक्चुअली हेल्पफुल हैं या नहीं है, या अच्छा लग रहा है, कलर कॉम्बिनेशन, टेक्स्ट जिस तरह से मैंने लिखा हुआ है, ये सारी चीजें सही लग रही है। बहुत मेहनत लगी है भाई साहब ये चार्ट्स बनाने में, ठीक है। And, uh, you know the presentation and everything, the boxes and all that, तो इसलिए प्लीज कमेंट कर दो, क्योंकि भाई अगर ये हेल्पफुल है, देखो अगर मैं बेच रहा होता तब तो कोई पंगा ही नहीं था, सेल कितनी हो रही है उससे पता चल जाता, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मैं बेच तो रहा नहीं हूँ, या मैं आपको फ्री में दे रहा हूँ। अगर मैं आपको फ्री में दे रहा हूँ तो I would like to know ना कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल है, राइट। तो मुझे कैसे पता चलेगा? आप कमेंट करोगे तो मुझे पता चलेगा कि आपके लिए हेल्पफुल है, ठीक। आओ देखो सेक्शन 18 स्पेशल सर्कमस्टांसेस में क्रेडिट कैसे कैसे मिलता है उसके बारे में हम लोग यहां पर बात करते हैं। तो यहां सबसे पहले आपका आ जाता है सेक्शन 18 1 और 2 read with rule 40, ITC availment for newly registered persons and time limit, ठीक है। आओ देखो यहां पर, राइट, तो persons eligible to take credit, कौन कौन से गुड्स पर आईटीसी मिलेगा, इनपुट्स हेल्ड इन स्टॉक या कैपिटल गुड्स एज ऑन, और उसमें रेस्ट्रिक्शंस या कंडीशंस क्या है। तो सबसे पहला है person who has applied for registration within 30 days from the date on which he becomes liable to registration and has been granted such registration, ठीक है। तो जैसे ही मेरी टर्नओवर 40 लाख क्रॉस हुई, उसके तुरंत उसके 30 दिन के अंदर अंदर, क्योंकि जैसे ही मेरी टर्नओवर, अगर मैं गुड्स का सप्लायर हूं तो मेरी टर्नओवर जैसे ही 40 लाख क्रॉस करेगी, I will be immediately liable to get myself registered. 40 lakh मेरी टर्नओवर क्रॉस की, 30 दिन के अंदर अंदर मैंने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया, मुझे रजिस्ट्रेशन मिल भी गया, ठीक है। तो अब क्या होगा, The day immediately preceding the day from which he becomes liable to pay tax. तो जिस दिन मेरी जो सेल है वो 40 को क्रॉस कर गई, उसके जस्ट पहले, उसके जस्ट एक दिन पहले मेरे पास जितना भी इनपुट स्टॉक में हेल्ड होगा रॉ मटेरियल्स, जितने भी इनपुट्स मेरे सेमी, सेमी फिनिश्ड गुड्स होंगे वर्क इन प्रोग्रेस, और जितने भी मेरे फिनिश्ड गुड्स होंगे जो स्टॉक में होंगे, उन तीनों का क्रेडिट मुझे मिल जाएगा। Raw material, work in progress और फिनिश्ड गुड्स का मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, क्रेडिट मैं कब तक ले सकता हूं? ITC to be availed within 1 year from the date of issue of tax invoice by the supplier. ठीक है, मतलब मैं सपोज let's say twentieth March है ना, तो twentieth March, let's say twentieth March 2024, twentieth March 2024 से एक दिन पहले नाइनटीन्थ मार्च 2024 को मेरे पास जितना भी raw material, semi finished goods, work in progress और फिनिश्ड गुड्स होगा, उसका मुझे क्रेडिट मिल जाएगा। लेकिन एक साल के पुरानी खरीद नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो ये मेरे को जो, अ, वो मिलता है, आईटीसी मिलता है, वो तभी मिलेगा अगर मेरे पास यहां पर जो माल पड़ा हुआ है वो एक साल के अंदर अंदर खरीदा हुआ है। एक साल से पुराना माल अगर पड़ा हुआ है तो उसका क्रेडिट मुझे नहीं मिलेगा। ठीक, चलो okay. Person who is not required to register but obtains voluntary registration. अगर मैं वॉलंटरीली रजिस्ट्रेशन ले लेता हूं, ठीक है, तो जिस दिन मुझे रजिस्ट्रेशन अलॉट होता है, जिस दिन मेरे को रजिस्ट्रेशन अलॉट होता है उसके एक दिन पहले मेरे पास जितना भी raw material, work in progress और फिनिश्ड गुड्स था उसका मुझे क्रेडिट मिल जाएगा, लेकिन वो एक साल से पुराना खरीदा हुआ नहीं होना चाहिए। Next, registered person who ceases to pay tax, uh, who ceases to pay composition tax and switches to regular, uh, and switches to regular scheme. अब सुनना मेरी बात बहुत ध्यान से। जो पॉइंट नंबर्स 1 और 2 है ना, इनमें पहले रजिस्ट्रेशन नहीं था, रजिस्ट्रेशन लिया गया, या तो लायबल होने पर लिया गया या तो वॉलंटरीली लिया गया। ठीक है, पॉइंट्स 1 और 2 पर मेरे पास पहले से रजिस्ट्रेशन नहीं था, मैं पहली बार रजिस्ट्रेशन ले रहा हूं। ठीक है, तो अगर मैं पहली बार रजिस्ट्रेशन ले रहा हूं तो मुझे क्रेडिट मिलेगा सिर्फ raw material, work in progress और फिनिश्ड गुड्स का। लेकिन अगर मैं पहले से रजिस्टर्ड हूं, अगर मैं पहले से रजिस्टर्ड हूं, पॉइंट्स 3 और 4 में आप देखना, पॉइंट्स 3 और 4 में पहले से रजिस्टर्ड हैं, ठीक है, अलग-अलग सिचुएशंस है, लेकिन हम पहले से रजिस्टर्ड हैं, तो अगर मैं पहले से रजिस्टर्ड हूं और फिर कोई सिचुएशन अगर होती है तो मुझे क्रेडिट मिलेगा raw material, work in progress, finished goods का तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ कैपिटल गुड्स का भी मेरे, मुझे क्रेडिट मिल जाएगा, साथ ही साथ कैपिटल गुड्स का भी मुझे क्रेडिट मिल जाएगा। आओ आगे देखते हैं। ठीक है, तो पॉइंट्स 1 और 2 में मैं पहले रजिस्टर्ड नहीं था, पहली बार रजिस्टर हुआ हूं। 3 और 4 में मैं पहले से रजिस्टर्ड था और कुछ स्पेसिफिक कंडीशन हुई है। क्या सिचुएशन हुई है देखो।
Registered person who ceases to pay composition tax and switches to regular scheme, ठीक है, मैं रजिस्टर्ड हूं लेकिन मैं कॉम्पोजिशन सप्लायर में रजिस्टर्ड हूं। अब क्योंकि मेरी टर्नओवर डेढ़ करोड़, अ, डेढ़ करोड़ क्रॉस कर गई तो मैं कॉम्पोजिशन से नॉर्मल में आ गया, ठीक है। तो जिस दिन मैं कॉम्पोजिशन से नॉर्मल में आया उससे एक दिन पहले मेरे पास जितना भी raw material, work in progress, finished goods और कैपिटल गुड्स थे उसका मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा। तो the, the day immediately preceding the date from which he becomes liable to pay tax under regular scheme, ठीक है, उससे पहले जितना भी मेरे पास raw material, work in progress, finished goods और कैपिटल गुड्स था उसका क्रेडिट मुझे मिल जाएगा। लेकिन कैपिटल गुड्स में क्या होगा, जब आप कैपिटल गुड्स को खरीदते हो तो उसकी कॉस्ट, उसके जितना भी आपने उस पर GST पे किया होता है उस GST को आपको 5% पर क्वार्टर के हिसाब से रिड्यूस करना होता है, ठीक है। तो आपने सपोज पहले खरीद रखे थे, कोई आपने कैपिटल गुड्स खरीद रखे थे, ठीक है, आपने कोई पहले कैपिटल गुड्स खरीद रखे थे, उस पर आपने let's say 10,000 rupees का GST पे किया हुआ था, ठीक है। अब आप कैपिटल गुड्स का क्रेडिट, अब आप इस 10,000 रुपीज का क्रेडिट लेना चाहते हो, ठीक है, तो आपको पूरे के पूरे 10,000 का क्रेडिट नहीं मिलेगा, 5% पर क्वार्टर के हिसाब से आप रिड्यूस करोगे और तब जाकर जितना भी बचा हुआ पैसा होगा उसका आपको क्रेडिट मिलेगा। तो ITC on capital goods will be reduced by 5% per quarter of a year or part of the year from the date of the invoice. ITC claim shall be verified with the corresponding details filled by the furnished by the corresponding supplier. ITC to be availed within 1 year from the date of issue of tax invoice by the supplier. ठीक है, तो ये पॉइंट नंबर 3 और 4 दोनों के लिए अप्लाई करता है। अच्छा, पॉइंट नंबर 4 क्या है? Registered person whose exempt supplies become taxable supplies. ठीक है, मैं रजिस्टर्ड था, मेरी एग्जेम्प्ट सप्लाईज टैक्सेबल सप्लाईज बन गई, तो मुझे raw material, work in progress, finished goods और कैपिटल गुड्स का भी डिडक्शन मिल जाए, का भी क्रेडिट मिलेगा। ये पॉइंट पे मैं इतना ज्यादा एम्फेसिस क्यों दे रहा हूं, सुनो मेरी बात, क्योंकि इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है जो आपको कंफ्यूज करेगा। एक क्वेश्चन हम लोगों ने क्लास में किया था, एक क्वेश्चन हम लोगों ने क्लास में किया था, वो क्वेश्चन ये कह रहा था कि किसी एक बंदे की एग्जेम्प्ट सप्लाईज टैक्सेबल सप्लाईज बन गई और इस वजह से उसने रजिस्ट्रेशन लिया, इस वजह से उसने रजिस्ट्रेशन लिया। अब क्या वो कैपिटल गुड्स का क्रेडिट ले सकता है? द आंसर इज नो, क्योंकि उसने पहली बार रजिस्ट्रेशन लिया। ठीक है, अगर वो पहले से रजिस्टर्ड होता और फिर उसकी एग्जेम्प्ट सप्लाईज टैक्सेबल सप्लाईज बन जाती, तब उसको raw material, work in progress, finished goods और कैपिटल गुड्स का भी क्रेडिट मिल जाता। ठीक है, लेकिन क्या हुआ, जो क्वेश्चन था उसमें क्या था कि सपोज मैं सप्लायर हूं, मैं सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट सप्लाईज सप्लाई करता हूं। अब मैं अगर सिर्फ एग्जेम्प्ट सप्लाई सप्लाई करता हूं तो मेरे ऊपर रजिस्ट्रेशन की कोई ऑब्लिगेशन ही नहीं है। ठीक है, लेकिन सरकार ने किसी एक फाइन डे कहा कि मित्रों अब से ये टैक्सेबल होगा, अब से अगर ये टैक्सेबल होगा then I need to get myself registered under GST. ठीक है, now I am still in coming in the first part, now I have become liable to get myself registered under GST. ठीक है, तो इसलिए सिर्फ raw material, work in progress और फिनिश्ड गुड्स का ही क्रेडिट मिलेगा, मैं कैटेगरी 4 में फॉल नहीं करूंगा। ठीक, बस ये हो गया। तो यहां पर किस किस का मिलेगा? Raw material, work in progress, inputs contained in finished goods held in stock related to such exempt supply. तो जो भी एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए इनपुट्स आपने लिए हुए थे उसका क्रेडिट आपको मिल जाएगा, और capital goods exclusively used for such exempt supply उसका भी आपको क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, इन चार चीजों के लिए नोट्स हैं, आओ जरा ध्यान से देखते हैं क्या बोला जा रहा है यहां पर। ठीक है, तो when a registered individual becomes eligible to claim input tax credit, they must submit an electronic declaration in form GST ITC 01 via the common portal. ठीक है, तो जब मुझे क्रेडिट लेना है तो मेरे को ये GST ITC 01 वाला फॉर्म भरना पड़ेगा। This declaration should include details of inputs, semi finished goods in stock and capital goods as specified. तो वहां पर मुझे डिटेल्स देनी होंगी। It must be filed within 30 days from the eligibility, a period extendable by the relevant tax authorities. 30 दिन के अंदर अंदर फाइल करना होगा। Additionally, if the total ITC claim across CGST, SGST, UTGST and IGST exceeds 2 lakh rupees, the declaration needs certification from a practicing chartered accountant or a cost accountant. और अगर टोटल GST का क्रेडिट 2 लाख से ज्यादा का मैं क्लेम करने वाला हूं तो मुझे एक CA या कॉस्ट अकाउंटेंट के साथ, CA या कॉस्ट अकाउंटेंट से उस पर डिक्लेरेशन चाहिए होगा कि हाँ भाई ये एकदम सही चल रहा है। ठीक है, ये हो गया आपका सेक्शंस 18(1 और 18(2। ठीक है, आओ बात करते हैं 18(4 के बारे में। 18(4 के बारे में बात करते हैं। 18(6, 18(3 यहां पर है, 18(3 यहां पर है। ठीक है, तो CA Intermediate में बहुत ज्यादा कुछ है नहीं है, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं है, CA फाइनल में सब कुछ होता है। तो अभी हम 18(4 पे आ रहे हैं। 18(4 क्या कह रहे हैं? Section 18(4 read with rule 44, switching from normal scheme to composition scheme और एग्जिटिंग फ्रॉम GST। ठीक है, अगर मैं नॉर्मल स्कीम में रजिस्टर्ड हूं, ठीक, अब मैं कॉम्पोजिशन में जा रहा हूं या मैं GST से एग्जिट कर रहा हूं, क्योंकि सपोज जो सप्लाईज मैं दे रहा हूं अब वो एग्जेम्प्ट हो गई है, ठीक है, तो मेरा GST में रजिस्टर करने का कोई सेंस ही नहीं है। ठीक है, तो फिर दो चीजें यहां पर है, exiting from GST, cancellation of registration. Exiting from GST देखते हैं, एग्जिटिंग फ्रॉम GST देखो, Section 18.4 mandates the reversal of input tax credit for registered persons switching scheme, switching schemes or for supplies become wholly becoming wholly exempt. ठीक है, तो एग्जिट में GST से क्यों करूंगा? अगर मैं नॉर्मल से कॉम्पोजिशन में जाऊंगा, ठीक है, या फिर मैं मेरी जो सप्लाईज है वो कंप्लीटली एग्जेम्प्ट हो जाएंगी, तो फिर मैं क्रेडिट तो ले ही चुका हूंगा, तो अब मुझे उन क्रेडिट्स का रिवर्सल करना पड़ेगा। अब मुझे उन क्रेडिट्स का रिवर्सल करना पड़ेगा। मैंने सामान खरीदा था, मैंने उसका क्रेडिट ले लिया था, अब मैं नॉर्मल से कॉम्पोजिशन में जा रहा हूं, ठीक है, तो मैं क्रेडिट तो ले चुका हूं, तो मेरे को उसका रिवर्सल करना पड़ेगा। तो reversal of ITC on inputs, अगर इनवॉइस अवेलेबल है तो इनवॉइस के बेसिस पर आप रिवर्सल कर दो, अगर इनवॉइस अवेलेबल नहीं है तो फिर मार्केट प्राइस देख लो, और ये जो मार्केट प्राइस है, जो भी prevailing current prevailing market price है, उसके बेसिस पर, अ, आईटीसी का रिवर्सल कर दो। और ये जो है इसको आपको एक सर्टिफाई करवाना पड़ेगा एक CA से या फिर एक कॉस्ट अकाउंटेंट से। ठीक है, तो ये तो हो गई इनपुट्स पर आईटीसी के रिवर्सल की बात। अब हम बात करेंगे कैपिटल गुड्स पर आईटीसी के रिवर्सल की बात।
ठीक है, कैपिटल गुड्स पर आईटीसी का रिवर्सल कैसे होगा? तो देखो ये प्रो राटा बेसिस पर होगा, based on the remaining useful life considered as 5 years. तो पूरे के पूरे कैपिटल गुड्स की लाइफ को 5 साल मानेंगे। ठीक है, तो जितने की भी लाइफ बची हुई होगी उसके बेसिस पर जो भी आईटीसी होगा प्रोपोर्शनेट बेसिस पर उसका रिवर्सल करना होगा। पार्ट ऑफ द मंथ को इग्नोर करना होगा। एक एग्जांपल यहां पर दिया हुआ है कि if a capital goods is used for suppose 5 years 6 months and 15 days, तो हम 15 मंथ्स को इग्नोर कर दो, फाइव फोर इयर्स होना चाहिए ये, this should be 4 years, this should be 4 years. ठीक है, this should be 4 years. आप लोगों के नोट्स में 4 इयर्स ही हो जाएगा क्योंकि नोट्स जब मैं अपलोड करूंगा तो उसमें 4 इयर्स करके कर दूंगा। ठीक है, तो if a capital goods is used for fourteen, 4 years 6 months, uh, 6 months and 15 days, तो आप 15 डेज को इग्नोर कर दो। ठीक है, 15 डेज को इग्नोर कर दो, कंसिडर ओनली 4 इयर्स एंड 6 मंथ्स। तो अब इससे 6 महीने की रिमेनिंग लाइफ बची हुई है और क्रेडिट को आपको रिवर्स, uh, अकॉर्डिंगली करना होगा। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट और cash ledger must be debited with the reversal amount from stock and capital goods on the day before switching or exemption. Any remaining ITC in the electronic credit ledger will be lapsed. ठीक है, अब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि जितना आईटीसी मुझे रिवर्स करना है उतने से मुझे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर को डेबिट करना होगा। ठीक है, जो रिवर्स करना है उतने से इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर को डेबिट कर दिया। मान लो रिवर्स, मान लो वो डेबिट करने के बाद भी इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में अगर कोई बैलेंस पड़ा हुआ है तो वो आपका लैप्स हो जाएगा। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर को कितने अमाउंट से रिवर्स करना है, कितने अमाउंट से डेबिट करना है, जितने का हमें रिवर्स करना है। ठीक है, अब रिवर्स, अब डेबिट कर दिया, डेबिट करने के बाद भी अगर कुछ पैसा पड़ा हुआ है तो वो लैप्स हो जाएगा, वो आपका लैप्स हो जाएगा। ठीक है, कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन, अगर आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है, अगर आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है तो फिर क्या क्या होगा, फिर आपको आईटीसी को रिवर्स करना होगा। ठीक है, और एग्जैक्टली इसी तरह से रिवर्स करना होगा जैसे यहां पर हम लोगों ने बात की, इनपुट्स पर रिवर्सल कैसे होगा, कैपिटल गुड्स पर रिवर्सल कैसे होगा, एग्जैक्टली इसी तरह से यहां पर रिवर्सल होगा। ठीक, अच्छा, comparison with output tax, reversed ITC amount is compared with the output tax payable and the higher of the two is paid. ठीक है, तो जितना भी आपने रिवर्स किया उसको हम कंपेयर करेंगे जितनी हमारी आउटपुट लायबिलिटी बन रही है, और जो भी उन दोनों में से ज्यादा होगा उसको हम लोग, उसको हम लोग पे कर देंगे। Separation of ITC reversal, reversal, अब इसके बेसिस पर भी क्वेश्चंस हम लोगों ने किए हुए हैं, रेगुलर क्लासेस में अच्छे खासे क्वेश्चंस किए हुए हैं, आप लोगों को याद आ रहा होगा। ठीक है, क्योंकि ये रिवीजन है ना, क्विक रिवीजन सीरीज है ये, तो आप लोगों को याद आ रहा होगा कि इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चंस किए हैं। बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो लिस्ट है उसमें भी मैंने दिया हुआ है, किताब से आप लोग कर सकते हो। अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप लोग Books परचेज कर सकते हो, उसका लिंक यहाँ पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Separation of ITC reversal. ITC reversal on, on inputs and capital goods is calculated separately for CGST, SGST, UTGST and IT, uh, IGST. Addition to output liability, तो क्या होगा? Reversal amount is added to the registered person's output tax liability. जितना भी रिवर्स किया है, अगर ये तब की बात है अगर आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो रहा है तो, ठीक है, यहां पर रजिस्ट्रेशन आपका कैंसिल नहीं हो रहा था, यहां पर बस आप GST से एग्जिट कर रहे थे, या तो नॉर्मल स्कीम से उसमें आ रहे थे, या तो नॉर्मल से कॉम्पोजिशन स्कीम में जा रहे थे, या तो आपकी सप्लाईज होली एग्जेम्प्ट हो जा रही थी। तो रजिस्ट्रेशन था आपके पास, लेकिन आप GST से एग्जिट कर गए थे। ठीक है, तो आपके क्रेडिट लेजर में अभी भी बैलेंस पड़ा हुआ है, वो लैप्स हो गया, रिवर्सल किया, काम खत्म। यहां पर आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो रहा है। अगर यहां पर आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो रहा है तो हम आपकी आउटपुट लायबिलिटी और रिवर्सल को देखेंगे, जो भी ज्यादा होगा आपको वो पे करना होगा, जो भी ज्यादा होगा आपको वो पे करना होगा। ठीक, ये बात भी हो गई। तो 18.4 is done. 18.6 देखो, 18.6 read with rule 42 and 40 uh, sub rule 2 and rule 44 sub rule 6, amount payable on supply of capital goods or plant and machinery on which ITC has been taken. तो जो सप्लाई वाले चैप्टर में हम Schedule 1 पढ़ते हैं, Schedule 1 का जो पैरा 1 होता है, Schedule 1 है क्या? सप्लाईज विदाउट कंसिडरेशन। उसके अंदर जो पैरा 1 होता है, वो पैरा 1 क्या होता है कि परमानेंट ट्रांसफर या disposal of business assets on which ITC has been availed. अब देखो, अगर आपका परमानेंट ट्रांसफर या डिस्पोजल ऑफ बिजनेस एसेट्स हो रहा है जिस पर आप आईटीसी ऑलरेडी अवेल कर चुके हो, तो उसको सप्लाई तो माना जाएगा। अब उस पर GST कैसे लगेगा, ये सप्लाई वाली क्लास से एक मुद्दा रहता है कि उस पर GST किस अमाउंट पर लगेगा। तो देखो उसकी चीज क्या होती है, तो you have to pay the higher of ITC taken reduced by 5% for every quarter और part thereof from the invoice date. ठीक है, तो जितना भी आपने GST उस पर पे किया हुआ था जिसका आप क्रेडिट ले चुके हो, उसको 5% पर क्वार्टर से कम करो और जितना भी बचेगा वो आपको पे करना होगा। या अगर आप उसको बेच रहे हो तो जितना भी ट्रांजैक्शन वैल्यू पर आपने टैक्स पे किया वो आपको पे करना होगा। Compute ITC for the remaining useful life separately for CGST, SGST, UTGST and IGST. ठीक है, स्पेसिफिक आइटम्स, स्पेसिफिक आइटम्स कौन कौन से हैं? तो अगर refractory bricks, moulds, dies, jigs, fixtures are supplied as scrap, the taxable person may pay tax on the transaction value. तो इन पे आपको वो सब रिवर्सल वगैरह, वो 5% पर क्वार्टर का रिवर्सल वगैरह करने की जरूरत नहीं है। अगर आप ये रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स, मोल्ड्स वगैरह स्क्रैप में दे रहे हो, कबाड़ में दे रहे हो, तो कबाड़ी वाले को जितना, कबाड़ी वाले को बेच के जितना भी पैसा आपको मिल रहा है उस पर जो भी GST लायबिलिटी बनेगी वो आपको पे करना होगा। ठीक, तो ये आपका सेक्शन 18(6 भी हो गया। आइए सेक्शन 18(3 के बारे में बात करते हैं। Transfer of ITC on account of change in the constitution of the registered person. ठीक है, पार्टनरशिप से कंपनी बन रही है, कंपनी से कुछ और, कंपनी तो हाईएस्ट ही है, सोल प्रोप्राइटरशिप से सपोज पार्टनरशिप बन रही है वगैरह वगैरह, तो चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन हो रहा है तो आईटीसी भी ट्रांसफर हो जाएगा। ठीक है, मैं अगर कोई पार्टनरशिप फर्म हूं और बाद में कंपनी बन रही हूं, तो पार्टनरशिप फर्म के पास जितना भी आईटीसी है वो कंपनी को भी उसका क्रेडिट और कंपनी को वो ट्रांसफर हो जाएगा। Allows transfer of unutilized ITC due to business changes, sale, merger, etc. If liabilities are also transferred. ठीक है, अगर liabilities transfer होंगी तो ITC भी transfer हो जाएगा। Includes change in ownership due to death of a sole proprietor. किसी sole proprietor की डेथ होती है तो फिर वो उसका बेटा वगैरह, बे-, बेटा अगर उसको सक्सीड करता है तो पिताजी का ITC जितना भी है उसका क्रेडिट बेटा भी ले सकता है। In case of demerger, ITC is divided on the asset value. तो डीमर्जर अगर हो जाता है तो जितने भी एसेट्स हैं उनकी वैल्यू पर आईटीसी का भी प्रोपोर्शनेट डिवीजन हो जाता है। तो asset value includes all business assets regardless of ITC claims. Notes क्या है?
Requires from GST ITC 02 submission and a certificate from a practicing chartered accountant या cost accountant. Transferee must accept details on common portal to credit ITC to their ledger. जो भी ट्रांसफरी है, ट्रांसफर के केस में transferee must record transferred inputs and capital goods in their books. तो उसको उन बुक्स को, उन कैपिटल गुड्स को, उन इनपुट्स को अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड करना होगा, ठीक है। एंड लास्ट हमारे पास एक आता है Rule 41A, transfer of ITC on obtaining separate registrations for multiple places of business within a state या यूनियन टेरिटरी। अगर आप एक ही स्टेट के अंदर मल्टीपल रजिस्ट्रेशंस ले रहे हो तो क्या होगा? देखो, allows separate registrations for multiple business locations within the same state या union territory, enables transfer of unused ITC to newly registered locations based on their asset value. तो अगर मल्टीपल रजिस्ट्रेशंस हैं, एक रजिस्ट्रेशन पर, सपोज एक रजिस्ट्रेशन पर आईटीसी अनयूज्ड है, तो वो उसको दूसरे अपने ही एक ही स्टेट के अंदर दूसरी रजिस्टर्ड एस्टैब्लिशमेंट को उस आईटीसी को ट्रांसफर किया जा सकता है based on asset value. Asset value considers all owned assets regardless of ITC claims. Notes क्या है? Require submission of necessary information on the government portal within 30 days of registration. Upon acceptance, unused ITC is credited to the electronic credit ledger of the new locations. और इसी के साथ हमारा इनपुट टैक्स क्रेडिट का जो रिवीजन है वो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो वंस अगेन अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं किताब से जो आप लोगों को करने ही करने हैं, ठीक है। These important questions, वैसे तो आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है, लेकिन ये कुछ स्पेसिफिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपको एग्जाम से एक दिन पहले भी करने ही करने हैं। काफी कॉम्प्रिहेंसिव टाइप के क्वेश्चंस हैं ये, ठीक है। तो ये था। हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, हम स्टार्ट करने जा रहे हैं chapter registration under GST and I have got a surprise for you. Registration under GST के लिए भी मैंने एक बड़ा सा चार्ट बनाया हुआ है, ठीक है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सारे के सारे अमेंडमेंट्स जितने भी हैं वो सब यहां पर इनकॉर्पोरेटेड है। तो देखो, हम लोग सबसे पहले बात करेंगे सेक्शन 22 के बारे में। सेक्शन 22 कहता है पर्संस लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन, ठीक है, पर्संस लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन। तो देखो, मोटी मोटी बात हम लोगों को मालूम है कि अगर कोई गुड्स का सप्लायर है, उसका टर्नओवर, अगर उसका एग्रीगेट टर्नओवर 40 लाख क्रॉस कर जाता है तो उसको रजिस्ट्रेशन लेना होता है। अगर कोई सर्विसेज का सप्लायर है और उसका जो टर्नओवर है वो 20 लाख क्रॉस कर जाता है तो उसको रजिस्ट्रेशन लेना होता है, ठीक है। इतना हम लोगों को मोटा मोटा पता है, ठीक है। लेकिन अब हम लोग थोड़ा सा इसमें और डीप में बात करते हैं। एग्रीगेट टर्नओवर, ठीक है। अब एग्रीगेट टर्नओवर में क्या होगा, जैसे हम लोग एग्रीगेट टर्नओवर के बारे में बात कर रहे हैं तो एग्रीगेट टर्नओवर में क्या क्या होगा। एग्रीगेट टर्नओवर में क्या आएगा, टैक्सेबल सप्लाईज भी आएंगी, एग्जेम्प्ट सप्लाईज भी आएंगे, एक्सपोर्ट्स भी आएंगे, इंटर स्टेट सप्लाईज भी आएंगी, एग्रीगेट टर्नओवर में सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। क्या नहीं आएगा, जीएसटी वाले जो टैक्सेस हैं वो नहीं आएंगे और वो इनवर्ड सप्लाईज नहीं आएंगे जिन पे आपको आरसीएम में टैक्स देना पड़ता है। ऑफ कोर्स वो आपका टर्नओवर है भी नहीं, वो तो आपकी परचेजेस है, ठीक है। अब <clears throat> यहां पर क्या क्या चीजों का आपको ध्यान रखना है कि it is calculated across all India, includes all branches under the same PAN, include supply made on behalf of principals, सब कुछ इसमें एग्रीगेट टर्नओवर में आ जाता है, ठीक है।
आओ थ्रेशोल्ड लिमिट्स के बारे में बात करते हैं। तो कुछ ये चार स्टेट्स ऐसी हैं जिनमें से अगर आप सप्लाई कर रहे हो तो आपको 10 लाख के ऊपर अगर आपका टर्नओवर हो जाता है तभी आपको रजिस्ट्रेशन लेना होता है, ठीक है। कौन कौन सी है? मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, ठीक है। चाहे गुड्स दे रहे हो चाहे आप सर्विसेज दे रहे हो, अगर आपने इन चार स्टेट्स में से 10 लाख से ज्यादा का टर्नओवर कर दिया तो फिर ये आपका, आपकी थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस हो जाएगी and you have to get yourself registered. अब इसे आप लोग याद कैसे करोगे? तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हो, make my trip to Nagaland, ठीक है, make my trip to Nagaland. तो मेक, एम ए से मेक आ गया, ठीक है। मिजोरम को हम माइजोराम करके प्रोनाउंस कर सकते हैं, तो my trip T R I P Tripura आ गया, टू नागालैंड। तो make my trip to Nagaland, 10 lakh रुपए का बजट है आपका, तो आप इस तरह से कर सकते हो कि एग्रीगेट टर्नओवर अगर 10 लाख को क्रॉस हुआ, अगर आपने इन चार स्टेट्स में से अपनी सप्लाई की, तो फिर आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा, ठीक है। उसके बाद कुछ और स्टेट्स हैं हमारे पास जहां पर है states with threshold limit of 20 lakh rupees for both goods and services, ठीक है। तो नॉर्मली क्या है, 20 लाख के ऊपर तो सर्विस, 40 लाख के ऊपर तो गुड्स, ठीक है। लेकिन अगर आप इन स्टेट से कर रहे हो, इन स्टेट से कर रहे हो, अगर आप इन स्टेट से गुड्स की भी सप्लाई कर रहे हो तो 20 लाख का जैसे ही टर्नओवर आपका क्रॉस हुआ तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा, ठीक है। अगर आपने इन स्टेट्स में से सप्लाई की और गुड्स की सप्लाई आप कर रहे हो तो even if your turnover crosses 20 lakh rupees you have to get yourself registered, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, सिक्किम, उत्तराखंड, पुडुचेरी एंड तेलंगाना। इसको कैसे याद रखोगे कि अरुणा और मेघा सिक्का उछालते हुए पीटी कर रहे थे, ठीक है। अरुणा और मेघा, अरुणा और मेघा, ठीक है, सिक्का उछालते हुए पीटी कर रहे थे, ठीक है। अरुणा और मेघा सिक्का उछालते हुए पीटी कर रहे थे। तो अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, सिक्किम, उत्तराखंड, पुडुचेरी, तेलंगाना, ये हो गया। और बाकी जितनी भी स्टेट्स हैं वहां पर आपका गुड्स के लिए 40 लाख और सर्विसेज के लिए 20 लाख का है। तो states with threshold limit of 20 lakh rupees for services and 40 lakh rupees for goods, Jammu Kashmir, Assam, Himachal Pradesh, all other states, ठीक है। ये आपके थ्रेशोल्ड के बारे में यहां पर बात हो गई है। अब देखो एक्सेप्शंस के बारे में बात करते हैं कि exclusive suppliers of goods with aggregate turnover less than equal to 40 lakh rupees, ठीक है। अगर एक्सक्लूसिवली कोई गुड्स का सप्लायर है और उसका एग्रीगेट टर्नओवर 40 लाख से कम है तो वो एग्जेम्प्ट रहेगा। ये हम लोगों को मालूम ही है, हम लोगों ने थ्रेशोल्ड लिमिट के अंदर पढ़ ही लिया, ठीक है, कि अगर आप एक्सक्लूसिव गुड्स के सप्लायर हो तो आपको रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत तभी होगी अगर आपका टर्नओवर 40 लाख को क्रॉस करेगा, ठीक है। लेकिन यहां पर तो एग्जेम्पशन में वही दिया हुआ है कि अगर आप गुड्स के सप्लायर हो, आपका टर्नओवर 40 लाख से कम है तो फिर आपको रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है। लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं, इसके चार एक्सेप्शंस हैं, यानी इन चार एक्सेप्शंस को रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा even if they are exclusive suppliers of goods and they have a turnover of less than equal to 40 lakh rupees, ठीक है।
एक तो ये persons required to take compulsory registration under 24, तो सेक्शन 24 अभी हम लोग पढ़ेंगे। तो सेक्शन 24 में जिनको कंपलसरी रजिस्ट्रेशन करवाना है वो ये नहीं बोल सकते कि अरे मेरा टर्नओवर तो ब-, कम है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको लॉ ने बोल दिया आपको कंपलसरीली रजिस्ट्रेशन कराना है तो कराना है, ठीक है। Suppliers of specific goods like ice cream, pan masala, tobacco, certain bricks and tiles, इसको भी मैंने आप लोगों को याद करवाया था, ठीक है। इसको मैंने आपको कैसे याद करवाया था कि आप इमेजिन करो एक बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, ठीक है। अब बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन के लिए क्या चाहिए होगा, टाइल्स चाहिए होंगी, अर्थिंग एंड रूफिंग, अ, टाइल्स वगैरह चाहिए होंगी, ब्रिक्स चाहिए होंगी, ठीक है। अब तो ब्रिक्स में आपकी फ्लाई ऐश ब्रिक्स वगैरह भी आ गई। अब जो लोग मजदूर वगैरह कर रहे होंगे वो लोग क्या करेंगे, वो अपना ब्रेक लेंगे, वो फ्रेश एयर के लिए जाएँगे, तो वो त-, तंबाकू वगैरह खाएँगे, पान मसाला खाएँगे, बीड़ी पियेंगे, ठीक है, तंबाकू पान मसाला। जब वो बिल्डिंग बन जाएगी तो वहाँ पर अमीर लोग रहेंगे तो वो वहाँ पर आइसक्रीम खाएँगे, कोल्ड ड्रिंक पियेंगे, ठीक है। तो इस टाइप की चीज हुई थी। तो ये स्पेसिफिक गुड्स ये लोग जो सप्लाई कर रहे हैं उनको भी कंपलसरीली रजिस्ट्रेशन अपना करवाना पड़ेगा। Next, persons making intra state supplies in the states of Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Puducherry, Sikkim, Telangana, Tripura, Uttarakhand. ये कौन सी वाली स्टेट्स हैं? ये ये वाली स्टेट्स हैं जिन पे 20 लाख क्रॉस करते ही रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, ठीक है। ये यही 5-6 स्टेट्स हैं जिनमें 20 लाख क्रॉस करते ही रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। तो ये एक यहाँ पर एक्सेप्शन पे आ गई। और दूसरा, persons obtaining voluntary registration और those wishing to continue registration, ठीक है। अब किसी का अगर वॉलंटरी रजिस-, वॉलंटरीली रजिस्ट्रेशन कराने का मन है तो कराए, ठीक। तो देखो, these people have to obtain registration, these people have to obtain registration even if they are exclusive suppliers of goods with aggregate turnover of less than equal to 40 lakh rupees, ठीक है। ये हो गया। अब देखो कुछ इसके स्पेसिफिक्स हैं। देखो, required, required for place of business where taxable supplies are made. Registration आपको कहां कराना होगा? उस प्लेस ऑफ बिजनेस के लिए जहाँ से आप टैक्सेबल सप्लाईज कर रहे हो। Not required for places of business where, from where exempt या नॉन टैक्सेबल सप्लाईज are made, ठीक है। अगर आपका कोई ऐसा प्लेस ऑफ बिजनेस है जहाँ से आप नॉन टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो या जहाँ से आप एग्जेम्प्ट सप्लाई कर रहे हो तो आपको रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरा एक गारमेंट का शोरूम है उत्तर प्रदेश में, ठीक है, 40 लाख के ऊपर का मेरा टर्नओवर है, तो मैंने उत्तर प्रदेश में अपना रजिस्ट्रेशन करवा लिया। मान लो मैं इनमें से किसी एक स्टेट में, ये जो मणिपुर, मान लो मणिपुर में मेरी कोई दारू की दुकान है, मान लो मणिपुर में मेरी कोई दारू की दुकान है, ठीक है, तो अब मणिपुर में तो कंप्लीटली एग्जेम्प्ट सप्लाईज दे रहा हूँ ना मैं, तो यहाँ पर मणिपुर के, मणिपुर में मुझे रजिस्ट्रेशन कराने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक, ये हो गया। Next, transfer of business transfer must obtain fresh registration. तो अगर बिजनेस का ट्रांसफर किया जा रहा है, ठीक है, मान लो मैंने अपना बिजनेस आपको ट्रांसफर कर दिया, तो जब आपके पास वो बिजनेस आया तो आपको एक फ्रेश रजिस्ट्रेशन लेना होगा। Registration effective from the date of incorporation of amalgamation या डीमर्जर ट्रांसफर्स, ठीक है। तो अमालगमेशन या डीमर्जर के केस में जब बिजनेस ट्रांसफर होता है तो जिस दिन डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन हुआ उस दिन से रजिस्ट्रेशन आपका इफेक्टिव हो जाता है, ठीक। This was our section 22।
अब आओ बात करते हैं सेक्शन 23 के बारे में, persons not liable for registration. ठीक है, तो 22 कहता है रिक्वायरमेंट, कौन-कौन से लोग लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन है। सेक्शन 23 बात करता है persons not liable for registration. Section 24 बात करता है कंपलसरी रजिस्ट्रेशन के बारे में, और सेक्शन 25 से लेकर 30 तक बहुत सारे सेक्शंस हैं और रूल्स भी हैं। ये सारे के सारे सेक्शंस और रूल्स बात करेंगे रजिस्ट्रेशन के प्रोसीजरल एस्पेक्ट्स के बारे में। ठीक है, तो देखो यहां पर अगर हम 23 के बारे में बात करें, अगर हम लोग 23 के बारे में बात करें, सेक्शन 23 के बारे में बात करें, तो यहां पर एक तो आता है persons not liable for registration 23(1), ठीक है, एक आता है नोटिफाइड कैटेगरी ऑफ पर्संस 23(2), इसमें भयंकर वाला अमेंडमेंट आया हुआ है, और एक आता है आपका services provided by commission agent for sale या purchase of agricultural produce, इसकी रजिस्ट्रेशन रिक्वायरमेंट ये एक सर्कुलर के थ्रू आया था। ठीक है, एक एक करके हम लोग यहां पर बात करते हैं। सबसे पहले persons not liable for registration, ठीक है, तो exclusively making supply of non taxable goods और सर्विसेज, जो हम लोगों ने अभी एग्जांपल लिया कि अगर मैं एग्जाम, कंप्लीटली एग्जेम्प्ट, अ, सप्लाई कर रहा हूं तो फिर उसका मेरे को रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत नहीं है। Exclusively making supply of wholly exempt goods और सर्विसेज, अगेन चाहे वो नॉन टैक्सेबल में सप्लाई करूं चाहे मैं होली एग्जेम्प्ट सप्लाई करूं, मुझे रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत नहीं है। Agriculturist supplying produce cultivated from their land, तो अगर कोई एग्रीकल्चरिस्ट है, कोई किसान है, वो अपनी जमीन से उगा कर कोई सामान अगर बेच रहा है तो वो कितना भी करा ले, उसको रज-, कितने का भी उसका टर्नओवर जाए, उसको रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक, next notified category of persons. अब नोटिफाइड कैटेगरी में क्या आता है? सबसे पहले आता है suppliers of goods with aggregate turnover not exceeding 40 lakhs excluding specified goods and suppliers. ठीक है, तो अब देखो इन लोगों को रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत नहीं है जिनकी गुड्स की जो एक्सक्लूसिव सप्लायर ऑफ गुड्स हैं उनका टर्नओवर 40 लाख क्रॉस नहीं करता, उन लोगों को रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन excluding specified goods and suppliers, ये एक्सेप्शंस कौन से हैं? ये एक्सेप्शंस यही वाले हैं, ये यही वाले तो एक्सेप्शंस हैं। ठीक है, देखो तो मैंने इसलिए यहां पर एक डॉटेड एरो बनाकर इसको यहां से जोड़ रखा है कि यहां पर ये जो एक्सक्लूडिंग स्पेसिफाइड गुड्स और सप्लायर्स लिखा हुआ है, ये कौन से एक्सेप्शंस हैं? ये यही वाले एक्सेप्शंस हैं। ठीक है, ये भी हो गया। Next, persons making interstate supply of taxable services with an aggregate turnover not exceeding 20 lakh rupees, 10 lakh for special category states. ठीक है, अब ये नोटिफाइड कैटेगरी ऑफ पर्संस कौन से हैं? सर्विसेज के केस में अगर आप सर्विसेज सप्लाई करो, देखो गुड्स के केस में अगर आप गुड्स सप्लाई कर रहे हो और आपने इंटरस्टेट गुड्स सप्लाई करने शुरू कर दिए तो आपको कंपलसरीली रजिस्टर कराना पड़ेगा। ठीक है, तो आपको कंपलसरीली रजिस्टर कराना पड़ेगा। लेकिन सर्विसेज के केस में आप इंटरस्टेट भी सर्विसेज अपनी सप्लाई कर सकते हो और आप अगर टर्नओवर 20 लाख तक का है तो आपको रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, वो जो चार स्टेट थी make my trip to Nagaland वाली, वहां पर ये ऑब्वियसली 10 लाख हो जाएगा। ठीक है, इसका मैं हमेशा एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। जब 2020 में मैंने अनअकैडमी ज्वाइन किया था तो the place of supply was what? The place of supply was Karnataka. Bangalore में मैं दे रहा था ना, मैं प्रयागराज में बैठा हूं और मैं प्लेस ऑफ सप्लाई क्या था? प्लेस ऑफ सप्लाई कर्नाटका था। तो location of the supplier Uttar Pradesh, place of supply Karnataka, inter state supply हो गई, लेकिन फिर भी 20 लाख तक मुझे रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत नहीं थी। 20 लाख तक मैं इंटर स्टेट सप्लाई कर सकता हूं। हाँ, 20 लाख जैसे ही क्रॉस हुआ तो मुझे रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत पड़ जाएगी। ठीक है, तो वही चीज लिखी हुई है कि नोटिफाइड कैटेगरी ऑफ पर्संस, यानी इनको रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है। Persons not liable to registration, not liable for registration. कौन? Persons making inter state supplies of taxable services with aggregate turnover not exceeding 20 lakh rupees. ठीक है, जिनका एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख रुपीस का नहीं है। यहां पर ध्यान दो, यहां पर सिर्फ सर्विसेज के बारे में लिखा हुआ है, यहां गुड्स के बारे में नहीं लिखा हुआ है। यहां आप ये नहीं कह सकते कि सर मतलब गुड्स भी अगर मैं 40 लाख तक का मेरा टर्नओवर नहीं हुआ है तो क्या मैं उसको इंटर स्टेट सप्लाई कर सकता हूं? नहीं। तो जो मैंने आप लोगों को बोला था कि अगर आपने गुड्स को इंटर स्टेट सप्लाई करना शुरू कर दिया तो आपको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, वो किस बेसिस पर बोला था? क्योंकि यहां पर जो नोटिफाइड कैटेगरी ऑफ पर्संस है, यहां पर सिर्फ और सिर्फ सप्लायर्स ऑफ सर्विसेज के बारे में बात हुई है, यहां सप्लायर्स ऑफ गुड्स के बारे में बात ही नहीं की गई है। ठीक है, Persons engaged in making taxable supplies liable to be paid on reverse charge basis. ठीक है, जैसे कोई लॉयर वगैरह है, अब लॉयर है, सपोज मैं लॉयर हूं, मैं सप्लाई दे रहा हूं, अब जो भी सप्लाई है उस पर जो रेसिपिएंट है उसको GST पे करना है, तो मुझे रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत ही नहीं है। ठीक, Persons making interstate taxable supply of notified handicraft goods up to 20 lakh rupees. तो नोटिफाइड हैंडीक्राफ्ट गुड्स अगर मैं बेच रहा हूं, इंटरस्टेट भी चलेगा। ठीक है, नॉर्मली कोई गुड्स नहीं चलेंगे, लेकिन inter state supply of notified handicraft goods चलेगा, बशर्ते टर्नओवर 20 लाख से क्रॉस ना हो। और फिर यह है casual taxable persons making supplies of handicraft goods and handmade shawls, stoles etcetera, ये भी आपका 20 लाख रुपए तक का है। तो जो कैजुअल टैक्सेबल पर्संस होते हैं वो भी इंटर स्टेट सप्लाई कर सकते हैं, हैंडीक्राफ्ट गुड्स की, हैंडमेड शॉल्स की, हैंडमेड चीजों की इंटर स्टेट सप्लाई कर सकते हैं। 20 लाख से ज्यादा का टर्नओवर नहीं होना चाहिए। और अब भाई साहब ये वाली जो चीज आई है ये एक कंप्लीटली नया अमेंडमेंट है। ठीक है, आओ देखो, supplies of goods through ECO required to collect TCS under section 52, मतलब एक ऐसा ECO which is required to collect TCS under section 52, अगर आप उस ECO के थ्रू गुड्स को सप्लाई कर रहे हो with turnover of supplier, with turnover of supplier not exceeding the registration threshold subject to conditions। ठीक है, मतलब क्या हुआ, अगर मैं एक सप्लायर हूं, मैं किसी एक ECO के थ्रू अपने गुड्स का सप्लाई कर रहा हूं, मैं अगर किसी ECO के थ्रू, किसी इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू मैं गुड्स को सप्लाई कर रहा हूं, और ये इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर ऐसा है जिसको सेक्शन 52 में टीसीएस कलेक्ट करना होता है, ठीक है, लेकिन अब देखो बात क्या थी, ये क्यों आया मैं आपको बता देता हूं। ये इसलिए आया इंटर स्टेट सप्लायर्स को, इंटर स्टेट गुड्स के सप्लायर्स को तो रजिस्ट्रेशन लेना ही पड़ता है, ठीक है। यहां पर अगर मुझे अपने गुड्स को सप्लाई करना है किसी दूसरे स्टेट में और मैं ईसीओ के थ्रू कर रहा हूं तो भी मेरे ऊपर रजिस्ट्रेशन की लायबिलिटी आ जा रही थी। तो सरकार ने यहां पर यह किया कि अच्छा चलो ठीक है, अगर कोई ऐसा सप्लायर है, सपोज मैं छोटा सप्लायर हूं, मेरा एग्रीगेट टर्नओवर 40 लाख क्रॉस कर ही नहीं रहा है, मेरा एग्रीगेट टर्नओवर 40 लाख, 20 लाख या 10 लाख क्रॉस कर ही नहीं रहा है, depending on the state from which I am providing the supply, ठीक है। अगर वो सप्लाई नहीं कर रहा है और मैं ईसीओ के थ्रू दे रहा हूं तो मुझे रजिस्ट्रेशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। सप्लायर ऑफ गुड्स जो कि ईसीओ के थ्रू सप्लाई कर रहा है, अब मैं ईसीओ के थ्रू सप्लाई कर रहा हूं तो वो किसी भी स्टेट में जा सकता है ना, ठीक है। अब ईसीओ कैसा वाला ईसीओ है? ईसीओ है एक ऐसा ईसीओ जिसको 52, सेक्शन 52 में, अ, टीसीएस कलेक्ट करना होता है। अगर ऐसे ईसीओ के थ्रू मैं गुड्स को सप्लाई कर रहा हूं और मेरा एग्रीगेट टर्नओवर थ्रेशोल्ड को क्रॉस नहीं कर रहा है तो मुझे रजिस्ट्रेशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन इसकी कुछ कंडीशंस हैं, लेकिन इसकी कुछ कंडीशंस हैं। क्या कंडीशंस हैं? देखो, देखो क्या कंडीशंस है। Must not make any interstate supply of goods, ठीक है। तो इंटरस्टेट सप्लाई ऑफ गुड्स नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो सर अभी तो आपने बोला था कि ईसीओ ये वो ये वो गलत हो गया, आई एम वेरी सॉरी, ठीक है, थोड़ा सा कुछ स्लिप हो गया था। तो इंटरस्टेट सप्लाई नहीं होनी चाहिए। तो यहां पर अपेरेंटली ईसीओ के थ्रू भी जो आप दे रहे हो तो ईसीओ के थ्रू भी आपको इंट्रा स्टेट ही देना होगा, ठीक है। ईसीओ के थ्रू भी आपको इंट्रा स्टेट ही देना होगा, इंटरस्टेट नहीं होना चाहिए। Can only make supplies to ECO only in, in only one state और यूनियन टेरिटरी, ठीक है। तो ऑब्वियसली अगर ईसीओ के थ्रू आप दे रहे हो और इंटर स्टेट के लिए मना किया हुआ है तब आप एक ही स्टेट या यूनियन टेरिटरी में दे सकते हो। Required to have PAN under the Income Tax Act and declare it on the portal with the address of the place of business and the state या union territory for the supply, subject to validation on the common portal. ठीक है, तो आपके पास आपका पैन होना चाहिए, आपके पास आपका पैन होना चाहिए जो कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने इशू किया हुआ है, और उसको आपको GST पोर्टल में मेंशन करना चाहिए और, um, with the place, uh, with the address and place of business, जो भी आपका प्लेस ऑफ बिजनेस है उसको आपको वहां पर मेंशन करना चाहिए और इसका वैलिडेशन होना चाहिए। तो इसका कॉमन पोर्टल पे ही वैलिडेशन होता है, तो आपको अपने पैन को वैलिडेट कराना पड़ेगा, ठीक है। जब आप वैलिडेशन करा लोगे तो you will be granted an enrolment number upon successful validation of details, ठीक है। जब आपने अपना पैन नंबर मेंशन किया, उसका वैलिडेशन करवाया, तो आपको एक एनरोलमेंट नंबर ग्रांट किया जाएगा और आपको पर स्टेट या पर यूनियन टेरिटरी एक ही एनरोलमेंट नंबर मिलेगा, right. And you can not make supplies through ECO without obtaining the enrolment number, right. तो ईसीओ के थ्रू अगर आपको सप्लाई करना है, अगर आपको ईसीओ के थ्रू सप्लाई करना है तो फिर आपको रजिस्ट्रेशन लेने के लिए क्या-क्या करना, रजिस्ट्रेशन से बचने के लिए क्या-क्या करना होगा। एक तो आप inter state supply of goods नहीं कर सकते, आप एक ही स्टेट या यूनियन टेरिटरी के अंदर अपनी सप्लाई करोगे। आपके पास इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा इशू किया हुआ पैन होना चाहिए जिसे आप कॉमन पोर्टल पर मेंशन करोगे और उसका वेरिफिकेशन कराओगे, उसका वैलिडेशन कराओगे। एक बार वैलिडेशन हो गया तो आपको एक एनरोलमेंट नंबर मिलेगा। एनरोलमेंट नंबर एक स्टेट के लिए एक ही आपको एनरोलमेंट नंबर मिलेगा और आप ईसीओ के थ्रू बिना एनरोलमेंट नंबर के सप्लाई नहीं कर सकते।
If granted registration under section 25 of the CGST Act later, the enrollment number ceases to be valid from the date, the, uh, date of registration's effective date. ठीक है, बा-, मतलब बाद में अगर आपने कभी रजिस्ट्रेशन ले लिया तो enrolment number will cease to be valid. Enrolment number की कोई वैलिडिटी रही नहीं जाएगी, वो इनवैलिड हो जाएगा। किस डेट से इनवैलिड होगा? जिस डेट से आपका रजिस्ट्रेशन इफेक्टिव होगा। ठीक, This is applicable from 1st October 2023 as per this notification. तो ये जब आप ICAI का इशूड, uh, स्टैट्यूटरी अपडेट देखोगे तो आपको वहां पर वो वाली चीज मिल जाएगी। इसको मैंने इस चार्ट में इनकॉर्पोरेट कर दिया है। ठीक है, ये हो गया। अब इधर आओ, देखो इधर देखो, services provided by the commission agent for sale या परचेज ऑफ एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस। ठीक है, अगर कोई कमीशन एजेंट है, अगर कोई कमीशन एजेंट है जो कि सेल या जो कि एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस की सेल या परचेज के लिए, अ, एजेंसी कर रहा है, एजेंसी का काम कर रहा है, तो उसको रजिस्ट्रेशन कराना होगा क्या? देखो, agents are not required to register if supplies are made on behalf of non taxable agriculturists. ठीक है, तो यहां पर लिखा हुआ है कि क्योंकि एग्रीकल्चरिस्ट तो नॉन टैक्सेबल ही होते हैं, तो अगर एग्रीकल्चरिस्ट का मैं एजेंट बन रहा हूं तो मुझे रजिस्ट्रेशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। Mandatory registration required under section 24 if supplies are taxable, लेकिन अगर सप्लाईज टैक्सेबल है तो मुझे रजिस्ट्रेशन लेनी होगी। And supplies are made on behalf of a taxable person, या फिर अगर सप्लाईज मैं किसी टैक्सेबल पर्सन के बिहाफ पे कर रहा हूं तो भी मुझे रजिस्ट्रेशन लेना होगा। ठीक है, तो एग्रीकल्चरिस्ट क्योंकि नॉन टैक्सेबल होते हैं, तो अगर मैं उनका सामान बेचने के लिए उनकी एजेंसी कर रहा हूं, उनका एजेंट बना हुआ हूं, तो मुझे रजिस्ट्रेशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। ये क्यों है? क्योंकि सेक्शन 24 कहता है कि अगर कोई भी एजेंट है तो उसको कंपल्सरीली रजिस्ट्रेशन लेना होगा। तो बात यहां पर यह है कि भाई अगर मैं agricultural produce marketing committee act के तहत किसी एग्रीकल्चरिस्ट का एजेंट बन के उसका प्रोडक्ट, उसका प्रोडक्ट सेल करने में उसकी मदद कर रहा हूं, तो भी क्या मुझे भी रजिस्ट्रेशन लेना होगा? तो उसके लिए यहां पर यह क्लैरिफिकेशन आया कि क्योंकि जो एग्रीकल्चरिस्ट होते हैं वो नॉन टैक्सेबल पर्संस होते हैं, तो उनका जो, उनकी जो भी सप्लाई होती है उस पर जीएसटी लगना ही नहीं है, तो फिर एजेंट को भी रजिस्ट्रेशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, सेक्शन 23 भी यहां पर ओवर हो जाता है। हम आ जाते हैं सेक्शन 24 पर। हम आ जाते हैं सेक्शन 24 पर। सेक्शन 24 बात करेगा कि किन किन लोगों को रजिस्ट्रेशन कंपल्सरीली लेना होता है। ठीक है, किन किन लोगों को रजिस्ट्रेशन कंपल्सरीली लेना होता है, ये सेक्शन 24 बात करेगा। मैं फटाफट से पानी पी लेता हूं, आप फटाफट से वीडियो लाइक कर दो। <clears throat> देखो, persons making any inter state taxable supply, ठीक है, अगर इंटर स्टेट टैक्सेबल सप्लाई है तो रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी लेना पड़ेगा। Exemption for interstate suppliers of taxable services with turnover not exceeding 20 lakh rupees और स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए 10 लाख रुपीस, इसके बारे में हम बात कर चुके हैं।
कैजुअल टैक्सेबल पर्संस को रजिस्ट्रेशन लेना होगा। Exemption for CTPs making interstate taxable supplies of notified handicraft goods have a, have, having a threshold limit of अच्छा they have a threshold limit of 20 lakh rupees, 10 lakh rupees for special category states. ठीक है, इसके बारे में भी हम लोगों ने बात की कि कैजुअल टैक्सेबल पर्संस जो कि इंटरस्टेट सप्लाई कर रहे हैं notified handicraft goods, handmade shawl, stoles वगैरह वगैरह, उनको भी रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं है 20 लाख के टर्नओवर तक। Persons required to pay tax and reverse charge, अगर किसी को रिवर्स चार्ज में टैक्स पे करना है तो उसको रजिस्ट्रेशन लेना ही पड़ेगा। E commerce operators specified services under section 95, तो वो ई कॉमर्स ऑपरेटर्स जो कि 95 की सर्विसेज प्रोवाइड करवा रहे हैं, जो चार थे, एक तो ओयो मेक माई ट्रिप था होटल वाला, एक रेस्टोरेंट वाला था जोमैटो स्विगी वाला था, दूसरा आपका वो ओला उबर था और तीसरा आपका अर्बन क्लैप था। ठीक है, तो इन चार इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर्स को तो कंपल्सरीली GST में रजिस्ट्रेशन लेना ही पड़ेगा। नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्संस को लेना पड़ेगा। Persons required to deduct tax at source under section 51, उनको भी लेना ही पड़ेगा। Persons making taxable supplies on behalf of others यानी एजेंट्स, तो एजेंट्स को भी लेना पड़ेगा। बट इसका भी हम लोगों ने देखा कि अगर कोई एजेंट एग्रीकल्चरिस्ट का एजेंट है तो उसको GST में रजिस्ट्रेशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर्स, इनको लेना पड़ेगा। Person supplying through ECO excluding services under 95, ठीक है, अब देखो यहां पर ये था not required to register if the turnover is less than 20 lakh rupees per annum, 10 lakh for special category states. ठीक है, तो यहां लिखा हुआ था कि अगर कोई बंदा ईसीओ के थ्रू सप्लाई कर रहा है तो उसको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। बट इसमें अभी अमेंडमेंट आया है, वो आप लोगों ने देखा सेक्शन 23 में persons not required for registration, ये वाला अमेंडमेंट आया जिसमें ये ये कंडीशंस हैं, ये हम लोगों ने पढ़ा। ठीक है, तो it's very important for the upcoming exams. ठीक, ये भी हो गया। Every electronic commerce operator required to collect tax at source under section 52, उसको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। Suppliers of OIDAR services from outside India to unregistered persons in India, इनको भी रजिस्ट्रेशन कंपलसरीली लेना पड़ेगा। अदर नोटिफाइड पर्सन्स और क्लास ऑफ पर्सन्स, तो government may require registration based on council's recommendations, इनको भी कंपलसरीली रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। सेक्शंस 22, 23, 24 आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम प्रोसेस या प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन पर आ जाते हैं। अब ये जो प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन है इसमें काफी अमेंडमेंट्स आए, ठीक है, प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन में काफी अमेंडमेंट्स आए, तो आ, मैं आप लोगों को एक बार गो थ्रू करवा दे रहा हूं। बाकी once again I am telling you, कई सारे लोगों को लगेगा सर आप तो सिर्फ पढ़ रहे हो, ठीक है, क्योंकि ये पूरा का पूरा प्रोसेस है, इसमें मेरे समझाने लायक एज सच कुछ है ही नहीं, ठीक है, तो इसको मैं ऑब्वियसली सिर्फ रीड करूंगा जिससे आप लोगों को सुनाई दे जाए, जहां जहां अमेंडमेंट है मैं उसको हाईलाइट कर दूंगा जिससे वो आप लोगों के दिमाग में रह जाए। बाकी रिवाइज और याद तो आपको स्वयं ही करना पड़ेगा, ठीक है, तो यही वाली चीज है। अब देखो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में हम सबसे पहले पार्ट वन में आते हैं।
पार्ट वन देखो, तो every person liable to get registered and person seeking voluntary registration shall before applying for registration declare his permanent account number and state या union territory in part A of form GST REG 01 on GST common portal, right? तो हर बंदा जिसको रजिस्ट्रेशन, वो जो रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल है या जो वॉलंटरीली रजिस्टर करवाना चाहता है, उसको GST के पोर्टल पर, GST कॉमन पोर्टल पर फॉर्म GST REG 01 के पार्ट ए में अपना पैन मेंशन करना होगा और अपनी स्टेट या यूनियन टेरिटरी मेंशन करनी होगी, ठीक। फिर PAN is validated online by the common portal from CBDT database and is also uh, be verified through separate OTPs sent, uh, sent to the PAN linked mobile number and email address. ठीक है, तो पैन का वैलिडेशन होगा, ठीक। एक तो CBDT जो central board of direct taxes होता है उसके डेटाबेस से आपका पैन वेरीफाई किया जाएगा और पैन से लिंक्ड जो भी आपकी ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर होगा उस पर ओटीपीज भी आएंगे और उन ओटीपीज के थ्रू आपको अपने पैन को वेरीफाई करवाना होगा। एक बार ये जब हो जाएगा तो temporary reference number is generated and communicated to the applicant on the validated mobile number and email address. ठीक है, जब आपका पैन वेरीफाई हो गया तो एक टेम्पररी रेफरेंस नंबर जनरेट किया जाएगा और वो आपके मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस पर भेजकर आपको उसके बारे में बताया जाएगा। Using TRN, applicant shall electronically submit application in part B of the application form along with specified documents at the common portal. ठीक है, तो जब आपको टीआरएन मिल जाएगा, टेम्परेरी रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, तो फिर आपने GST REG फॉर्म का, आपने GST REG पार्ट वन का पार्ट ए भरा था ना, ये देखो GST REG 01 का आपने पार्ट ए भरा था, राइट। आपको जैसे ही टीआरएन अलॉट हो जाता है, आपको जैसे ही टीआरएन इशू हो जाता है, आप टीआरएन का इस्तेमाल करके पार्ट बी भी भर दोगे, पार्ट बी भी भर दोगे और वहां पर जो भी स्पेसिफाइड डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगे जाएंगे वो भी आप दे दोगे। Part B of application contains the details such as constitution of the business, jurisdiction, option for composition, date of commencement of business, reason for obtaining registration, address of the principal place of business and nature of activity carried out therein, details of additional places of business, details of bank accounts, details of authorized signatory, Aadhaar authentication, etc. ये सारी चीजें आपको पार्ट बी में लिखनी होंगी। On receipt of such application, अब आपने पार्ट बी वाली एप्लीकेशन लिखकर भेज दी, जैसे ही ये एप्लीकेशन मिलेगी, मतलब कॉमन पोर्टल पे आपने जैसे ये भेज दी application, an acknowledgement in the prescribed form shall be issued to the applicant electronically. तो जैसे ही आप पार्ट बी सबमिट करोगे आपके पास एक एक्नॉलेजमेंट जनरेट होकर आ जाएगा। A casual taxable person applying for registration gets a TRN for making an advance deposit of tax in his electronic cash ledger and, and an acknowledgement is issued only after the said deposit. ठीक है, तो इसको हम लोग अभी थोड़ी देर में डिटेल में डिस्कस करेंगे कैजुअल टैक्सेबल पर्सन्स के बारे में। ठीक है, Application shall be forwarded to the proper officer. Application proper officer को फॉरवर्ड कर दी जाएगी। Procedure after receipt of application by the proper officer is depicted in part 2। ठीक है, तो अब ये जो एप्लीकेशन हुई ये प्रॉपर ऑफिसर के पास आ गई। अब ये जो एप्लीकेशन हुई ये प्रॉपर ऑफिसर के पास आ गई। ठीक है, बेसिकली हुआ क्या, आपने सबसे पहले GST REG 01 के पार्ट ए में अपना पैन और अपना स्टेट वगैरह मेंशन किया, पैन आपका वैलिडेट हुआ, पैन जब वैलिडेट हो गया तो आपको एक टीआरएन इशू हो गया। टीआरएन जैसे ही इशू हुआ तो आपने पार्ट बी में अप्लाई कर दिया। जैसे ही आपने पार्ट बी में अप्लाई किया आपको एक एक्नॉलेजमेंट मिल गया। ठीक है, एप्लीकेशन पहुंच गई प्रॉपर ऑफिसर के पास और अब प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा उसके बारे में हम लोग आओ बात करते हैं। ठीक है, तो ये तो था पार्ट वन। अब हम आ गए पार्ट टू में। अब हम आ गए पार्ट टू में। तो proper officer examines the application and accompanying documents. ठीक है, प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा, जो आपने एप्लीकेशन दी उसको और साथ में जो भी आपने स्पेसिफाइड डॉक्यूमेंट्स दिए उनको चेक करेगा। Are the same found in order, क्या सब कुछ ठीक ठाक है? अगर हाँ, अगर सब कुछ ठीक ठाक है तो देखो क्या होगा, registration granted within seven days from the date of submission of application without site verification. ठीक है, तो अगर सब कुछ ठीक है तो सात दिन के अंदर अंदर, जिस दिन आपने अप्लाई किया, जिस दिन आपकी फाइनल एप्लीकेशन गई, पार्ट बी वाली एप्लीकेशन गई, उसके सात दिन के अंदर अंदर बिना साइट वेरिफिकेशन किए, मतलब आपकी साइट पर कोई आके चेक वेक नहीं करेगा, सब कुछ अगर ठीक लगा प्रॉपर ऑफिसर को तो सात दिन के अंदर अंदर आपको रजिस्ट्रेशन ग्रांट कर दिया जाएगा। If applicant successfully validates his Aadhaar authentication, तो फिर क्या होगा, तो फिर क्या होगा देखेंगे अभी। ठीक है, सात दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन हो गया। ठीक है, एक चीज और हो सकती है, registration is granted within thirty days of the application after verification of site and prescribed documents. ठीक है, मतलब प्रॉपर ऑफिसर ने आपकी एप्लीकेशन देखी और अकंपनिंग डॉक्यूमेंट्स को देखा, सब कुछ ठीक लगा, सब कुछ ठीक लगा। अब दो चीजें हो सकती हैं, या तो बिना साइट इंस्पेक्शन के सात दिन के अंदर अंदर वो आपको रजिस्ट्रेशन ग्रांट कर दे, या फिर साइट वेरिफिकेशन करने के बाद तीस दिन के अंदर अंदर वो आपको रजिस्ट्रेशन ग्रांट करे। ठीक है, तो देखो, registration is granted within thirty days of application after verification of site and prescribed documents. ठीक है, अब बात यहां पर आती है कि भाई साइट वेरिफिकेशन की या प्रिस्क्राइब्ड डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जरूरत कब आएगी, कब आएगी? तो देखो, where applicant fails to undergo Aadhaar authentication या does not opt for Aadhaar authentication, तब साइट वेरिफिकेशन की जरूरत होगी। Where PO deems it fit to carry out site verification, जब प्रॉपर ऑफिसर को लगे नहीं नहीं यार इसका साइट वेरिफिकेशन कर लो, तब जरूरत पड़ेगी। Where a person who has undergone Aadhaar authentication is identified on the common portal based on the data analysis and risk parameters to carry out site verification. ठीक है, पहली बात तो यह है कि अगर कोई आधार ऑथेंटिकेशन अंडरगो ही नहीं करवाता है, कोई आधार ऑथेंटिकेशन करवाता ही नहीं है, तो उसका तो साइट वेरिफिकेशन होगा ही होगा। ठीक है, अगर इस बंदे ने आधार ऑथेंटिकेशन करवा लिया लेकिन फिर भी रिस्क, रिस्क पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए डिसाइड किया जा रहा है नहीं यार फिर भी इसका कर लो, एक बार साइट वेरिफिकेशन कर लो, तो भी साइट वेरिफिकेशन की जरूरत पड़ सकती है।
ठीक है, अब देखो तो ये ए है, ये बी है, ये बी है, ये बी है। ये कौन सा वाला ए है? ये ए है कि अगर सात दिन के अंदर अंदर आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिल गया और आपने अपना आधार ऑथेंटिकेशन भी प्रॉपरली वैलिडेट करवा दिया। देखो, deemed approval of application. If the proper officer does not take any action within the specified time frames, the application for registration will be considered approved. ठीक है, अगर वो स्पेसिफाइड टाइम फ्रेम्स यानी सात दिन के अंदर अंदर अगर वो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं देता है या तीस दिन के अंदर अंदर वो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं देता है, स्पेसिफाइड टाइम फ्रेम्स के अंदर अंदर अगर प्रॉपर ऑफिसर एक्शन नहीं लेता है तो the application for registration will be considered approved. मान लिया जाएगा कि आपकी रजिस्ट्रेशन की एप्लीकेशन अप्रूव हो गई है। Here are the specific cases. देखो, in cases where a person is covered in B above, the registration will be deemed approved within 30 days from the date of application. यही वाली बात थी कि यहां पर ये 30 दिन के अंदर अंदर साइट वेरिफिकेशन के बाद 30 दिन के अंदर अंदर आपको रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा। ठीक है, तो साइट वेरिफिकेशन के ही तो ये पर्पसेस थे, ये रीजंस थे कि इन इन रीजंस पे साइट वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। अगर साइट वेरिफिकेशन के बाद भी 30 दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन आपको ग्रांट नहीं हुआ तो मान लिया जाएगा कि रजिस्ट्रेशन आपकी अप्रूव हो गई। ठीक है, तो in cases where a person is covered in B above, जहां पर साइट वेरिफिकेशन की जरूरत थी तो वहां पर तो 30 दिन का टाइम फ्रेम है ना, तो the registration will be deemed approved within 30 days from the date of application. मान लिया जाएगा कि अप्रूव हो गया within 30 days from the application. In case of a person covered in A above, ये तो ये वाला था जहां पर बिना साइट वेरिफिकेशन के सात दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिल जाना चाहिए था और आधार ऑथेंटिकेशन भी प्रॉपरली हो चुका है। In case a person covered in A above, the registration will be deemed approved within seven working days from the date of the application. ठीक है, सी वाले पॉइंट पर अभी हम लोग आए नहीं है, सी वाला पॉइंट अभी हम लोग देखते हैं। ठीक है, सी वाला पॉइंट अभी हम लोग देखते हैं। तो खैर इतनी बात हो गई कि आपने जो पार्ट बी में अपनी एप्लीकेशन दी उसको प्रॉपर ऑफिसर ने एग्जामिन किया, अकंपनिंग डॉक्यूमेंट्स को देखा, क्या सारे के सारे डॉक्यूमेंट सही लगे? हाँ, तो दो चीजें हो सकती हैं। हाँ, तो दो चीजें हो सकती हैं, या तो बिना साइट वेरिफिकेशन किए सात दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन ग्रांट कर दिया जाए, या फिर साइट वेरिफिकेशन करने के तीस दिन के बाद तीस दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन ग्रांट कर दिया जाए। अगर सात दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन ग्रांट करना है और आप जो हो अपना आधार ऑथेंटिकेशन भी सक्सेसफुली वैलिडेट कर चुके हो और बाय चांस सात दिन के अंदर अंदर आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको नहीं मिलता है, तो ये मान लिया जाएगा कि आप, आपकी एप्लीकेशन is deemed approved, मान लिया जाएगा कि आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हो चुकी है। ठीक है, मान लो ऑफिसर को लगता है कि साइट वेरिफिकेशन की जरूरत है। कब कब साइट वेरिफिकेशन की जरूरत पड़ सकती है? एक, जब आप अपना आधार ऑथेंटिकेशन नहीं करवा रहे हो, ठीक है। दूसरा, जब प्रॉपर ऑफिसर को लग रहा है कि यार साइट वेरिफिकेशन करने की जरूरत है। तीसरा, जब आप अपना आधार ऑथेंटिकेशन करवा रहे हो पर फिर भी रिस्क पैरामीटर्स को एनालाइज करने के बाद प्रॉपर ऑफिसर को लग रहा है कि भाई इसकी वेरिफिकेशन जरूरत है, वेरिफिकेशन की जरूरत है।
एक बार वेरिफिकेशन हो गया तो 30 दिन के अंदर अंदर आपका रजिस्ट्रेशन अप्रूव हो जाएगा, आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हो जानी चाहिए। मान लो नहीं होती है तो थर्टीएथ डे ऑटोमेटिकली उसको डीम्ड अप्रूव्ड मान लिया जाएगा। ठीक है, ये तो तब है अगर आपकी एप्लीकेशन और अकंपनिंग डॉक्यूमेंट्स सारे सही है तो। अगर मान लो आपके अकंपनिंग डॉक्यूमेंट्स और आपकी एप्लीकेशन सही नहीं है तो फिर क्या होगा? Proper officer issues notice thereby seeking clarification, information or documents from the applicant electronically. तो प्रॉपर ऑफिसर आपको एक नोटिफिकेशन इशू करेगा। ठीक है, प्रॉपर ऑफिसर आपको एक नोटिफिकेशन इशू करेगा। क्लैरिफिकेशन में वो क्या-क्या क्लैरिफिकेशन मांग सकता है? तो क्लैरिफिकेशन इंक्लूड्स मॉडिफिकेशन या correction of particulars declared in the application for registration other than PAN, state and mobile number, email address. ठीक है, तो पैन, स्टेट, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस को छोड़कर, पैन, स्टेट, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस को छोड़कर किसी भी चीज का वो मॉडिफिकेशन या किसी भी और पर्टिकुलर का वो मॉडिफिकेशन या करेक्शन मांग सकता है। ठीक, आ जाओ। तो प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा? एक नोटिस इशू करेगा। प्रॉपर ऑफिसर एक नोटिस इशू करेगा within 30 days from the application submission date. कब? 30 दिन का टाइम प्रॉपर ऑफिसर के पास कब होगा? प्रॉपर ऑफिसर के पास नोटिफिकेशन इशू करने के लिए, नोटिस इशू करने के लिए या तो 30 दिन का टाइम होगा या तो 7 दिन का टाइम होगा। ठीक है, 30 दिन का टाइम कब होगा? यही तीन केसेस, यही तीन केसेस। ठीक है, पहला केस जब उस बंदे ने आधार ऑथेंटिकेशन नहीं करवाया, दूसरा जब प्रॉपर ऑफिसर को लगता है कि साइट वेरिफिकेशन की जरूरत है, और तीसरा जब उस बंदे ने आधार ऑथेंटिकेशन करवा दिया फिर भी रिस्क पैरामीटर्स को एनालाइज करने के बाद प्रॉपर ऑफिसर को लगता है कि भाई साइट वेरिफिकेशन करने की जरूरत है। तो साइट वेरिफिकेशन करने की अगर जरूरत उसको लग रही है तो एप्लीकेशन सबमिशन के बाद 30 दिन का समय होता है, क्योंकि एप्लीकेशन सबमिशन के बाद साइट वेरिफिकेशन होगी ना। ठीक है, तो साइट वेरिफिकेशन में भी टाइम जाएगा, तो इसलिए एप्लीकेशन सबमिशन से 30 दिन का समय दिया हुआ है कि भाई 30 दिन के अंदर अंदर नोटिस इशू करके जो भी क्लैरिफिकेशन, इंफॉर्मेशन या डॉक्यूमेंट्स आपको मांगने हैं आप मांग लीजिए। और अगर आपको साइट वेरिफिकेशन की जरूरत नहीं है, अगर आपको साइट वेरिफिकेशन की जरूरत नहीं है तो आप 7 दिन के अंदर अंदर नोटिस इशू कर दीजिए। जो भी आपको क्लैरिफिकेशन, इंफॉर्मेशन, डॉक्यूमेंट्स मांगने हैं 7 दिन के अंदर अंदर नोटिस इशू करके मांग लीजिए, सिंपल। ठीक, Has the applicant furnished the clarification, information or documents within 7 working days time from the receipt of notice? Notice मिलने के बाद एप्लीकेंट के पास टाइम होता है 7 दिन का to provide the proper clarification या इंफॉर्मेशन या डॉक्यूमेंट्स। ठीक है, नोटिस प्रॉपर ऑफिसर देता है। प्रॉपर ऑफिसर के पास दो ऑप्शंस हैं, या तो वो 30 दिन के अंदर अंदर नोटिस देगा from the date of submission of application, या तो वो 7 दिन के अंदर अंदर नोटिस देगा from the date of submission of application. 30 दिन के अंदर अंदर उसको नोटिस कब देना होगा? जब वो साइट वेरिफिकेशन करवाएगा। तो साइट वेरिफिकेशन क्यों करवाएगा? ये तीन रीजंस है। 7 दिन के अंदर अंदर वो नोटिस कब देगा? जब उसको साइट वेरिफिकेशन नहीं करवाना होगा। तो एक बार एप्लीकेंट को नोटिस मिल गया तो नोटिस मिलने की डेट से 7 दिन का समय रहता है एप्लीकेंट के पास कि वो उस नोटिस के अकॉर्डिंगली क्लैरिफिकेशन, इंफॉर्मेशन या डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर ऑफिसर को सबमिट कर दे।
तो has the applicant furnished the clarification, information और documents within 7 working days time from the receipt of notice? क्या इसने कर दिया? अगर हाँ तो क्या प्रॉपर ऑफिसर सेटिस्फाइड है? अगर हाँ, अगर हाँ तो proper officer will grant registration within 7 working days from the date of receipt of information या क्लैरिफिकेशन या डॉक्यूमेंट्स। ठीक है, एप्लीकेंट ने, अ, नोटिस मिलने के 7 दिन के अंदर अंदर जो भी क्लैरिफिकेशन प्रॉपर ऑफिसर को चाहिए था वो दे दिया। प्रॉपर ऑफिसर उससे सेटिस्फाइड है। प्रॉपर ऑफिसर को जिस दिन वो क्लैरिफिकेशन मिला उसके 7 दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन ग्रांट कर देगा। और अगर प्रॉपर ऑफिसर सेटिस्फाइड नहीं है तो proper officer may reject the application for reasons to be recorded in writing. तो प्रॉपर ऑफिसर राइटिंग में रीजंस देगा कि हम आपका रजिस्ट्रेशन क्यों रिजेक्ट कर रहे हैं और उसको रिजेक्ट कर देगा। ठीक है, और अगर एप्लीकेंट ने 7 दिन के अंदर अंदर clarification, declaration, information, document submit ही नहीं किया तो फिर प्रॉपर ऑफिसर आपके एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देगा। प्रॉपर ऑफिसर आपके एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देगा। ठीक है, अगर मान लो प्रॉपर ऑफिसर कोई, अ, कन-, कोई एक्शन नहीं लेता विद इन 7 डेज, ये देखो एप्लीकेंट ने 7 वर्किंग डे के अंदर अंदर नोटिस मिलने के 7 दिन के अंदर अंदर, एप्लीकेंट ने नोटिस मिलने के 7 दिन के अंदर अंदर इंफॉर्मेशन, क्लैरिफिकेशन, डॉक्यूमेंट जो भी देना था वो दे दिया, फिर क्या होगा? In cases covered in C above, in cases covered in C above, the registration will be deemed approved within 7 working days from the date of receipt of requested details. ठीक है, तो जिस, जिस दिन, अ, म, वो रिसीट हो गया, जिस दिन प्रॉपर ऑफिसर को सारी इंफॉर्मेशन मिल गई, 7 दिन के अंदर अंदर या तो वो रजिस्ट्रेशन दे दे या तो रजिस्ट्रेशन को रि-, अ, रिजेक्ट कर दे। ना रजिस्ट्रेशन दे रहा है ना रिजेक्ट कर रहा है तो 7 दिन के बाद डीम्ड अप्रूव्ड मान लिया जाएगा। ठीक है, 7 दिन के बाद डीम्ड अप्रूव्ड मान लिया जाएगा। तो दिस वाज सेक्शंस 22, 23, 24 और थोड़ा बहुत ये प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन, थोड़ा बहुत प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन हम लोगों ने यहां पर किया। एक ओवरऑल पिक्चर आपको मिल गई है, ठीक है, लेकिन इसके अंदर काफी सारी चीजें हैं जिनमें कुछ-कुछ अमेंडमेंट्स हैं, ठीक है, तो उसके लिए मैंने आप लोगों को पूरी चीज समराइज्ड फॉर्म में, टैबुलर फॉर्म में, कलर्ड टेबल्स के फॉर्म में आप लोगों को दी हुई है और जो जो अमेंडमेंट्स हैं उनको बोल्ड करके रखा हुआ है, ठीक है, जो जो अमेंडमेंट्स हैं उनको बोल्ड करके रखा हुआ है। ऑफ कोर्स हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन this will be more of a revision kind of a thing of what we have already done, क्योंकि काफी सारी चीजें तो ये प्रोसीजर, प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन में हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। तो अब यहाँ पर जो टैबुलर फॉर्म में दिया है एक बार उसको फटाफट से हम लोग देखेंगे, ठीक है, बहुत तेजी से देखेंगे। सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर रजिस्ट्रेशन, तो timeline, apply within 30 days of becoming liable for registration. जैसे ही एग्रीगेट टर्नओवर क्रॉस हुई उसके 30 दिन के अंदर अंदर अप्लाई कर दो। Location based registration, apply in each state और यूनियन टेरिटरी where you are liable, ठीक है, जहां जहां आप लायबल हो रजिस्टर करो। Territorial waters, for supplies from territorial waters registered in the nearest coastal state और यूनियन टेरिटरी, ये समझ में आ रहा है अपने आप ही। एसईजेड यूनिट्स, तो separate registration is needed for units in special economic zones, ठीक है। Example, if a company in Rajasthan crosses 20 lakh rupees of turnover threshold on 1 September, it must register by 1st of October. 30 दिन के अंदर अंदर आपको करना है, ठीक। फिर ये आता है आपका Section 25(2, one registration per state, single registration, only one registration per state और यूनियन टेरिटरी। मल्टीपल ब्रांचेस हैं तो क्या होगा? If you have several branches in a state, declare one of it as principal place and others as additional places of business. ये हम लोगों को ऑलरेडी पता है, बस एक बार हम लोग कंसोलिडेटेड फॉर्म में उसको रीड कर रहे हैं, ठीक है। Separate registration for multiple places, अगर आप एक ही स्टेट के अंदर मल्टीपल प्लेसेस के लिए अलग-अलग रजिस्ट्रेशंस लेना चाहते हो तो पॉसिबल है under certain conditions, specially for tax purposes, ठीक है। वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन सेक्शन 25(3, सेक्शन 25(3, ठीक है। Voluntary registration, optional registration, even if not required, you can choose to register. Benefits क्या है? Useful for suppliers to get registered to business to avoid reverse charge and enhance B2B transactions. B2B transactions तभी होंगे अगर आप रजिस्टर्ड होगे, क्योंकि सामने वाले को क्रेडिट चाहिए होगा, वो जो भी आपसे खरीदेगा। Obligations, once registered voluntarily, you must pay tax regardless of the turnover. आपका एक बार रजिस्ट्रेशन हो गया, फिर आप ये नहीं कह सकते कि अरे मेरा टर्नओवर कम है मैं टैक्स नहीं दूंगा। रजिस्टर्ड हो तो टैक्स देना पड़ेगा। 25(4 और 25(5 डिस्टिंक्ट पर्संस, ठीक है, डिस्टिंक्ट पर्संस, इसके बारे में हम लोगों ने सप्लाई वाले चैप्टर में भी बात की थी। तो distinct persons for multiple registration, separate entities, each registration in different states और union territories is treated as a distinct entity. और ये क्या है? Premises in separate states deemed distinct persons, ठीक है। अगर आपके अलग-अलग स्टेट्स में, अ, प्रेमिसेस हैं, अलग-अलग स्टेट्स में आपके एस्टैब्लिशमेंट्स हैं, एक ही ऑर्गेनाइजेशन के मल्टीपल एस्टैब्लिशमेंट्स हैं, तो हर स्टेट में existing establishment will be considered to be a distinct person. तो separate for each state, establishments in different states और यूनियन, यूनियन territories are treated independently, ठीक। PAN mandatory for registration, requirement of PAN, must have a permanent account number to register. हम लोगों ने देखा ये पार्ट 1 डायग्राम में हम लोगों ने देखा कि आपको GST REG 01 के पार्ट ए में पैन ही तो मेंशन करना है, उसका वैलिडेशन होगा तभी TRN जनरेट होगा। तो TAN as an alternative, tax deduction and collection account number can be used instead of those required to deduct tax at source, ठीक है। फिर आपको आधार ऑथेंटिकेशन कराना होगा, फिर आपका आधार, आपको आधार ऑथेंटिकेशन कराना होगा। तो necessary for both existing and new, uh, registrants, Aadhaar authentication necessary है। Alternative identification, if Aadhaar is not assigned, other forms of identification can be used. Specific exemptions क्या है? Certain categories are exempt from Aadhaar authentication, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये। नॉन रेजिडेंट का registration, other documents for non residents, तो non resident taxable persons can use different documents for registration, ठीक है। आधार वाधार कहीं होगा उनके पास। आओ देखो next, mandatory registration for non-compliance, automatic registration. If liable persons fail to register, authorities can register them. ठीक है, मैं लायबल हो चुका हूं, मेरा टर्नओवर थ्रेशोल्ड को क्रॉस कर चुका है, फिर भी मैं रजिस्ट्रेशन नहीं करा रहा हूं, अथॉरिटीज मुझे ऑटोमेटिकली रजिस्टर कर सकती हैं। Unique identification number, UIN for specific entities, तो जो स्पेशलाइज्ड एजेंसीज होती हैं, कॉन्सुलेट्स वगैरह होते हैं, उनको टैक्स रिफंड्स के लिए यूआईएन मिल सकता है। Registration, verification and approval. The verification process, registration is verified within 3 working days. Deemed approval, if not rejected or queried within the, uh, within the prescribed period, registration is considered granted. ठीक है, अब एप्लीकेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन में रूल 8, अब इसमें देखो यहां पर एक अमेंडमेंट ये आया हुआ है, पढ़ेंगे इसको।
तो डिक्लेरेशन ऑफ पैन आपका मैंडेटरी है। PAN requirement, everyone registering under section 25(1 और voluntarily under section 25(3 must declare their PAN and, uh, and state या यूनियन टेरिटरी। इसको हम लोगों ने पढ़ाई GST REG 01 के पार्ट ए में हमें पैन और अपनी स्टेट या यूनियन टेरिटरी मेंशन करनी होती है। Form submission, this is done in part A of form GST REG 01 on the common portal और एट अ फैसिलिटेशन सेंटर। ठीक है, किन किन लोगों में, किन किन लोगों को इस चीज का एक्सेप्शन है? Non resident taxable persons, persons who deduct or collect tax at source, persons supplying online money gaming from a place outside India to person in India. तो फर्स्ट अक्टूबर 2023 से इसके ऊपर भी ये वाला एक्सेप्शन आ गया। Those providing online information from outside India to non-taxable recipients are exempted. Input service distributors, they need to apply separately as an input service distributor. ठीक है, उसके बाद देखो rule 8.2, validation of PAN, PAN verification. PAN is validated online by the common portal and verified through OTP sent to the linked mobile number and email address. We've already done that. Temporary reference number, generating reference number after successful PAN. After successful PAN, mobile and email verification, a temporary reference number is generated and communicated. We've already done that. फिर submission of application, application process क्या है? Submit part B of form GST REG 01 using the temporary reference number with required signatures और electronic verification and necessary documents. We've already done that. फिर Aadhaar authentication, optional for those who are not exempt, involves Aadhaar authentication and may include biometric verification at facilitation center. ठीक है, बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन क्या है? Required for certain applicants involving biometric data and photograph verification. Exemptions, certain states और union territories may be exempt from biometric based Aadhaar authentication. फिर एक ई एक्नॉलेजमेंट आपको मिल जाएगा। After receiving the application, an electronic acknowledgement form GST REG 02 is issued. Casual taxable persons को एक temporary reference for casual taxable person, a temporary reference number is provided for advance tax deposit. ठीक है, तो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन्स को एक टीआरएन दे दिया जाता है एडवांस टैक्स जिससे वो जमा कर पाए। ठीक, फिर आओ आगे आता है, देखो ये सारी जो ये वाली टेबल है ये भी हम लोग पढ़ चुके हैं। ठीक है, initial application review, rule 9(1, examination by officer. The proper officer reviews the application and its documents. Standard approval time, if all is in order, approval is granted within 7 working days. Extended approval time, under specific conditions like failure to authenticate Aadhaar or need for physical verification, approval may take up to 30 days. याद आ रहा होगा वो टेबल में, डायग्राम में हम लोगों ने देखा। डेफिशिएंसी इन एप्लीकेशन, फिर नोटिस आएगा। तो identification of deficiencies, if the application lacks information और documents, an electronic form GST REG 03 is issued within 7 working days. ठीक है, 7 दिन के अंदर अंदर नोटिस मांगा जाएगा। एक्सटेंडेड नोटिस पीरियड, अगर वो साइट वेरिफिकेशन वगैरह चाहिए तो एप्लीकेशन के 30 दिन के अंदर अंदर आपको नोटिस इशू किया जाएगा और आपको जब नोटिस मिल जाएगा तो उसके 7 दिन के अंदर अंदर आपको उसका रिप्लाई करना होगा।
Approval after clarification. If the offer is satisfied with the response, registration is approved within 7 working days of the receiving, uh, of, uh, of receiving the clarification or documents. ठीक है, आपने अपने नोटिस का जवाब दे दिया 7 दिन के अंदर अंदर। जिस दिन उसको नोटिस का जवाब मिला प्रॉपर ऑफिसर को, उसके 7 दिन के अंदर अंदर वो उसका जवाब देगा, और अगर जवाब नहीं दिया तो डीम्ड अप्रूवल हो जाएगा। नॉन रिस्पॉन्स और अनसेटिस्फैक्टरी रिस्पॉन्स, अगर आप ही ने रिस्पॉन्ड नहीं किया या आपका रिस्पॉन्स अनसेटिस्फैक्टरी था तो रजिस्ट्रेशन रिजेक्ट हो जाएगा। If there is no response to the notice or the officer isn't satisfied with the clarification, the application can be rejected. Notification of rejection. Rejection is communicated electronically using form GST REG 05. ठीक है, डीम्ड अप्रूवल, इसके बारे में भी हम लोग पढ़ ही चुके हैं, राइट, इसके बारे में भी हम लोग यहां पर पढ़ चुके हैं। आओ देखो, physical verification of business premises in certain cases. तो reasons for verification, reasons for verification क्या क्या है? Uh, includes failure of Aadhaar authentication, आपका आधार ऑथेंटिकेशन नहीं हो पाया, non selection of Aadhaar authentication और any other reason deemed necessary by the proper officer. ठीक है, तो या तो आपने आधार ऑथेंटिकेशन करवाया ही नहीं, या तो आपका आधार ऑथेंटिकेशन फेल हो गया, या प्रॉपर ऑफिसर को लग रहा है कि भाई फिजिकल, uh, uh, फिजिकल वेरिफिकेशन चाहिए, साइट वेरिफिकेशन इसका करना पड़ेगा, तो हो जाएगा। Verification process, the proper officer conducts the verification at the place of business in the presence of the concerned person. ध्यान देना, the proper officer conducts the verification at the place of business in the presence of the concerned person, है ना। ये चीज अब कट चुकी है, ये चीज अब कट चुकी है, ठीक है, ये चीज कट चुकी है, इसीलिए ये जो बोल्ड में अमेंडमेंट है, ये बोल्ड में अमेंडमेंट इसी टाइप का है, ठीक है, अभी हम लोग आएंगे उस पर, ठीक है। फिलहाल क्या है कि आप presence of the concerned person के सामने, आप उसकी प्रेजेंस के सामने उसकी साइट का वेरिफिकेशन करोगे। A report along with necessary documents and photographs is prepared post verification. Verification के बाद उसकी एक रिपोर्ट बनाई जाएगी। The verification report and supporting documents are uploaded on a common portal using form GST REG 30. ठीक है, फिर आप कॉमन पोर्टल में अपलोड हो जाएगा। Report must be uploaded within 15 working days of the physical verification. अब देखो, ये देखो, substitution of rule 25, physical verification of business premises in certain cases. Rule 25 has been substituted with a new rule to align the same with Rule 9. Thus, the requirement of the presence of the registered person at the time of physical verification of the premises has been removed from Rule 25. तो रूल 25 में पहले लिखा हुआ था, वो मैंने यहाँ पर जानबूझ के नहीं हटाया हुआ है क्योंकि मैं चाहता था ये लिखा हुआ रहे यहाँ पर, ठीक है, in the presence of the concerned person. तो अब यहाँ पर, यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि the requirement of presence of registered person at the time of physical verification of the premises has been removed from rule 25. अब इस, uh, रिक्वायरमेंट को रिमूव कर दिया गया है। Further, the rule empowers the proper officer to get the physical verification of the business premises done in all the circumstances as provided in proviso to Rule 9, where physical verification is required to be done before the grant of registration. ठीक है, तो अब क्या हो गया है, the rule empowers the proper officer. Proper officer से बोला जा रहा है आप करना चाहो तो आप कर सकते हो, जहां जहां आप जब भी आपको लगे आप कर सकते हो बिल्कुल। तो further, the rule empowers the proper officer to get the physical verification of the business premises done in all the circumstances as provided in proviso to rule 9, where physical verification is required to be done before grant of registration. वही तीन, जब आपने आधार ऑथेंटिकेशन किया नहीं या आपने आधार ऑथेंटिकेशन के लिए ऑप्ट ही नहीं किया, या दूसरी चीज जब प्रॉपर ऑफिसर को लगा कि इसका फिजिकल वेरिफिकेशन करना चाहिए, या तीसरी चीज जब आपने आधार ऑथेंटिकेशन के लिए ऑप्ट किया हो भी गया लेकिन फिर भी रिस्क पैरामीटर्स को एनालाइज करके प्रॉपर ऑफिसर को लग रहा है कि आपका साइट वेरिफिकेशन करना चाहिए, तो यहां पर यह बोला जा रहा है अब आप कर सकते हो। The proper officer shall upload the verification report along with the other documents, including photographs and form GST REG 30 on the common portal at least 5 working days prior to the completion, uh, of the time specif-, uh, time period specified in the said proviso. ठीक है, 5 वर्किंग डेज से पहले पहले करना पड़ेगा। Where the physical verification of premises is done after the grant of registration, form GST REG 30 shall be uploaded within a period of 15 working days following the date of such verification. ठीक है, अगर रजिस्ट्रेशन ग्रांट करने से पहले, अगर रजिस्ट्रेशन ग्रांट करने से पहले साइट इंस्पेक्शन किया तो फिर, तो फिर रजिस्ट्रेशन ग्रांट करने से पहले अगर साइट इंस्पेक्शन किया तो फिर फॉर्म जीएसटी 30 में रिपोर्ट अपलोड करनी पड़ेगी ना, रिपोर्ट अपलोड करनी पड़ेगी। तो क्या बोला हुआ है कि in form GST 30 on the common portal at least 5 working days prior to the completion of the time period specified in said proviso. ठीक है, prior to the completion of the time period provided in the said, uh, provided in the said proviso, तो उसके 5 दिन पहले पहले आपको अपलोड करना होगा। Where the physical verification of premises is done after the grant of registration, form GST REG 30 shall be uploaded within a period of 15 working days from the following, uh, uh, from the, uh, date, uh, 15 working days following the date of such verification. Done. तो ये बात क्लियर हो गई। मैं थोड़ा सा इसको और क्लैरिफाई कर देता हूं। देखो, आपने पार्ट बी में एप्लीकेशन दी प्रॉपर ऑफिसर को। अब प्रॉपर ऑफिसर को अगर लगता है कि साइट वेरिफिकेशन की जरूरत नहीं है, अगर प्रॉपर ऑफिसर को लगता है कि साइट वेरिफिकेशन की जरूरत नहीं है, तो वो 7 दिन के अंदर अंदर आपको रजिस्ट्रेशन ग्रांट कर देगा। अगर उसको लगता है कि उसको साइट वेरिफिकेशन की जरूरत है तो what is the time limit specified? 30 days. यही टाइम लिमिट तो 9(1 का प्रोवाइजो में प्रोवाइडेड है। ठीक है, तो यहां पर ये जो लिखा हुआ है ना, At least 5 working days prior to the completion of the time period specified in the said proviso. What proviso are we talking about? We are talking about the proviso which states कि अगर प्रॉपर ऑफिसर को सही लगता है तो वो आपका साइट वेरिफिकेशन कर सकता है, और अगर वो साइट वेरिफिकेशन करेगा तो रजिस्ट्रेशन ग्रांट करने की जो डेट है, टाइम लिमिट है, वो क्या है? Within 30 days from the submission of application in part B of form GST REG 01। अभी अभी हम लोगों ने देखा ये, ठीक है। तो मतलब क्या हो गया कि 30 दिन का टाइम स्पेसिफाइड है कि अगर आपको साइट वेरिफिकेशन करना है तो एप्लीकेशन सबमिशन के 30 दिन के अंदर अंदर आपको रजिस्ट्रेशन ग्रांट करना पड़ेगा। ये जो रूल सब्स्टिट्यूटेड, सब्स्टिट्यूटेड रूल 25 है, ये कह रहा है कि अगर आपने साइट वेरिफिकेशन किया, अगर आपने साइट वेरिफिकेशन किया तो वो जो साइट वेरिफिकेशन की रिपोर्ट जनरेट होगी वो आपको जीएसटी आरईजी 30 में अपलोड करनी होगी। कब तक अपलोड करोगे? 5 days before the time specified. And what is the time specified? 30 days from the date of submission of application. तो एक तरह से मैं कह सकता हूं कि date of submission of application के 25 दिन के अंदर अंदर, date of submission of application के 25 दिन के अंदर अंदर साइट वेरिफिकेशन की रिपोर्ट अपलोड होनी हो जानी चाहिए फॉर्म जीएसटी आरईजी 30 में, ठीक है। Date of submission of application, मैंने पार्ट बी सबमिट किया, प्रॉपर ऑफिसर सेटिस्फाइड नहीं है, प्रॉपर ऑफिसर कह रहा है कि नहीं इसका साइट वेरिफिकेशन करेंगे, ठीक है। तो मैं अगर पार्ट बी सबमिट करूंगा तो जिस दिन मैंने पार्ट बी सबमिट किया उस दिन से 25 दिन के अंदर अंदर जीएसटी आरईजी 30 की, जीएसटी आरईजी 30 में साइट वेरिफिकेशन की रिपोर्ट अपलोड हो जानी चाहिए। 25 दिन कैसे आया? क्योंकि date of submission of application के 30 दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन ग्रांट होगा, और यहां बोला गया उससे 5 दिन, 30 दिन का जो टाइम है उससे 5 दिन पहले जीएसटी आरईजी 30 की रिपोर्ट अपलोड हो जानी चाहिए, ठीक है। ये तो तब की बात है अगर साइट वेरिफिकेशन किया prior to the grant of registration. अगर साइट वेरिफिकेशन आपने किया आफ्टर द रजिस्ट्रेशन, तो देखो where the physical verification of premises is done after the grant of registration, registration के बाद अगर फिजिकल वेरिफिकेशन किया, form GST REG 30 shall be uploaded within a period of 15 working days following the date of such verification. ठीक है, तो वेरिफिकेशन जब हो गया, रिपोर्ट बनाओ और वेरिफिकेशन के 15 दिन के अंदर अंदर आपको जीएसटी आरईजी 30 वाली रिपोर्ट अपलोड करनी होगी, आपको मतलब प्रॉपर ऑफिसर को, ठीक है। तो I hope this substituted rule 25 is clear now. तो सब्स्टिट्यूटेड रूल 25 ने दो तीन चीजें बोली हैं। सबसे पहली चीज बोली है कि जो फिजिकल वेरिफिकेशन होता है वो पहले जो रजिस्टर्ड पर्सन होता था या जो पर्सन अप्लाइंग फॉर रजिस्ट्रेशन होता था उसकी फिजिकल प्रेजेंस में करना होता था, तो अभी उसकी फिजिकल प्रेजेंस में करने की कोई जरूरत नहीं है, पहली चीज। दूसरी चीज उसने कहा है कि अगर फिजिकल वेरिफिकेशन आप रजिस्ट्रेशन देने से पहले कर रहे हो तो फिर पांच दिन पहले, at least five days prior to what? To the time limit specified in the proviso to rule 9.1. What is the proviso to rule 9.1? कि if the site verification is necessary for whatever reasons, for the those three reasons, registration shall be granted within 30 days from the date of submission of application. तो 30 डेज से पांच दिन पहले यानी 25 दिन के अंदर अंदर जीएसटी आरईजी 30 में साइट वेरिफिकेशन वाली रिपोर्ट अपलोड कर देनी चाहिए प्रॉपर ऑफिसर को। और अगर फिजिकल वेरिफिकेशन कैरी आउट की after the grant of registration, तो साइट इंस्पेक्शन के 15 दिन के अंदर अंदर जीएसटी आरईजी 30 वाली रिपोर्ट अपलोड कर देनी होगी। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चन आ सकता है, इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। Issue of registration certificate, rule 10, देखो तो certificate grant and GSTIN. Upon approval, you receive a registration certificate from GST REG 06 and a unique 15-digit GST identification number, which includes a state code, PAN, TAN, entity code and a checksum character. ठीक है, तो ये आपको मिल जाता है। इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, अगर आपने 30 दिन के अंदर अंदर अप्लाई कर दिया तो जिस दिन आप लायबल हो गए थे रजिस्ट्रेशन के लिए उसी दिन से आपका रजिस्ट्रेशन इफेक्टिव हो जाएगा। अगर आपने 30 दिन के बाद किया था तो registration is effective from the date the registration is granted. ठीक है, तो मैं जिस दिन लायबल हुआ अगर उसके 30 दिन के अंदर अंदर मैंने अप्लाई कर दिया तो registration will be effective from the date on which I become liable for registration. लेकिन अगर मैं आज लायबल हो गया और मैंने डेढ़ महीने बाद अप्लाई किया तो जब भी रजिस्ट्रेशन मिलेगा उस दिन से रजिस्ट्रेशन इफेक्टिव होगा। Digital signature, the certificate is digitally signed or verified through an electronic verification code by the proper officer. Timely grant of RC. If deemed approval under section 995, the certificate is issued within 3 working days. If deemed approved under rule 95, rule 95 के हिसाब से अगर deemed approval मिला है तो certificate is issued within 3 working days after the expiration of the period specified in rule 95. ठीक है, 3 वर्किंग डेज के अंदर अंदर आपको मिल जाएगा आरसी मतलब रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। ठीक है, बैंक अकाउंट डिटेल्स, ये देखो यहां पर अमेंडमेंट है। Registered persons excluding certain categories must provide bank account details on the common portal within 30 days from the date of registration or the date of furnishing the details of outward supplies in form GSTR 1 or using invoice furnishing facility, whichever is earlier. पहले यहाँ पर 30 की जगह 45 days होता था। ठीक है, तो अब ये इसको चेंज कर दिया गया है। तो अब आपको अपनी बैंक अकाउंट की डिटेल्स 30 दिन के अंदर अंदर, जिस दिन आपको रजिस्ट्रेशन मिला उसके 30 दिन के अंदर अंदर आपको अपनी बैंक अकाउंट की डिटेल्स मेंशन करनी पड़ेंगी। ठीक है, आधार ऑथेंटिकेशन, तो purposes of Aadhaar authentication required for revoking cancellation of registration. ठीक है, अगर आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो रहा है और आप कह रहे हो नहीं नहीं मेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल मत करो, आप उस कैंसिलेशन को रिवोक करवाना चाहते हो तो आपको आधार ऑथेंटिकेशन करवाना पड़ेगा। फाइलिंग रिफंड एप्लीकेशंस, अगर आपको रिफंड के लिए अप्लाई करना है तो आपको आधार ऑथेंटिकेट करवाना पड़ेगा। And claiming refunds for exported goods, export जब आप करते हो तो उसके लिए जो भी आप रिफंड वगैरह क्लेम करते हो तो आधार ऑथेंटिकेशन कराना पड़ेगा। Who should authenticate? The person responsible varies depend, uh, varies depending on the business structure, like proprietor, partner, managing director, etc. तो depend करेगा। Alternative identification, if Aadhaar is not available, alternative ID proofs like Aadhaar enrollment ID slip, bank passbook, voter ID, passport or driving license must be furnished.
इधर देखिए, separate registration for multiple places of business within a state or union territory. तो, uh, conditions for separate registration applicable if there are multiple places, multiple business locations within a state or union territory with specific requirements for tax payments and invoicing. Separate form GST REG 1 must be filed for each place of business. Follows the same procedure as in rules 9 and 10. Same है। Suo motu registration, temporary registration. If someone is liable but hasn't registered, the proper officer can issue a temporary registration. ठीक है, अगर आप लायबल हो और आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो प्रॉपर ऑफिसर आपको सुओ मोटो अपनी मर्जी से अपने आप से रजिस्ट्रेशन दे सकता है temporary. The registration is effective from the date mentioned in the order, तो जो ऑर्डर पे डेट मेंशन होगी उस दिन से वो इफेक्टिव हो जाएगा। Must be made within 9 days. अच्छा, डेडलाइन फॉर एप्लीकेशन तो must be made within 90 days of temporary registration और within 30 days of an appellate order if appeal is filed. ठीक, तो जब आपको वो टेम्पररी रजिस्ट्रेशन मिला उसके 90 दिन के अंदर अंदर आपको डेफिनेटली अपना GST REG 01 में रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना होगा। वेरिफिकेशन एंड ग्रांट बिल्कुल रूल 9 और 10 की तरह से होगा। GST and effective date from the date of temporary registration. ये देखो जी, display of registration certificate and GSTIN on the name board. तो the registration certificate must be displayed at the principal and additional places of business. GSTIN should be displayed on the name board and business entrances. Method of authentication. So e-applications and replies must be authenticated using an e-signature or digital signature. Different entities have specific signing authorities like the CEO for companies and the Karta for HUF. E-notices and certificates देखो issued electronically and authenticated by digital signature or e-signature. ये भी सिंपल सा है, कुछ खास इसमें इंपॉर्टेंट वाली बातें हैं नहीं, अभी इंपॉर्टेंट वाली बातें आएँगी, एक आध कुछ और अमेंडमेंट्स हैं वो आएँगे, उनको देखेंगे हम लोग, ठीक है। Assignment of unique identity number to certain special, uh, special entities, तो इसके बारे में हम लोगों ने बात की थी ना, कॉन्सुलेट्स, एम्बेसीज, यूएन वाले जो लोग होते हैं वो सब। तो eligibility for UIN, specialised agencies of the UN, consulates, embassies and others specified by the commissioner. इनके लिए एप्लीकेशन प्रोसेस क्या होता है? Electronically inform GST REG 13 submitted on the common portal at the or at a, or a facilitation center. Assignment and certificate issuance, तो UIN is assigned and registration certificate is issued within 3 working days. Deemed registration क्या है? तो registration certificate या UIN under SGST या UTGST considered granted under CGST if not rejected. ठीक है, मतलब अगर, अ, CGST में आपका डीम्ड रजिस्ट्रेशन हो गया तो फिर SGST और UTGST में भी मान लिया जाएगा कि आप रजिस्टर्ड हो, ठीक है। और अगर CGST में या फिर या फिर इसको ऐसे देख लो कि अगर SGST और UTGST में आपका रजिस्ट्रेशन हो गया तो मान लिया जाएगा कि CGST में भी रजिस्ट्रेशन हो गया, और अगर SGST या UTGST में रिजेक्शन हो गया तो CGST का भी रिजेक्टेड मान लिया जाएगा।
नॉन रेजिडेंट और कैजुअल टैक्सेबल पर्संस के बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले डिफरेंसेस देख लेते हैं। तो casual taxable person, non resident taxable person occasionally undertakes business transactions in a state or union territory where they have no fixed place of business. ये तो हो गया casual taxable person. Non-resident क्या हो गया? Occasionally undertakes business transactions but has no fixed place of business or residence in India. ठीक है, तो ये जिस स्टेट में अपनी सप्लाईज दे रहा है उस स्टेट में इसका कोई फिक्स्ड प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं है, और ये जो नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन है इसका तो इंडिया में कोई फिक्स्ड प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं है। कैजुअल टैक्सेबल पर्सन रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म जीएसटी आरईजी 01 भरेगा, non resident taxable person form GST REG 09 भरेगा। ठीक है, filing and ITC claims, file regular returns and can claim ITC on all inward supplies. ये जीएसटीआर 5 भरेगा and can claim ITC only for imported goods. ठीक है, तो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को तो किसी भी चीज का आईटीसी मिल जाएगा, एनआरटीपीज को, नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन को सिर्फ और सिर्फ इंपोर्टेड गुड्स पर ही आईटीसी मिलेगा। Special provisions related to a casual taxable persons and non resident taxable persons, आओ देखते हैं। Registration timeline, apply at least 5 days before starting the business activities. Business activities के 5 दिन पहले कम से कम अप्लाई करना पड़ेगा। E application for non resident, submit form GST REG 09 with required documents. Authorised signatory must be a resident in India with a PAN. Advance deposit करना पड़ेगा, तो pay estimated tax liability at registration and for any extension. तो हम लोग काफी देर से बात कर रहे थे ना कि कैजुअल टैक्सेबल पर्संस को टेम्परेरी रेफरेंस नंबर दिया जाएगा जिससे वो एडवांस टैक्स डिपॉजिट कर पाए। तो बेसिकली कैजुअल टैक्सेबल पर्संस के लिए होता क्या है कि जब भी वो किसी भी स्टेट में अपना रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो उन्हें अपनी एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी पहले से ही जमा करनी पड़ती है। ठीक है, तो crediting of deposits, amount deposited credited to the electronic cash ledger, जितना भी पैसा जमा करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जमा हो जाता है वो। Temporary reference number issued for making an advance tax deposit. Verification and grant of registration वैसे ही होगा जैसे नॉर्मल लोगों का हो रहा था। वैलिडिटी ऑफ रजिस्ट्रेशन, तो initially valid up to 90 days, extendable for another 90 days. तो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन और नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन का जो रजिस्ट्रेशन होता है उसकी वैलिडिटी 90 डेज की होती है, लेकिन 90 डेज के बाद वो और 90 डेज के लिए एक्सटेंड करवा सकते हैं। Procedure for obtaining extension in period of operation by casual taxable person and non, non-resident taxable person. तो देखो, application for extension before current registration expires in form GST REG 11, ठीक है, 11। तो अगर इनको और 90 दिन के लिए एक्सटेंड करवाना है तो इनका जो पहला 90 दिन वाला पीरियड होता है उसकी एक्सपायरी से पहले ही इन्हें अप्लाई करना होता है फॉर्म जीएसटी आरईजी 11 में। Payment for extension, pay estimated tax liability for the extended period. तो ऑफ कोर्स जितना भी एक्सटेंडेड पीरियड में उनकी एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी है उसको भी वो पे करना पड़ेगा। Circular clarifying certain issues for casual taxable persons, क्या क्या है? Issue 1, advance tax calculation for casual taxable person registration. तो देखो, एस्पेक्ट है नेट टैक्स लायबिलिटी। तो when applying for registration as a CTP, form GST REG 1 asks for estimated net tax liability and not the gross tax liability. ठीक है, मतलब ग्रॉस और नेट में क्या फर्क हो गया कि ग्रॉस तो आपने जितना भी बेचा उस पे जितना भी GST आया वो, नेट क्या हो गया उसमें से आप आईटीसी माइनस कर दोगे तो नेट आ जाएगा। तो जब कोई भी casual taxable person as a casual taxable person registration के लिए अप्लाई करता है तो जो फॉर्म होता है वो एस्टिमेटेड नेट टैक्स लायबिलिटी मांगता है, ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी नहीं मांगता। ठीक है, क्लैरिफिकेशन क्या है? The advance tax to be deposited by a CTP should be calculated considering the due eligible input tax credits that might be available to them. ठीक है, तो नेट टैक्स लायबिलिटी जमा करनी होती है। आगे देखो, इशू टू क्या है? Extension of operation period beyond 180 days. ठीक, अगर आपके लॉन्ग रनिंग एग्जीबिशंस वगैरह हैं जो कि छह छह महीने से भी लंबे लंबे चले जा रहे हैं तो क्या होगा? Long running exhibitions, taxable persons op-, uh, operating exhibitions for more than 180 days cannot be classified as CTPs. तो फिर आपको कैजुअल टैक्सेबल पर्सन बोला ही नहीं जाएगा। Normal registration requirement, such persons should obtain normal registration and provide an allotment letter as proof of their place of business. ठीक, advance tax exemption, they are not required to pay advance tax for registration. अब आप जब सीटीपी ही नहीं कहलाए जा रहे तो रजिस्ट्रेशन के समय आपको एडवांस टैक्स भी पे करने की जरूरत नहीं है। Post exhibition surrender, they can surrender the registration after the exhibition ends. मेला खत्म हो जाए तो रजिस्ट्रेशन सबमिट कर दो। ठीक, amendment of registration, amendment of registration, आओ देखो, इन्फॉर्मिंग प्रॉपर ऑफिसर सबसे पहले तो, तो registered persons and UIN holders must notify changes in their registration information. This should be done within 15 days of the change occurrence. ठीक है, मान लो प्लेस ऑफ बिजनेस बदल गया है, कुछ भी हो गया, तो उसके 15 दिन के अंदर अंदर आपको रजिस्ट्रेशन, अ, के मतलब अमेंडमेंट करवाना होगा, तो नोटिफिकेशन देना होगा। अप्रूवल और rejection of amendments, the proper officer reviews the changes and decides whether to approve और रिजेक्ट देम। तो प्रॉपर प्रॉपर ऑफिसर उसको अप्रूव करेगा या रिजेक्ट कर देगा, देखेगा क्या करना है। Some, uh, some amendments may not require office approval, officer approval. Applicants have the right to be heard before rejection. ठीक है, तो कुछ अमेंडमेंट्स में प्रॉपर ऑफिसर की अप्रूवल की जरूरत ही नहीं पड़ेगी और, uh, रिजेक्शन से पहले उन लोगों को सुनना भी पड़ेगा आपको कि भाई क्यों रिजेक्ट कर रहे हो। ठीक है, तो वो भी होगा। मैं पानी पी लेता हूं, आप लोग फटाफट से वीडियो को कर दीजिए लाइक। ठीक है, डीम रिजेक्शन और अप्रूवल, रिजेक्शन और अप्रूवल अंडर एसजीएसटी और यूटीजीएसटी are also considered as such under CGST. मतलब अगर एसजीएसटी या यूटीजीएसटी में रिजेक्शन हो गया तो सीजीएसटी में भी रिजेक्शन ही माना जाएगा।
प्रोसीजर क्या है अमेंडमेंट के लिए, आओ देखो। एप्लीकेशन फॉर चेंज, तो submit changes electronically in form GST REG 14 within 15 days of the change. Approval of amendment, core field changes are approved within 15 working days. Changes in non-core fields are effective immediately upon submission. Mobile number, email address changes require online verification. PAN changes necessitate, necessitate a new registration. ठीक है, क्योंकि GSTIN के अंदर आपका पैन मेंशन्ड होता है, राइट? तो अगर आपका पैन ही चेंज हो गया तो उसमें अमेंडमेंट नहीं होगा, तो फिर आपको एक नया रजिस्ट्रेशन लेना होगा। रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट देखो, Amendments are usually effective from the application date but can be retrospective in certain, uh, in, uh, specific cases. Show cause notice for rejection issued if amendment is deemed unnecessary or documents are incomplete. तो अगर आपका अमेंडमेंट आप कह रहे हो कि इसको चेंज कर दो और प्रॉपर ऑफिसर को लग रहा है कि यार ये तो अननेसेसरी है या डॉक्यूमेंट्स ही इनकम्प्लीट है, तो वो आपको एक शो कॉज नोटिस दे सकता है कि भाई हम रिजेक्ट करने जा रहे हैं और बता दो, देख लो। Reply to show cause notice, respond within 7 working days of receiving the notice. आप 7 दिन के अंदर अंदर रिप्लाई कर दो। Rejection of application, rejection occurs if the reply is unsatisfactory or not provided. अगर आपने रिप्लाई नहीं दिया या रिप्लाई आपका अनसैटिस्फैक्टरी है तो, uh, एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी। Deemed amendment, if no action is taken within 15 working days of submitting the application or 7 working days of receiving the reply, amendment is deemed approved. ठीक है, आपने अमेंडमेंट की एप्लीकेशन दी, उसके 15 दिन के अंदर अंदर कोई अप्रूवल, कोई रिजेक्शन, कोई शो कॉज नोटिस कुछ नहीं आया, डीम्ड अप्रूव्ड। ठीक है, एक आपके पास शो कॉज नोटिस आ गया, आपने उसका रिप्लाई कर दिया, रिप्लाई करने के 7 दिन तक कोई अप्रूवल, कोई रिजेक्शन कुछ नहीं आया, तो डीम्ड अप्रूव्ड। कैंसलेशन और सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन, आओ देखो। Cancellation of registration, the proper officer can cancel suo motu, so can cancel the registration suo motu or upon application by the registered person or their legal heirs. ठीक है, तो या तो अपनी मर्जी से वो कैंसिल कर सकता है, या अगर मैंने दे दिया तो कैंसिल कर देगा, या मेरे किसी लीगल एयर ने अगर, अ, बोल दिया कि भाई कैंसिल कर दो तो कैंसिल हो जाएगा। Reasons for cancellation include discontinuation of business, transfer, amalgamation, demerger, change in constitution, or no longer being liable for registration. Self-explanatory है ये। Registration may be suspended during cancellation proceedings. Reasons for cancellation by proper officer, वो suo motu कब कर सकता है? तो cancellation can occur for contravening GST laws such as non-conduct of business from declared place, जो जगह बोली हुई है वहां से business ही नहीं कर रहे, issuing bills without supply, violating anti-profiteering rules, not providing bank details, misusing ITC, inconsistent supply details in form GSTR1, or not filing returns as required. दूसरा, opportunity for hearing is provided before cancellation. Registration may be suspended during proceedings. Voluntarily registered persons can cancel registration anytime. Simple है ये सारी चीजें, सब मतलब समझाने का कुछ नहीं है, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है पूरा का पूरा। और क्या, इफेक्ट ऑन टैक्स लायबिलिटी देखो तो cancellation does not affect the tax liability to pay taxes, dues और obligations for any period prior to cancellation. ठीक है, तो अब आपका रजिस्ट्रेशन अगर कैंसिल हो गया तो आप ये नहीं बोलोगे कि हाँ तो ठीक है पुराना वाला ड्यू हम पे भी नहीं करेंगे, अब तो हम कैंसिल हो गया, नहीं, पुराना वाला ड्यू आपको पे करना पड़ेगा। Cancellation under SGST UTGST act, तो ऑब्वियसली अगर आपका एसजीएसटी या यूटीजीएसटी के अंदर कैंसिलेशन होता है तो सीजीएसटी के अंदर भी कैंसिलेशन माना जाएगा। Liabilities on cancellation, तो upon cancellation payment equal to the higher of ITC availed on goods, uh, goods in stock और आउटपुट टैक्सेस रिक्वायर्ड। तो जो भी आपका आउटपुट टैक्स है वो, या फिर जितना भी आपके इनपुट स्टॉक वगैरह है, जो भी आपके raw materials, work in progress, finished goods पड़े हैं, उस पर जितना भी आईटीसी आप ले चुके हो, इन दोनों में से जो भी हायर है उसका आपको पेमेंट करना होगा। Includes input in stock, semi-finished goods, finished goods and capital goods. Payment for capital goods is based on ITC taken or the tax on transaction value, whichever is higher. ठीक है, तो कैपिटल गुड्स पर आपको कितना टैक्स पे करना पड़ेगा, या तो जितना आप उस पर आईटीसी ले चुके हो, या फिर जब आप कैपिटल गुड्स को बेच वगैरह रहे हो तो जो भी ट्रांजैक्शन वैल्यू है, जो भी उन दोनों में से हायर वैल्यू होगी वो आपको पे करनी होगी। Application for cancellation of registration, application submission, registered persons excluding tax deductors, collectors and UIN holders who wish to cancel their registration must submit an application. ठीक है, the application is submitted electronically in form GST REG 16. Details क्या है, must include information about input in stock, semi-finished goods or finished goods and capital goods as of the cancellation date, associated liabilities and payments made towards these liabilities. तो ये सारी डिटेल्स आपको मेंशन करनी होंगी। Supporting documents, relevant documents should accompany the application. Submission timeline, the application and documents must be submitted within 30 days of the event leading to the cancellation. Submission method directly on the common portal or through a facilitation center notified by the commissioner. ये भी हो जाएगा। ठीक है, देखो रूल 21A बोल्ड बोल्ड आपको दिख रहा होगा, समझ में आ रहा होगा कि इसमें अमेंडमेंट है। तो deemed suspension on application, registration is deemed suspended upon application for cancellation or from the requested cancellation date whichever is later. ठीक है, suspension lasts until the completion of cancellation proceedings. तो आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड भी किया जा सकता है। तो registration is deemed suspended upon application for cancellation और from the requested cancellation date whichever is later. तो या तो आपने रजिस्ट्रेशन कैंसिलेशन के लिए अप्लाई कर दिया तो उस डेट से आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंडेड मान लिया जाएगा, या अगर आप रजिस्ट्रेशन कैंसिलेशन वाली एप्लीकेशन में कोई एक स्पेसिफिक डेट देते हो कि देखो इस डेट से इफेक्टिव फ्रॉम सपोज आज से 10 दिन बाद मैं अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवाना चाहता हूं, तो आज से 10 दिन बाद आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंडेड मान लिया जाएगा। Suspension lasts until the completion of the cancellation proceedings. Suspension by proper officer भी हो सकता है। The proper officer can suspend the registration if it appears liable to be cancelled. Suspension is effective from specified date and lasts until the cancellation proceedings are complete. Suspension, uh, suspension due to anomalies. आओ देखो, Registration may be suspended for significant differences और anomalies in returns. अगर रिटर्न्स में अनॉमलीज हैं तो फिर रजिस्ट्रेशन सस्पेंड किया जा सकता है। Sub rule 2A of rule 21, ये sub rule 2A of rule 21 has been amended to provide that registration of a person shall be suspended if he contravenes the provisions of rule 10A. Rule 10A क्या था कि बैंक की डिटेल्स 30 दिन के अंदर अंदर सबमिट करनी होंगी। That is, he fails to furnish the bank account details within the time period specified in Rule 10A. However, if provisions of Rule 10A are complied with, the suspension of registration shall be deemed to be revoked, provided the registration has not already been cancelled by the proper officer under Rule 22. ठीक है, तो रूल 10A में यही था, अभी हम लोगों ने देखा था रूल 10A, ये देखो रूल 10A, ठीक है, क्या ये इश्यू ऑफ रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, तो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जब हो गया, अगर आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जब मिल गया तो registered persons excluding certain categories must provide bank account details on the common portal within 30 days from the date of registration or the date of furnishing details of outward supplies in form GSTR1 or using invoice furnishing facility, whichever is later, whichever is earlier. ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन मिलने के 30 दिन के अंदर अंदर बैंक अकाउंट डिटेल्स सबमिट करनी पड़ेंगी। अगर नहीं किया तो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा, सस्पेंशन वाले मोड में आ जाएगा। ठीक है, तो यही है। Rule sub rule 2A of rule 21 has been amended to provide that registration of a person shall be suspended if he contravenes the provisions of rule 10A, that is, he fails to furnish the bank account details within the time period specified prescribed in rule 10A. However, if the provisions of rule 10A are complied with, the suspension of registration shall be deemed to be revoked. Suspension revoke कर लिया जाएगा, provided the registration has not already been cancelled. ठीक है, अगर रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी कैंसिल नहीं हुआ है तो फिर आपका सस्पेंशन रिवोक कर दिया जाएगा। Registered person is informed electronically and given a 30 days and given 30 days to explain why the registration should not be cancelled. तो एक शो कॉज नोटिस दिया जाता है। ठीक, देखो restrictions during suspension. तो a suspended uh, a suspended person cannot make taxable supplies or issue tax invoices that is exempt from filing returns under section 39. No refunds during suspension. No refunds under section 54 are available during the suspension period. Revocation of suspension. Suspension is revoked upon completion of cancellation proceedings. It can also be revoked during proceedings by proper officer. If due to non-filing of returns, suspension is revoked upon submission of all pending returns. Revise invoice and return post revocation. After revocation, revised tax invoice and first return provisions apply for supplies made during the suspension period. तो अगर आपका suspension revoke हो गया तो फिर आपका वैसे ही मान लिया जाएगा एज if आप पहली बार रजिस्टर हो रहे तो आपको फर्स्ट रिटर्न भरना पड़ेगा वगैरह वगैरह, सारी रिवाइज टैक्स इनवॉइसेस आपको देनी होंगी जो रजिस्ट्रेशन के तुरंत बाद दी जाती हैं, ये सारी चीजें होंगी। ठीक है, ये जो रिवाइज टैक्स इनवॉइस वाली चीज है इसको हम लोग नेक्स्ट वाले सेशन में, जो नेक्स्ट लेक्चर होगा ना टैक्स इनवॉइस वाला, तो उसमें हम लोग बात करेंगे कि ये रिवाइज टैक्स इनवॉइसेस होती क्या है। ठीक, देखो Procedure to be followed by proper officer for cancellation of registration. सबसे पहले तो शो कॉज नोटिस। तो proper officer issues a show cause notice in form GST REG 17 if they believe registration should be cancelled. Registered person has 7 working days to respond. Reply to show cause notice. Response to show cause notice must be provided in form GST REG 18 within 7 working days. Order for cancellation if registration is liable to be cancelled. An order in form GST REG 19 is issued within 30 days of the application or show cause notice reply. Cancellation is effective from the, uh, from a specified date with obligations to pay outstanding amounts as per section 29(5). Dropping of cancellation proceedings. If response to show cause notice is satisfactory, proceedings are dropped. Order in form GST REG 20 confirms the dropping of proceedings. Applicability to legal heirs. Provisions apply to legal heirs of a deceased proprietor as if cancellation application was made by the proprietor. Revocation of cancellation of registration. Registration आपका कैंसिल हो गया, इस ऑर्डर को रिवोक कर दिया कि हाँ नहीं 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 कैंसिल नहीं है, है। तो application for restoration, application for revocation of cancellation in form GST REG 21 within 30 days of receiving the cancellation order. तो मेरे को अगर कैंसिलेशन ऑर्डर मिला उसके 30 दिन के अंदर अंदर मैं GST REG 21 भरूंगा, कहूंगा अरे भैया कैंसिलेशन का ऑर्डर रिवोक कर लो। Extension of this period is possible up to an additional 30 days. Acceptance या rejection of application, तो proper officer reviews the application and decides on revocation or rejection within a prescribed period. Applicant is giving a, given a chance to be heard before rejection. Common sense है ये सारी चीजें। Restoration under, uh, SGST या UTGST, तो revocation under SGST या UTGST is deemed revoked under CGST. अगर SGST या UTGST में revocation हुआ तो CGST में भी deemed revoked मान लिया जाएगा। Conditions for filing restoration application cannot be filed until all pending returns are filed and associated dues are paid. Order for approval या rejection, तो proper officer issues an order for approval form GST REG 22 or rejection form GST REG 05 within 30 days. Show cause notice before rejection, notice in form GST REG 23 is issued before rejecting the application. Disposal of application, application is disposed of according to rule 23(2 procedures within 30 days of receiving the response. ठीक है। And now this thing, procedure for revocation of, uh, revocation of cancellation of registration, इसमें भी amendment है, इधर देखो। Restoration application for cancelled registration, a registered person can apply for revocation of cancellation within 30 days of receiving the cancellation order, extendable by the authorities. ठीक है, मुझे कैंसिलेशन ऑर्डर मिला, मैं उसके 30 दिन के अंदर अंदर एक एप्लीकेशन दे सकता हूं कि आप इस कैंसिलेशन ऑर्डर को रिवोक कर लो, right. With effect from 1st October 2023, the time limit of filing an application for revocation of cancellation of registration shall be increased from 30 days to 90 days from the date of the service of the order of cancellation of the registration. ठीक है, तो पहले 30 दिन का था, लेकिन अब 30 से बढ़ाकर इसको 90 दिन का कर दिया गया है। Further, on sufficient cause being shown and for reasons to be recorded in writing, such person can be extended by the commissioner Such period, such period can be extended by the commissioner or an officer authorized by him in this behalf, not below the rank of additional commissioner or joint commissioner as the case may be, for a further period not exceeding 180 days. तो इनिशियल पीरियड ही पहले 30 डेज का होता था, अब उसको बढ़ाकर 90 डेज कर दिया। कब से? फर्स्ट अक्टूबर 2023 से। अगर फर्स्ट अक्टूबर 2023 के पहले किसी को कैंसिलेशन का ऑर्डर मिला है तो उसको 30 दिन का ही समय है, उसको 30 दिन के अंदर अंदर रेवोकेशन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा कि भैया आप अपना कैंसिलेशन वाला ऑर्डर रिवोक कर लो। लेकिन अगर फर्स्ट अक्टूबर या उसके बाद कभी आपको कैंसिलेशन का ऑर्डर मिला है, then you have 90 day period कि 90 दिन के अंदर अंदर आप रेवोकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो, और अगर प्रॉपर ऑफिसर चाहे तो उसको बढ़ा सकता है, उसको 180 दिन कर सकता है। ठीक। Application is made in form GST REG 21 through the common portal or a facilitation center. If cancellation was due to non-filing of returns, if cancellation was due to non-filing of returns, the application can only be filed after filing all pending returns and paying associated taxes, interests, penalties and late fees. All returns from the date of cancellation order to the revocation order must be filed within 30 days of the revocation order. Clarification <coughs> on filing returns depends on whether the can- cancellation was immediate or retrospective. The order for approval or rejection or restoration of application. Approval, if valid reasons are found, the proper officer will approve the application, issuing an order in form GST REG 22 within 30 days. ठीक है, आपने रेवोकेशन के लिए एप्लीकेशन दी, अगर सब कुछ सही लगा तो 30 दिन के अंदर अंदर अप्रूव हो जाएगी आपकी application. The application, application may be rejected with written reasons communicated in form GST REG 05. Issuance of show cause notice before rejection. The before rejecting the application, a notice in form GST REG 23 is issued. The applicant has 7 working days to respond, uh, respond in form GST REG 24. Disposal of application. The application is processed based on the information or clarification provided in form GST REG 24. The proper officer disposes of the application within 30 days of receiving the information or clarification. ठीक है, सारे क्वेश्चंस इस चैप्टर में जो बुक में दिए हुए हैं वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मोस्टली थियोरेटिकल क्वेश्चंस हैं, and since there so much of content, the number of questions which ICAI has given with, uh, uh, even which I have given, तो वो लिमिटेड ही क्वेश्चंस हैं जो बुक में दिए हुए हैं। तो इस चैप्टर से रिलेटेड सारे के सारे क्वेश्चंस आप लोगों को जरूर जरूर करने हैं, क्योंकि एग्जाम से एक दिन पहले ना it's difficult, it will be difficult कि आप ये सारी की सारी चीजें इसको ऐसे याद रख पाओ या कुछ है। तो एटलीस्ट जब, uh, एटलीस्ट अगर आप उसके क्वेश्चंस कर लोगे तो आपको काफी सारी चीजें याद रह जाएंगी। ठीक है, इसी के साथ रजिस्ट्रेशन वाला भी हम लोगों का रिवीजन कंप्लीट हो जाता है। आई होप आप लोगों को मजा आया होगा। प्लीज वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना आपको सेशन यूजफुल लगा या नहीं। ठीक है, it's been 1 hour and 21 minutes non stop हम लोग ये वाला कर रहे हैं and everything is covered properly. ठीक है, thank you so much everyone, take care, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।